हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आज की इस क्लास में। मैं हूं आपके मैम इला क्रांति और आज मैं आप सभी के लिए लेकर के आ गई हूं वैद्युत आवेश एवं क्षेत्र का लेक्चर। आज के लेक्चर में हम बात करेंगे बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र, आवेशों के निकाय के कारण विद्युत क्षेत्र। तो भाई पिछले क्लास में लेक्चर फाइव में हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा था, आप सभी को याद है कि नहीं? फटाफट से कमेंट्स करके बता दो मुझे। जो जो बच्चे आ गए हो क्लास में जल्दी जल्दी कमेंट्स करके मुझे बता दो कौन-कौन बच्चे क्लास में आ चुके हैं। और अगर अभी तक आप लोगों ने इस क्लास के लिंक अपने दोस्तों को शेयर नहीं की है तो फटाफट से शेयर कर दो। जो बच्चे क्लास में आ गए हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दो। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो बिल्कुल तुरंत सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकॉन दबा दो ताकि आप लोगों को क्लास की सारी नोटिफिकेशंस टाइमली मिलती रहे, पूरी अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। ठीक है, सो भाई बच्चे आ गए कि नहीं सभी बच्चे? ओके, मैं सब बच्चों के कमेंट्स देख पा रही हूँ। फटाफट से आप लोग मेरे को बता दो कमेंट करके कि पिछले लेक्चर में क्या-क्या पढ़ा था। अरे भाई याद रखते हो कि नहीं, रिवाइज वगैरह करते हो कि नहीं? मैंने आप लोगों को बार-बार पढ़ा है कि अगर आप लोग केवल और केवल क्लासेस देखोगे, खुद से नहीं पढ़ोगे, रिवाइज नहीं करोगे, अपने नोट्स, हैंड रिटन नोट्स नहीं बनाओगे, खुद से नोट्स बनाना है, अपने शब्दों में लिखना है, जो भी मैं यहाँ पर क्लास में बोलती हूँ उसको सुन करके लिखते जाना है। दिमाग, कान और हाथ तीनों बहुत एक्टिव होने चाहिए आप लोगों के, स्पीड भी ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा दिन नहीं है आपके एग्जाम में, बहुत पास आ चुके हैं आप लोगों के एग्जाम। भाई जो मेहनत करनी है कर डालो, ठीक है, ये साल मेहनत कर लो, फिर उसके बाद आप लोगों को मतलब आगे की जर्नी जो है थोड़ी इजी हो जाएगी। वैसे आप लोगों को लगातार निरंतर जो है हमेशा लाइफ भर मेहनत तो करना पड़ेगा, बट ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट समय होता है, तो इस समय को बिल्कुल भी बिना गंवाए, इधर उधर की फालतू बात किए बिना जल्दी से अपने क्लास में सारे दोस्तों को बुला लेना है और खुद भी पढ़ाई शुरू कर लेनी है। सेल्फ स्टडी आप लोगों को लगातार करते रहना है। पिछले क्लास में क्या पढ़ा है आप लोगों ने ये भी मेरे को तुरंत कमेंट करके बताना है, क्या समझ में आया था उसमें, अगर कोई डाउट है, कोई दिक्कत है तो भी आप लोग कमेंट्स करके पूछ सकते हो, ठीक है। तो क्या पढ़ा था भाई, जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी क्या पढ़ा था बताओ बताओ। तो भाई पिछली क्लास में मैंने आप लोगों को विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र रेखाओं, रेखाओं के बारे में और विद्युत क्षेत्र रेखाओं के गुणों के बारे में आप लोगों को मैंने बताया था। और क्या बताया था? विद्युत क्षेत्र और क्षेत्र रेखाओं के बीच में संबंध मैंने बताया था और होमवर्क भी दिया था, किसने किसने किया है और किसने किसने नहीं किया है, जल्दी बताओ मेरे को। मैंने आप लोगों को होमवर्क दिया था, कुछ पिक्चर्स मैंने आप लोगों को दी थी, वहां पे मैंने आप लोगों को कहा था कि किस तरीके से वहां पर आवेशों का वितरण होगा और विद्युत बल रेखाएं किस प्रकार से निकलेगी, ये आप लोगों को मेरे को बताना है। जहां पर भी संकीर्ण होगा वहां पर जो विद्युत आवेश है पास-पास होंगे और वहां पर बल रेखाएं बिल्कुल सतह के लंबवत बाहर की ओर निकलेंगी, ठीक है। बिल्कुल आप लोगों को बनाना था तो बनाना था, किसने किसने नहीं बनाया है जल्दी भाई, बहुत गलत बात यार, बहुत गलत बात, ठीक है। बनाना है बिल्कुल आप लोगों को बनाना ही है। कमेंट में अगर आप लोग फोटो खींच के भेज सकते हो तो बिल्कुल भेजना है आप लोगों को, ठीक है।
सो चलो अब आज की क्लास में हम लोग उसके आगे के टॉपिक्स स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो भाई वहां पर कल पिछली क्लास में मैंने आप लोगों को एक परीक्षण आवेश और एक स्रोत आवेश के बारे में बताया था, जहां पर हम लोगों ने विद्युत बल और विद्युत क्षेत्र के बीच में संबंध देखा था और एक सूत्र हम लोगों को पता चला था, ठीक है। सो वहीं से हम लोग आज की क्लास में कॉन्सेप्ट को कंटिन्यू करेंगे, तो वहां से हम लोगों को जो है आगे के सारे कॉन्सेप्ट हमारे कवर हो जाएंगे। तो क्या क्या पढ़ने वाले हैं आज क्लास में हम लोग? बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। और क्या पढ़ने वाले हैं हम लोग यहाँ पर? आवेश के निकाय के कारण हम लोग विद्युत क्षेत्र पढ़ने वाले हैं, ठीक है। फिर हम लोग जो विद्युत क्षेत्र का टॉपिक पढ़ रहे हैं, ठीक है, रियल लाइफ में इसका इस्तेमाल होता है, बहुत सारे जगह इस्तेमाल होता है। तो आज की क्लास बहुत अमेजिंग होने वाली है। अमेजिंग क्यों होने वाली है इसका कारण भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ, क्योंकि जब आप लोगों को रियल लाइफ में विद्युत क्षेत्र कहाँ पर इस्तेमाल होता है ये अगर आप लोगों को पता चलेगा ना तो होश उड़ जाएंगे। अरे यहाँ होता है क्या, अरे यहाँ होता है क्या, अरे यार फिर तो हमको विद्युत क्षेत्र का कॉन्सेप्ट मतलब एकदम अच्छे से पता होना ही चाहिए। भावी डॉक्टर्स और इंजीनियर हैं हम लोग, है कि नहीं? तो ये चीजें बहुत ही इंटरेस्टिंग बनाएगी आज के सेशन को, आज के क्लास को, ठीक है। सो आप लोगों को पूरा मतलब शुरू से लेकर आखिरी तक सारे बच्चों को बने रहना है, ठीक है। पूरी क्लास देखनी है आप लोगों को, ठीक। सो उसके बाद हम लोग कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी करेंगे, विद्युत क्षेत्र के टॉपिक के क्वेश्चंस करेंगे। जैसे हम लोगों ने स्थिर विद्युत बल रेखाओं के कुछ न्यूमेरिकल्स किए थे, ठीक उसी तरीके से आज ये टॉपिक्स हम लोग जो है फटाफट से कवर करेंगे। कवर करने के बाद हम लोग कुछ न्यूमेरिकल्स करेंगे एंड होमवर्क भी मिलेंगे, और होमवर्क आप लोगों को हमेशा करना है एंड आंसर आप लोगों को नेक्स्ट क्लासेस में सारे होमवर्क के आंसर आप लोगों को बताने हैं, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करें, स्टार्ट करते हैं। पहला टॉपिक हमारा पिछले क्लास से हम लोग रिलेट करके यहाँ पर पढ़ेंगे, स्टार्ट करेंगे टॉपिक को, ठीक। सो यहाँ पर पिछली क्लास में मैंने एक बड़ा शेर मतलब कि एक बड़ा बिंदु आवेश लिया था, ठीक है। इसको प्लस लिया था मैंने, इसका जो है कैपिटल क्यू इसको मैंने माना था, कैपिटल क्यू मैंने इसको माना था, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि ये आवेश का मतलब कोई क्षेत्र होगा, प्रभाव क्षेत्र होगा। इस प्रभाव क्षेत्र में ये ये जो प्रभाव क्षेत्र होगा यही ये क्या कहलाता है, विद्युत क्षेत्र कहलाता है। ये विद्युत क्षेत्र कहाँ तक होता है? ये विद्युत क्षेत्र वहां तो वहां तक होता है जहां तक इस पर अगर इसके क्षेत्र के इस एरिया में अगर हम लोग किसी दूसरे आवेश को लेकर के आए तो वो उस पर क्या लगाता है, बल लगाता है, ठीक है। तो वहीं तक उसके प्रभाव क्षेत्र तक ही जो एरिया होता है वही विद्युत क्षेत्र कहलाता है। तो ये हम लोग पिछली क्लास में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है, पिछली क्लास में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक। सो इस क्लास में जो हम लोग यहाँ पर इस कॉन्सेप्ट को समझेंगे तो इस कॉन्सेप्ट से हम लोगों को जो विद्युत क्षेत्र का जो सूत्र है, ठीक है, उसका हम लोगों का निगमन होगा। तो विद्युत क्षेत्र के सूत्र का निगमन हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे। अगर कोई एक बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र क्या होगा, मतलब ये हमारा एक बिंदु आवेश है, ठीक है, एक बिंदु आवेश है, इसके कारण विद्युत क्षेत्र क्या होगा, तो इसको पढ़ने के लिए फिर से वही कहानी, अनंत पर हम लोग क्या रखेंगे, परीक्षण आवेश रखेंगे, जिसको हम लोग क्यू नॉट से दर्शाते हैं, इसको नॉट बोलते हैं, ठीक है, क्यू नॉट है ना। ये क्या है, अनंत पर रखा हुआ है और इसका नाम दिया गया है क्या, परीक्षण आवेश, और इस वाले आवेश को हम लोगों ने क्या नाम दिया था, स्रोत आवेश, क्योंकि ये जो है विद्युत क्षेत्र का स्रोत है, है ना। इस स्रोत आवेश के एरिया में, क्षेत्र में हम लोग क्या करते हैं, उस परीक्षण आवेश मतलब कि जो टेस्ट चार्ज हमारा होता है, इस टेस्ट चार्ज को हम लोग इसके एरिया में लेकर के आते हैं, ठीक है, इसके एरिया में लेकर के आते हैं। तो चलो भाई लेकर के आओ, अनंत से लेकर के आओ, लेकर के आओ, ठीक है। तो मान लो कि ये मेरा क्लासरूम है, ठीक है, मान लो कि ये क्ला-, ये मेरा क्लासरूम है और मेरे क्लासरूम में मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पर मेरे क्लासरूम में मैं यहाँ पर साक्षी को उठा करके लेकर के आ रही हूँ। चल बेटा पढ़ाई करना है बोल के, चल मम्मी लेके जाती है ना, ऐसी मम्मी ऐसी लेके जाती है। तो ये परीक्षण आवेश को मैं क्या करूंगी, यहाँ से उठा करके ले आऊंगी इस बिंदु पर। इस बिंदु को मैं मान ली क्या, पी बिंदु मान ली, क्या मान ली, पी बिंदु मान ली, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, इस पी बिंदु पर मैंने परीक्षण आवेश को ले आया। ये परीक्षण आवेश जो है वो क्यू नॉट है और धन आवेश है। क्या है, धन आवेश है। कैसा आवेश है ये, धन आवेश। तो पहले से जो हमारा आवेश था वो भी क्या था, धन आवेश था, ये भी हमारा धन आवेश है, ठीक है। तो ये जो P बिंदु है, इस बिंदु आवेश से कितनी दूरी पर है, ये P बिंदु जो है इस बिंदु आवेश से R दूरी पर है। तो हम लोग क्या किए, यहाँ पर परीक्षण आवेश को इस कैपिटल Q आवेश से R बिंदु पर इसके विद्युत क्षेत्र में लेकर के आए, जहां पर ये क्या अनुभव करेगा, यहाँ पर ये जो अनुभव करेगा, अनुभव करेगा यहाँ पर बल का अनुभव करेगा। किसका अनुभव करेगा, बल का अनुभव करेगा। तो बल का अनुभव किस, किस दिशा में करेगा, तो दोनों बिंदु आवेशों को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश बाहर की ओर करेगा। बाहर की ओर क्यों करेगा, क्योंकि समान आवेश में क्या होता है, प्रतिकर्षण होता है। प्रतिकर्षण की वजह से वहां पर जो बल है उसकी दिशा बाहर की ओर होगी, और जहां पर बल की दिशा होगी, जहां पर बल की दिशा होगी वहीं क्या होगी, विद्युत क्षेत्र की दिशा होगी। तो ये हम लोगों ने पिछले लेक्चर में ऑलरेडी पढ़ चुका है। विद्युत क्षेत्र की दिशा भी किधर होगी, विद्युत क्षेत्र की दिशा भी बल की दिशा की तरफ ही होगी। जो भी मैं बोल रही हूँ उसको आप लोगों को शब्दों में लिखना है, ठीक है। अगर इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है, यहाँ पर अगर इतनी बात समझ में आ गई तो हम लोगों को जो है यहाँ पर विद्युत क्षेत्र ई, ठीक है, इसका परिमाण निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, ई का परिमाण निकालने के लिए हम लोग यहाँ पर F बटे क्यू नॉट परीक्षण आवेश कर देंगे। तो याद रखना कि यहाँ पर जो ये आवेश जो रहेगा ना, ये आवेश कौन सा रहेगा, जो बल का अनुभव करता है, ठीक है। लिख लो यहाँ पर, ये जो क्यू नॉट है ये कौन करता है, ये बल का अनुभव करता है, बल का अनुभव करने वाला आवेश है, अनुभव करता है, ठीक है। किसके कारण बल का अनुभव करता है, कैपिटल क्यू के कारण, कैपिटल क्यू के कारण बल का अनुभव करता है। जब इसके विद्युत क्षेत्र में आता है तो ये किसके क्षेत्र में आया है, कैपिटल क्यू के विद्युत क्षेत्र में आया है, ठीक है। इतनी बात समझनी है आप लोगों को। बड़े शेर के क्षेत्र में दूसरा छोटा शेर आ गया है तो छोटा शेर क्या करेगा, उस बड़े शेर के कारण बल का अनुभव करेगा, डरेगा उससे, है ना, डरेगा उससे, ठीक है। तो वहां पे ताकत लगेगा, बल लगेगा। अब हम लोगों को विद्युत क्षेत्र का परिमाण निकालने के निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर हमें ज्ञात है क्या ज्ञात है भाई, क्या पढ़े हो इसके पहले? कूलाम का नियम पढ़े हो? कूलाम के नियम से, ठीक है, कूलाम के नियम से क्या पता था? बल का क्या सूत्र निकाले थे? स्थिर विद्युत बल बराबर क्या होता है? स्थिर विद्युत बल बराबर होता है एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, एक बटे चार pi epsilon naught Q one Q two बटे आर का वर्ग, ठीक है। और अगर सदिश राशि के रूप में लिखे, सदिश रूप में, तो आर कैप हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर दो बिंदु आवेश के बारे में बात हमने किया था, तो यहाँ पर जो दो बिंदु आवेश है उसमें से आप लोगों का जो Q1 मतलब जिसके क्षेत्र में आ रहा है वो क्या है, कैपिटल Q है, और दूसरा वाला जो है वो क्या है, स्मॉल q not, मतलब कि आप लोगों का परीक्षण आवेश, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम लोगों को अगर स्थिर विद्युत बल लिखना है तो हम लोग कैसे लिख सकते हैं, स्थिर विद्युत बल बराबर, इसके लिए जब, जब हम लोगों को लिखना होगा तो एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट और यहाँ पे हो जाएगा कैपिटल Q और परीक्षण आवेश मतलब कि स्मॉल क्यू नॉट और बटे में हो जाएगा आर का वर्ग, और यहाँ पे सदिश रूप में अगर हम लोग लिखना चाहे तो क्या हो जाएगा, आर कैप, है ना, एकांक सदिश हो जाएगा। तो ये हम लोगों ने सदिश रूप में लिख लिया, किसके लिए, इसके लिए, इस बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र का हम लोगों को यहाँ पे परिमाण ज्ञात करना है, उसके लिए लिख लिए। अब इसको मान लो कि ये क्या है आप लोगों का समीकरण एक है, ठीक है, क्या है, समीकरण एक है। हम लोगों को निकालना क्या है, हम लोगों को यहाँ पर विद्युत क्षेत्र निकालना है। तो हम लोग क्या करेंगे, इस समीकरण एक के मान को इस समीकरण में हम लोग जो है रखेंगे, जो हम लोगों को विद्युत क्षेत्र का मान देगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आप लोगों का विद्युत क्षेत्र बराबर हमारे पास क्या था, एफ बटे क्यू नॉट परीक्षण आवेश। तो यहाँ पे बल का हम लोगों ने लिखा एक बटे चार pi epsilon naught capital Q small Q naught बटे आर का वर्ग, और हम लोगों ने इसको लिखा था सदिश रूप में, ठीक है, सदिश रूप में लिखा था, और यहाँ पे बटे में क्या हो जाएगा, क्यू नॉट हो जाएगा। अब देख सकते हो साफ साफ, इतना तो देख ही सकते हो कि ये क्यू नॉट और ये क्यू नॉट क्या हो रहा है, कैंसिल हो रहा है, कट रहा है। तो यहाँ पे आप लोगों का विद्युत क्षेत्र क्या हो जाएगा, एक बटे चार pi epsilon naught capital Q बटे आर का वर्ग, और सदिश रूप में अगर लिखेंगे तो एकांक सदिश। अगर परिमाण के रूप में लिखे, परिमाण के रूप में, ठीक है, मतलब कि अगर हम लोगों को आंकिक मान निकालना है तो उसके लिए केवल परिमाण लिखना होगा, तो क्या हो जाएगा, E बराबर एक बटे चार pi epsilon naught capital Q बटे आर का वर्ग। तो ये क्या हो गया, परिमाण के रूप में हो गया। और हमेशा जनरली हम लोगों को परिमाण ही कैलकुलेट करना होता है, ठीक है, दिशा तो हम लोगों को देख के पता चल जाता है, ठीक है। सो ये इस तरीके से हम लोग क्या करेंगे, इस सूत्र का इस्तेमाल करके हम लोग विद्युत क्षेत्र का परिमाण जो है वो कैलकुलेट करेंगे। इसको हम लोग जो है नियतांक के रूप में भी लिख सकते हैं। तो यहाँ क्या क्या हो जाएगा, स्मॉल के कैपिटल क्यू बटे आर का वर्ग, ये भी इस तरीके से भी लिख सकते हो, ठीक है, तो ये आप लोगों का क्या हो जाएगा, विद्युत क्षेत्र का सूत्र हो जाएगा, विद्युत क्षेत्र का सूत्र हो जाएगा। इंपॉर्टेंट सूत्र है, हर जगह इस्तेमाल होगा। आगे अगर आप लोग बहुत सारे कॉन्सेप्ट पढ़ोगे, गॉस का नियम पढ़ोगे, फ्लक्स पढ़ोगे, आप लोग आगे के आने वाले चैप्टर्स में विद्युत विभव पढ़ोगे, तो सारे जगह में ये सूत्र आप लोगों का इस्तेमाल होने वाला है। तो अच्छे से आप लोगों को ये सूत्र जो है एकदम अच्छे से याद होना चाहिए। और मेरे ख्याल से बहुत सरल है, इस सूत्र में तो कुछ रखा ही नहीं है, इस सूत्र में तो कुछ रखा ही नहीं है, ठीक है। तो ये चीज आप लोगों को एकदम अच्छे से याद होनी चाहिए, ठीक। चलो ओके, तो ये तो हो गया आप लोगों का बिंदु आवेशों के कारण विद्युत क्षेत्र। अब आगे हम लोग क्या पढ़ेंगे, आवेशों के निकाय के कारण विद्युत क्षेत्र, आवेशों के निकाय के कारण विद्युत क्षेत्र। तो ये क्या है भाई, ये क्या है, स्थिर विद्युत बल पढ़े थे, पढ़े थे कि नहीं स्थिर विद्युत बल? तो वहां पे आवेशों के निकाय के कारण स्थिर विद्युत बल आप लोगों ने कैलकुलेट किया था कूलाम के नियम में, किया था कि नहीं किया था? तो बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पर वही कॉन्सेप्ट होगा। वहां पर आप लोगों का जो विद्युत बल था वो भी कैसी राशि थी, सदिश राशि थी। यहाँ पर जो आप लोगों का विद्युत क्षेत्र है ये भी सदिश राशि है। तो यहाँ पे क्या होगा, सदिश योग होगा, सदिश योग होगा जैसे विद्युत क्षेत्र में विद्युत बल में हुआ था आप लोगों का, ठीक है। परंतु हम लोगों ने आवेशों की योज्यता, आवेशों की योज्यता भी पढ़ी थी, तो वहां पर आवेश जो थे विद्युत आवेश वो हमारी अदिश राशियां थी, तो इस कारण वहां पर सामान्य रूप से हम लोग उनको क्या कर रहे थे, आवेशों को जोड़ दे रहे थे। पर सदिश राशि में सामान्य रूप से नहीं जोड़ेंगे। सदिश राशि है अगर आप लोगों की विद्युत क्षेत्र, तो यहाँ पर आवेशों के निकाय के कारण जब हम लोगों को विद्युत क्षेत्र निकालना होता है तो कैसे निकालेंगे। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को आवेशों के निकाय का मतलब बता देती हूँ, ठीक है। निकाय का मतलब होता है सिस्टम, सिस्टम मतलब कि ग्रुप, टीम है, समझ जाओ ये आवेशों की टीम है, ग्रुप है। जैसे कि आप लोग, मतलब पहले हम लोगों ने क्या पढ़ा, किसी एक बच्चे, एक किसी एक स्टूडेंट के कारण पढ़ा, ठीक है। यहाँ पर मान लो कि बहुत सारे स्टूडेंट्स, जैसे कि मैंने आप लोगों को शेर का एग्जाम्पल दिया था, तो जैसे कि कोई एक बड़ा शेर था और मान लो कि शेर का पूरा परिवार हो, उसके तीन बच्चे हो, उसकी बीवी हो, है ना, तो वो क्या हो जाएगा, पूरा सिस्टम हो जाएगा, निकाय हो जाएगा। तो उसी तरीके से यहाँ पर क्या है, पूरे आवेशों का निकाय है। आप लोग डायग्राम में यहाँ पर देख पा रहे हो, ठीक है। यहाँ पर पी बिंदु पर यहाँ पर क्या होगा, परीक्षण आवेश होगा, क्यू नॉट जो हम लोग लिए थे पी बिंदु पर, ठीक है। और यहाँ पर बहुत सारे आवेश है, ये आपका क्यू वन है, ये क्यू टू है, ये क्यू थ्री है, है ना, क्यू थ्री है। तो मतलब ये समझ जाओ कि इस क्यू नॉट आवेश पर पहले केवल और केवल एक कैपिटल क्यू आवेश के कारण बल लग रहा था, पर जब हम लोग आवेशों के निकाय के कारण विद्युत क्षेत्र पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर हमारे पास कितने आवेश है, तीन आवेश है। अब ये तीनों आवेश मिल करके इस परीक्षण आवेश पर बल लगाएंगे। मतलब एक बच्चा अगर बदमाशी किया तो क्लास के सब अच्छे बच्चे मिलकर के उसको समझा दिए, ठीक है, पीटना नहीं है, समझाना है, तो समझा दिए। तो यहाँ पर बल लग रहा है, उसी तरीके से परीक्षण आवेश पर बल लग रहा है, ठीक है। तो इनके बीच की दूरी ठीक उसी प्रकार से हो जाएगी जैसे हम लोगों ने विद्युत बल वाले में देखा था, ठीक है। इस परीक्षण आवेश और Q1 के बीच की दूरी जो है वो क्या हो जाएगी, आर one P. R one P क्यों लिए हैं, क्योंकि ये वाला जो बिंदु है इसको हम लोगों ने P माना है, ठीक है, P बिंदु माना है, इसलिए यहाँ पे क्या हो गया आर वन पी। उसी तरीके से यहाँ पे क्या हो गया आर टू पी और यहाँ पे क्या हो गया आर थ्री पी हो गया, ठीक है। अब इनके वजह से हम लोग इस तरीके से विद्युत क्षेत्र जो कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, तो सबके वजह से हम लोगों को मान लो जैसे कि Q1 के वजह से जो विद्युत क्षेत्र होगा वो क्या मिलेगा, E1 मिलेगा, ठीक है, E1 मिलेगा, E1P बोल लेते हैं इसको, ठीक है। इसके वजह से जो मिलेगा वो क्या मिलेगा, E2P मिलेगा। इसके वजह से जो मिलेगा वो क्या मिलेगा, E3P मिलेगा, ठीक है। अब हम लोगों को मान लो कि इन तीनों के कारण कुल विद्युत क्षेत्र निकालना है, तो वो कुल विद्युत क्षेत्र निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इन तीनों विद्युत क्षेत्र का हम लोग सदिश योग कर देंगे। क्या करेंगे, सदिश योग कर देंगे, ठीक है। तो यही क्या है, अध्यारोपण का सिद्धांत है। क्या है, अध्यारोपण का सिद्धांत। यहाँ पर भी क्या लग रहा है आप लोगों का, अध्यारोपण का सिद्धांत लग रहा है। जब आवेशों के निकाय के कारण आप लोगों को विद्युत क्षेत्र या फिर स्थिर विद्युत बल कैलकुलेट करना होगा तो वहां पे आप लोगों का अध्यारोपण का सिद्धांत रखेगा। चलो इतनी बात समझ में आ गई तो हम लोग वन बाय वन उस डायग्राम को पूरा सीखेंगे कि बनाना कैसे है, ठीक है, और पूरा डायग्राम हम लोग बना करके यहाँ पर आवेशों के निकाय के कारण विद्युत क्षेत्र जो है देखेंगे। तो चलो यहाँ पर मैं एक बिंदु लेती हूँ पी, ये पी बिंदु है, तो जाहिर सी बात है पी बिंदु पर हम लोग क्या रखेंगे, यहाँ पर परीक्षण आवेश। क्या रखेंगे, परीक्षण आवेश रखेंगे, ठीक। अब यहाँ पर मैं क्या करूंगी, यहाँ पर मैं बहुत सारे बिंदु आवेश ले लूंगी, ठीक है। तो यहाँ पर चलो जो बल लगा रहे हैं उनको दूसरे कलर से ले लेते हैं हम लोग। बिल्कुल यहाँ पर Q1 ले लिए, यहाँ पर क्या ले लिए, Q2 ले लिए, ठीक है। यहाँ पर हम लोगों ने Q2 ले लिया और यहाँ पर हम लोग क्या ले लेंगे, यहाँ पर हम लोग ले लेंगे Q3 ले लेंगे और यहाँ पर क्या ले लेंगे, Q4 ले लेंगे, ठीक है, Q4 ले लेंगे, ठीक। चलो ले लिया। अब इनकी दूरियां भी बना लेते हैं, दूरियां सही जाए ना, ठीक है। तो यहां पर ये क्या हो जाएगी, ये दूरी हो जाएगी आर वन पी, ये टू से इस P बिंदु की दूरी हो जाएगी आर टू पी। अब इस थ्री क्यू थ्री से यहाँ पर इस P बिंदु की जो दूरी हो जाएगी आर थ्री पी, और इस फोर से क्या हो जाएगी, यहाँ पर P बिंदु की जो दूरी है वो क्या हो जाएगी, आर फोर पी, ठीक है। सो ये हो गया हम लोगों का, ये हो गया, ठीक। अब हम लोगों को क्या ज्ञात करना है, विद्युत क्षेत्र ज्ञात करना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पर ग्राफ के रूप में ज्ञात कर लेते हैं। आप लोगों ने सदिश गणित पढ़ा होगा, सदिश गणित में भी इस तरीके से होता था, ठीक है, सदिश गणित में इस तरीके से होता था। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर ग्राफीय रूप में प्राप्त करेंगे, तो कैसे मिलेगा देखते जाना भाई, यहाँ पर खेल देखते जाना, मजा आएगा आप लोगों को, ठीक है। तो इस Q1 के कारण, ठीक है, ये सारे धन आवेश हैं, ठीक है, सारे क्या हैं, धन आवेश हैं।
तो इस Q1 के कारण जब इस Q not पर क्या लगेगा, इस Q not पर बल लगेगा, ठीक है, इस Q not पर बल लगेगा, तो इस बल की जो दिशा है वो क्या होगी, इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश बाहर की ओर होगी, इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश बाहर की ओर होगी, ठीक है। तो जिस तरफ बल की दिशा होती है उधर ही क्या होती है, उधर ही ये जो है विद्युत क्षेत्र की दिशा होती है। इस विद्युत क्षेत्र को हम लोग लिख लेते हैं E one P. E one P क्यों लिखे हैं, क्योंकि वन आवेश के कारण, क्यू वन आवेश के कारण इस क्यू नॉट पर बल लग रहा है। ठीक इसी प्रकार हमारा Q2 आवेश के कारण जब Q not पर बल लगेगा तो इसकी वजह से जो विद्युत क्षेत्र की जो दिशा होगी वो दोनों, दोनों बिंदु आवेशों को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश बाहर की तरफ होगी। तो ये हम लोगों ने बना लिया क्या, E to P, ठीक है। अब इसी तरीके से थ्री के लिए हम लोग बना लेते हैं, यहाँ पर क्या बन जाएगा ई थ्री पी, दोनों बिंदु को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश बाहर की ओर, क्योंकि इस थ्री की वजह से इस क्यू नॉट पर बल लग रहा है। अब केवल एक बचा, कौन सा बचा यहाँ पर, चौथा बचा, तो ये चौथे के लिए क्या हो जाएगा, इसके अनुदिश हो जाएगा, कहाँ हो जाएगा ये, ये हो जाएगा आपका ई फोर पी, ठीक है। तो ये विद्युत बल रेखाएं हम लोगों ने बना ली। अब हम लोगों को क्या करना है, इनका सदिश योग करना है। तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा, इस क्यू नॉट आवेश पर बल, विद्युत क्षेत्र मिल जाएगा। इस क्यू नॉट आवेश पर लिख लेती हूँ यहाँ पर, क्यू नॉट पी बिंदु पर, क्यू नॉट आवेश पर सारे बिंदु आवेशों के कारण विद्युत क्षेत्र, जिसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, ई बोल रहे हैं, ठीक है। तो ये कैसे निकलेगा, सारे बिंदु आवेश कौन कौन से हैं, Q1 है, Q2 है, Q3 है और Q4 है, ठीक है। इसी तरीके से n संख्या भी हो सकती है, ठीक है, n संख्या भी हो सकती है, ठीक है। तो n संख्या के लिए भी हम लोग देख लेंगे, फिलहाल हम लोग चार के लिए देख लेते हैं, ठीक है। तो इनका हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, सदिश योग करना पड़ेगा, अध्यारोपण का सिद्धांत लगेगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, ई सदिश ई बराबर सदिश ई वन पी प्लस सदिश ई टू पी प्लस सदिश ई थ्री पी प्लस सदिश ई फोर पी, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों ने क्या किया, चारों विद्युत बल रेखाओं का, चारों विद्युत क्षेत्र का हम लोगों ने क्या कर दिया, सदिश योग कर दिया, ठीक है, सदिश योग कर दिया, ठीक है। तो इनका सबका सूत्र तो हम लोग लिख लेंगे, पर उससे पहले हम लोग ग्राफीय रूप में यहाँ पर देख लेते हैं कि ग्राफीय रूप में कैसे होगा सदिश योग। तो आप लोग, मैं इसीलिए बोली थी सदिश गणित पढ़े होंगे तो वहां पर आप लोग समानांतर चतुर्भुज का नियम पढ़े होंगे, सदिश योग के समानांतर चतुर्भुज का नियम। तो यहाँ पर जैसे कि हम लोग पहले वन और टू को करते हैं, ठीक है, वन और टू को पहले हम लोग क्या करते हैं, वन एंड टू के बीच का करते हैं, ठीक है। तो वन एंड टू के बीच का करेंगे तो इस तरीके से दो संलग्न भुजाओं दो संलग्न भुजाएं जो है जब एक एक पा, पास पास में जुड़ी रहती है, मतलब कि दोनों संलग्न भुजाओं के पूंछ पूंछ आपस में जब जुड़ी होती है तब हम लोग समानांतर चतुर्भुज का नियम लगाते हैं। और तब क्या करते हैं हम, इन दोनों संलग्न भुजाओं के समानांतर हम लोग एक रेखाएं खींचते हैं, काल्पनिक रेखाएं, और इनके बीच जो विकर्ण है इस विकर्ण को हम लोगों को मिलाते हैं तो हम लोगों को परिणामी मिलता है। यहाँ पे क्या मिलता है, परिणामी मिलता है। मान लो कि ये ई डैश है, मान लो कि ये ई डैश है, परिणामी हम लोगों को मिला, किसके किसके बीच मिला, ई वन पी और ई टू पी, ई टू पी के बीच का मिला, ठीक है, ई वन पी और ई टू के पी, पी के बीच का मिला। और हम लोगों को क्या चाहिए, चारों के कारण कुल चाहिए, तो चारों का सदिश योग करना है तो एक एक करके हम लोग करते जाएंगे, एक एक करके हम लोग करते जाएंगे, ठीक। अब हम लोगों को ये जो परिणामी मिला, इस परिणामी को और इस थ्री पी को हम लोग क्या करेंगे, इस परिणामी और इस थ्री पी को हम लोग यहाँ पर जो है सदिश योग करेंगे। तो यहाँ पर जब हम लोग सदिश योग करेंगे तो समानांतर चतुर्भुज के नियम के अनुसार दो संलग्न भुजाओं के समानांतर हम लोग क्या खींचेंगे, बल रेखा खींचेंगे, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर इनको मिलाने वाली जो विकर्ण की रेखा है, ये विकर्ण की रेखा क्या हो जाएगी, ये ई डबल डैश हो जाएगी, मान लो क्या हो जाएगी, ई डबल डैश हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर इन दोनों के परिणामी और ई थ्री पी के बीच, ई थ्री पी के बीच का हम लोग क्या निकाले हैं, विद्युत क्षेत्र निकाले हैं। अब ये जो परिणामी हम लोगों को मिला, ठीक है, अब चौथा वाले का विद्युत क्षेत्र बस बच गया, तो हम लोगों को अब इनके बीच का निकालना है, इनके बीच का निकालना है, ठीक है। तो दूसरा कलर हम इस्तेमाल कर लेते हैं ताकि आप लोगों को बिल्कुल क्लियर क्लियर दिख जाए, ठीक है, क्लियर क्लियर दिख जाए। तो परिणामी कैसे मिलेगा, परिणामी ऐसे मिलेगा कि इस लाल वाले के समानांतर एक रेखा मैं ड्रॉ करूंगी, ठीक है, और इस सफेद वाले के समानांतर मैं एक रेखा ड्रॉ करूंगी कि मान लो ये सफेद वाले के समानांतर है, ठीक है, सफेद वाले के समानांतर है। तो यहाँ पर ये पिंक कलर की जो लाइन खींच रही हूं ये क्या है, परिणामी है, फाइनल रिजल्ट है हमारा, फाइनल फाइनल। तो ये हम लोगों को जो है समानांतर चतुर्भुज के योग के नियम से मिल गया। ग्राफिकल रूप में बता रही हूं, आप लोगों को सूत्र के रूप में भी बताऊंगी, ठीक है। अगर इसी को बहुभुज नियम से बनाएं, ठीक है, बहुभुज नियम से, अरे मैम क्या क्या पढ़ा रही हो, ऐसा बिल्कुल भी मत बोलना। अगर नहीं समझ में आ रहा होगा ना तो जा करके चुपचाप सदिश गणित पढ़ लेना, क्योंकि सदिश गणित पढ़ाने की जिम्मेदारी मेरी नहीं है, वो पढ़ना आप लोगों को है। भूल गए हो तो रिवाइज करना आपकी जिम्मेदारी है, तो अपनी जिम्मेदारी का ध्यान आपको रखना पड़ेगा, ठीक है, भूल मत जाओ अपनी जिम्मेदारी, ठीक है। सो यहाँ पर जैसे कि हम लोगों का जो पहला सदिश है वो ये ई वन पी हमारा ऐसा है, ठीक है, ई वन पी हमारा ऐसा है। ई टू पी कैसा है हमारा, ई टू पी हमारा ऐसा है, ठीक है। अब ई टू पी तो हमारा ऐसा है, ठीक। अब हमारा जो ई थ्री पी है, ई थ्री पी कैसा है हमारा, ये ई थ्री पी है हमारा, ठीक है। हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पर शिफ्ट करके जस्ट क्या कर रहे हैं, क्रमागत रूप में जमा रहे हैं। बहुभुज में नियम में ऐसे ही करते हैं, अगर बहुभुज का नियम पता होगा तो ये इजीली कर लोगे, ठीक है, नहीं पता होगा तो बहुभुज का नियम देख लेना।
ये हो गया आप लोगों का ई फोर पी। तो इस तरीके से चारों चारों विद्युत क्षेत्र सदिश राशियों को हम लोगों ने क्रमागत रूप में जमा लिया। अब क्रमागत रूप में जमाने के बाद हम लोगों को करना क्या है, इनका परिणामी मतलब जो बच रहा है इसको हम लोगों को जोड़ देना है, इसको हम लोगों को इस तरीके से मिला देना है और ये जो है विपरीत दिशा में हो जाएगी। ये क्रमागत दिशा थी, ठीक है, क्रमागत दिशा थी। यहाँ पर जो हम लोगों को परिणामी मिल रहा है, ये जो परिणामी मिल रहा है बहुभुज नियम के अनुसार ये विपरीत दिशा में होना चाहिए। तो यही हम लोगों का क्या है, परिणामी विद्युत क्षेत्र है, परिणामी विद्युत क्षेत्र है। तो इस तरीके से ग्राफिकल मेथड से हम लोग निकाल सकते हैं। और अगर हम लोगों को सूत्र के रूप में निकालना है तो इस समीकरण को याद रखो, सूत्र के रूप में भी हम लोग निकाल सकते हैं। सूत्र के रूप में निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, ई वन पी बराबर एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। और इन दोनों के बीच आवेश कौन सा था, क्यू वन और क्यू नॉट, क्यू वन और क्यू नॉट. ये देखो डायग्राम में वन और इस क्यू नॉट के बीच का था, ठीक है। तो यहाँ पर क्यू वन और क्यू नॉट, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आएगा, केवल और केवल क्यू वन आएगा। क्या आएगा, केवल और केवल क्यू वन। कैसे आएगा ये मैं आप लोगों को पहले बेसिक फॉर्मूला लिख देती हूँ। एक बटे चार pi epsilon naught capital Q बटे आर का वर्ग, यही हम लोगों ने निकाला था। तो यहाँ पर कैपिटल क्यू क्या था, जिसके कारण विद्युत क्षेत्र लग रहा था, ठीक है। तो इस कैपिटल क्यू का विद्युत क्षेत्र है, ये परीक्षण आवेश कैंसिल हो जा रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे अगर मान लो कि हम लोगों को ई वन पी लिखना है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट और यहाँ पे आ जाएगा क्यू वन, क्योंकि क्यू वन के कारण क्यू नॉट पर आप लग रहा था, ठीक है, क्यू वन के कारण क्यू नॉट पर विद्युत आ, मतलब बल लग रहा था, विद्युत क्षेत्र लग रहा था, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे, क्यू वन को लिखेंगे, लिख लेते हैं क्यू वन को, ठीक है, क्यू वन को लिख लिए तो ये हम लोगों को ई वन पी मिल गया, ठीक है। इसी तरीके से हम लोगों को क्या मिल जाएगा, ई टू पी भी मिल जाएगा। यहाँ पर आर वन पी हो जाएगा क्योंकि इनके बीच की दूरियां हम लोग क्या लिए थे, ये देखो R one P, R two P, R three P और आर फोर पी लिए है ना, ठीक। तो ये दूरियों को आप लोगों को ध्यान रखना है, भूलना नहीं है, लिखने में कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए। एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, यहाँ पर आ जाएगा क्या, क्यू टू, क्यू टू के कारण बल लग रहा है तो, और यहाँ पे हो जाएगा are to P का वर्ग, are to P का वर्ग, ठीक है। सदिश रूप में लिखना चाहोगे तो सदिश रूप में भी लिख सकते हो। यहाँ पर क्या आ जाएगा, एकांक सदिश आ जाएगा अगर सदिश रूप में लिखना चाहो तो, ठीक है। अब ये हो गया, क्योंकि सदिश योग करना है तो सदिश रूप में लिखना चाहिए, ठीक है। ई थ्री पी, छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना है आप लोगों को, तभी आप लोगों को जो है बिल्कुल एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। बार बार रिवीजन करने से ही छोटी छोटी बातें समझ में आती है, एक बार पढ़ने से किसी भी महारथी को समझ में नहीं आता है, ठीक है। तो अपने आप को मतलब कि डीमोरलाइज नहीं करना है, डीमोटिवेट नहीं करना है, धीरे धीरे बार बार रिपीट करते करते ये छोटी छोटी बातें समझ में आ जाएंगी। चलो थ्री पी लिख लिए, ठीक है। इसी तरीके से हम लोग क्या लिख लेते हैं, इसी तरीके से हम लोग लिख लेते हैं यहाँ पे ई फोर पी लिख लेते हैं। ई फोर पी क्या हो जाएगा, एक बटे चार pi epsilon naught Q four बटे आर फोर पी, और ये सदिश वर्ग हो जाएगा, ठीक है। सारी जगह वर्ग लगाए हैं ना, कहीं भूले तो नहीं है, कभी कभी गलती से भूल जाते हैं हम, ठीक है। तो ये हो जाता है एकांक सदिश। तो हम लोगों ने सारी चीजें लिख ली। अब हम लोगों को यहाँ पर इनका सदिश योग करना है।
सदिश योग करना है तो क्या हो जाएगा, ये सबको हम लोग जोड़ डालेंगे, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, है ना, क्या हो जाएगा यहाँ पर Q1 बटे आर वन पी का वर्ग, आर वन पी कैप। चलो एक काम करते हैं, हम लोग अगले पेज में जोड़ लेते हैं ताकि हम लोगों को प्रॉपर स्पेस मिल पाए, ठीक है। इतना सारा चीज हम लोग लिख लिए, अब हम लोगों को इनका क्या करना है, सदिश योग करना है। E one P plus E two P plus E three P plus E four P, ठीक है, इनका सदिश योग करना है। नेक्स्ट पेज में कर लेते हैं। चलो आप लोग कॉपी में नीचे से वन बाई वन, एक के नीचे एक प्रॉपर अच्छे से नोट्स बनाते जाना, है ना। अब हम लोग यहाँ पर सदिश योग करेंगे तो चारों को जोड़ेंगे तो हम लोगों को क्या मिलेगा यहाँ पर, एक बटे चार pi epsilon naught Q one बटे आर वन पी का वर्ग, यहाँ पे क्या हो जाएगा, एकांक सदिश आर वन पी प्लस एक बटे चार pi epsilon naught Q two बटे क्यू टू बटे are to P. भाई इजी है, फटाफट से मेरे से पहले आप लोगों को लिखना है। ऑलरेडी ये डेरिवेशन आप लोग स्थिर विद्युत बल के लिए कर चुके हो, जल्दी जल्दी लिखते जाओ, बिना गलती किए लिखते जाओ, है ना। प्रैक्टिस हो रही है आप लोगों की बार बार। अगर आप लोग पहले नोट्स बना चुके हो तब भी आप लोगों को दोबारा लिखना है, जितने बार लिखोगे उतने बार क्या होगा, उतने बार आप लोगों की प्रैक्टिस होगी। तो बार बार लिख लिख के ही आप लोगों को क्या करना है, प्रैक्टिस करना है, लिख लिख करके ही आप लोगों को प्रैक्टिस करना है। ये हो जाएगा क्यू फोर और ये आर फोर पी का वर्ग, यहाँ पे सदिश आर फोर पी कैप, ठीक। अब यहाँ पर देख लो बहुत सारी चीजें कॉमन निकल रही है, कॉमन निकाल लेते हैं हम लोग। क्या निकल रहा है हम लोगों का, कॉमन निकल रहा है यहाँ पर एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट कॉमन निकल गया, ब्रैकेट में क्या आ जाएगा Q one R one P का वर्ग, और ये सदिश रूप में ये एकांक सदिश R one P Q two R two P का वर्ग, आर टू पी एकांक सदिश के रूप में Q three R three P का वर्ग एकांक सदिश R three P plus Q four R four P का वर्ग एकांक सदिश आर फोर पी। आ गया, आ गया, कॉमन निकल गया, ब्रैकेट बंद कर लो, यहाँ पर ब्रैकेट बंद कर लो, ठीक है। तो ये तो हम लोगों ने चार बिंदु आवेश Q1, Q2, Q3, Q4 के कारण अगर हम लोगों को परिणामी विद्युत क्षेत्र निकालना है, आवेशों के निकाय के कारण परिणामी विद्युत क्षेत्र निकालना है, तो उसके लिए सूत्र हो गया। पर अगर n संख्या में रहे, ठीक है, अगर n संख्या में रहे, ठीक है, तो n का नंबर क्या हो सकता है, एक दो तीन चार पांच पूरा लेकर n तक हो सकता है। क्या, बिंदु आवेश, ठीक है, Q1, Q2, Q3, Q4, Q5 और Qn तक के हो सकते हैं बिंदु आवेश। इन सभी के कारण मान लो कि एक परीक्षण आवेश पर ये सारे मिलके बल लगा रहे हैं, तो इसके लिए जब हम लोगों को विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करना होगा, ठीक है, तो उस समीकरण को हम लोग कैसे लिखेंगे। यहाँ पर हम लोग ये सेम समीकरण लिखने के बाद क्या करेंगे, प्लस डैश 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 करके एनवा एनथ लिख देंगे, क्यू एन बटे आर फोर आर आर एन पी का वर्ग, यहाँ पर आर एन पी एकांक सदिश, ठीक है। इसको भी लिख देती हूँ मैं, यहाँ पर लिख देती हूँ बिल्कुल आप लोगों के लिए, ये हो जाएगा, यहाँ पर से लिख लेते हैं परिणामी विद्युत क्षेत्र हो जाएगा एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट तो कॉमन निकल जाएगा जैसे पहले निकला था, ठीक है। और यहाँ पे हो जाएगा क्यू वन बटे आर वन पी का वर्ग आर वन पी कैप एकांक सदिश, क्यू टू बटे are to P का वर्ग एकांक सदिश R two P plus dash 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 N संख्या तक के अगर रही तो इसके लिए इस तरीके से। अब भाई इस तरीके से लिखने के बाद इसको छोटे रूप में भी हमको चाहिए तो हम लोग समेशन का चिन्ह लगा करके इस तरीके से समेशन का चिन्ह लगा के लिखते हैं। हम लोगों ने विद्युत बल के लिए भी लिखा था, यहाँ पर भी हम लोग लिख सकते हैं। कैसे लिखेंगे तो लिख लेते हैं यहाँ पर परिणामी सदिश जो होगा, ये वन को हटा देती हूँ, ये तो परिणामी है तो इसको हम लोगों ने ई लिया है। परिणामी सदिश जो होगा तो एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट और यहाँ पर क्या हो जाएगा, समेशन का चिन्ह लग जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जहां पर संख्याएं बदल रही है ना, वन टू थ्री, वहां पर हम लोग क्या लिखेंगे, आई बराबर एक से लेकर के एन तक के, ठीक है। वन टू थ्री, आई बराबर एक से लेकर के एन तक के। तो यहाँ पर एक के जगह में क्या आ जाएगा, आई आ जाएगा, और यहाँ पर यहाँ पर आर वन पी के जगह में क्या आ जाएगा, I P आ जाएगा, इसका वर्ग हो जाएगा। अगर एकांक सदिश के रूप में लिखेंगे तो I P और इसका कैप हो जाएगा। आई क्यों आया, समझ में आया, जहां पर संख्या बदल रही है, ठीक है, एन नंबर ऑफ संख्याएं हैं, एक से लेकर के एन तक की संख्याएं हैं, तो एक से लेकर के एन तक की संख्याएं मतलब आई के जगह में अगर हम लोग एक रखेंगे तो क्यू वन, आई के जगह में दो रखेंगे तो क्यू टू, आई के जगह में एन रखेंगे तो क्यू एन, इस तरीके से हो जाएगा। तो ये फाइनल आप लोगों को सूत्र मिलता है। किसका सूत्र मिलता है, आवेशों के निकाय के कारण विद्युत क्षेत्र का सूत्र आप लोगों को प्राप्त होता है, ठीक है। तो यही था फाइनल सूत्र हम लोगों को निकल गया। जल्दी से नोट कर लो, मैं बिल्कुल साइड हो जाती हूँ, फटाफट से सारी चीजें नोट कर लो। हम लोग क्विकली जो है न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करेंगे, बहुत जल्दी न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। चलो नोट कर लिए, यस या नो, जल्दी से कमेंट्स करके बताओ फटाफट। स्पीड बढ़ानी है, स्पीड बढ़ानी है बिल्कुल क्विकली, बिना गलती किए फटाफट से लिख लो। ओके, न्यूमेरिकल करने से पहले आप लोगों को रियल लाइफ एप्लीकेशंस भी देखने हैं। तो भाई ये क्या है, इसके बारे में भी बात कर लेते हैं कुछ देर, ठीक है। सो देखो, ये आप लोगों की फोटोकॉपी जेरोक्स मशीन है। आप लोग कभी सोचे थे, सपने में भी सोचे थे कि जो आप लोग ट्वेल्थ में विद्युत क्षेत्र पढ़ोगे वो कॉन्सेप्ट आप लोगों के फोटोकॉपी मशीन में भी लगता होगा, है कि नहीं? फोटोकॉपी मशीन में बिल्कुल लग रहा है, कैसे प्रिंट हो रहे हैं, बिल्कुल विद्युत आवेश जो हम लोगों ने कॉन्सेप्ट पढ़ा, जिसकी वजह से हम लोगों ने विद्युत क्षेत्र का कॉन्सेप्ट पढ़ा, ठीक उसी तरीके से तो यहाँ पर एक बिल्कुल जो है एल्यूमिनियम की ड्रम होती है। इस एल्यूमिनियम की ड्रम में जो है बिल्कुल इसमें क्या होते हैं, यहाँ पर जो है ये ड्रम जो है आवेशित होते हैं। देखो यहाँ पर धन आवेश क्या है, ये ड्रम जो है बिल्कुल आवेशित है और ये जो आवेशित ड्रम है वो क्या करती है, इस तरीके से अगर हम लोगों को किसी भी चीज की कॉपी निकालनी होती है, जैसे कि मान लो ये शीट है, इस शीट की हम लोगों को कॉपी निकाली है तो हम लोग क्या करते हैं उसको स्कैन करते हैं। स्कैन करते हैं तो स्कैन करने के लिए वहां पे क्या लगा होता है, लेंस लगा होता है, बिल्कुल लेंस जो है उसको स्कैन करता है, ठीक है। और उसके बाद इन आवेश मतलब इन आवेशित ड्रम के कारण अब यहाँ पर क्या है, चार्ज है, आवेश है, तो ये आवेश क्या करते हैं, इसको जब इसको हम लोग स्कैन करते हैं लेंस से तो इसको क्या करते हैं, अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं और अट्रैक्ट करते हैं जब तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर प्रिंटर के अंदर में क्या लगा कर रखे होते हैं, पेपर लगा करके रखे होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करता है वो अट्रैक्ट करते हुए, क्योंकि जाहिर सी बात है कि यहाँ पर अट्रैक्ट करेगा तो यहाँ पर हम लोग जो है प्रिंट जहाँ जो कलर्स है, जो कलर्स हम लोग यहाँ पे टोनर्स भरे होते हैं, ठीक है, उनको हम लोग ऋण आवेशित कर दिए होते हैं, तो अट्रैक्शन होकर के क्या होगा, जो मतलब अंदर में जो कलर फील करा जाता है ना लिक्विड, उसको मतलब वो भी आवेशित होता है, ऋण आवेशित होता है, अट्रैक्शन पॉजिटिव आवेश ड्रम में होता है और वहां पे टोनर में क्या होता है, टोनर भी चार्ज होते हैं, नेगेटिव चार्ज होते हैं और वहां पर ऋण आवेशित होता है। आकर्षण के कारण क्या होता है, जो पन्ना हम लोग जो पेज वहां पर लगा के रखे होते हैं वहां पर एज it is जो भी हम लोगों ने लेंस से स्कैन किया था वो चीज हम लोगों को प्रिंट होकर मिल जाती है। तो प्रिंटर में इस तरीके से चार स्टेजेस में काम होते हैं। पहले स्टेज में चार्जिंग ड्रम, चार्ज ये ड्रम जो है एल्यूमिनियम का होता है जो कि पॉजिटिव चार्ज होता है। सेकेंड स्टेज में क्या होता है, सेकेंड स्टेज में जो है ये इमेज बनाता है स्कैन करके लेंस से। थर्ड स्टेज में क्या होता है कि जो टोनर मतलब कि जो हम लोगों ने वहां पर लिक्विड फील करके रखा है ऑलरेडी, वो क्या होते हैं उस उस इमेज से अट्रैक्ट होते हैं क्योंकि वो लोग ने, वो नेगेटिव आवेशित होता है। और फाइनल स्टेप में क्या करता है, फाइनल स्टेप में स्टेज में वो पेपर में प्रिंट करके वो जो है वो अट्रैक्शन के कारण चिपक जाता है, चिपक के छप के निकल जाता है। तो इस तरीके से प्रिंटर में इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो अलग अलग प्रकार के प्रिंटर्स होते हैं, जैसे कि ये वो नॉर्मल प्रिंटर था, ये लेजर प्रिंटर है आप लोगों का, ठीक है, लेजर प्रिंटर है। यहाँ पर आ, मतलब किरणों के रूप में जा रही है, ऑप्टिक्स लग रहा है, किरण प्रकाश की लग रही है। ऑफकोर्स आप लोगों ने प्रकाश के बारे में पढ़ा ही है, ठीक है। तो यहाँ पर बिल्कुल इस तरीके से लेजर लाइट से जो है यहाँ पर ड्रम में क्या हो रहा है, प्रिंट हो रहा है बिल्कुल, ठीक है। यहाँ पर भी ड्रम जो है आप लोगों का आवेशित ही है। तो ये रियल लाइफ एप्लीकेशन है। देखो इस तरीके से विद्युत क्षेत्र जो है आप लोगों के इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। ये जो है इंकजेट प्रिंटर है, तो प्रिंटर के भी टाइप आप लोगों ने कंप्यूटर सब्जेक्ट पढ़ा होगा, अलग अलग तरह तरह के प्रिंटर्स पाए जाते हैं। ये इंकजेट प्रिंटर्स है, तो इसमें भी ठीक उसी प्रकार से जो है अंदर में दो प्लेट्स लगे होते हैं और बिल्कुल यहाँ पर भी क्या होते हैं, विद्युत क्षेत्र का कॉन्सेप्ट अप्लाई होता है, विद्युत आवेश का कॉन्सेप्ट अप्लाई होता है, ठीक है। पूरी क्रियाविधि हम लोगों को नहीं समझनी है, पर हम लोगों को बस इतना जानना है कि इस्तेमाल कहां पर होता है, इस्तेमाल कहां पर होता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है बड़े-बड़े कारखानों में भी जो है इस्तेमाल होता है। यहाँ पर बड़े-बड़े कारखानों में यहाँ पर आ, मतलब कि जो धुआं निकलता है यहाँ पर, इन खंभों से जो धुआं निकलता है, इनको हम लोग क्या करते हैं, फिल्टर करके निकालते हैं ताकि हम लोगों का पर्यावरण जो है कम प्रदूषित हो। तो इसको फिल्टर करने के लिए एक मशीन लगी होती है, एक सिस्टम लगा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी क्या विद्युत आवेश के कॉन्सेप्ट को विद्युत क्षेत्र का ही जो है इस्तेमाल किया जाता है, बिल्कुल। तो इस तरीके से रियल लाइफ बहुत सारे एप्लीकेशंस आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगे। आप लोग भी अपने चारों तरफ इसी तरीके से विद्युत क्षेत्र से रिलेटेड जितने भी रियल लाइफ प्रैक्टिकल एप्लीकेशन, कहाँ पे हम लोग जो पढ़ाई कर रहे हैं वो चीज इस्तेमाल हो रही है, इस चीज को आप लोगों को सोचना है, आप लोगों को ऑब्जर्व करना है, ये रियल लाइफ में आप लोगों को करना है। अगर ऐसा करोगे ना तो मैं सीरियसली बता रही हूँ कि आप लोगों को Physics से प्यार हो जाएगा और Physics में आप लोगों को पढ़ने में बहुत इंटरेस्ट आएगा। और उम्मीद करती हूँ कि ये चीजें, ये जानकारी आप लोगों को मतलब अट्रैक्ट करी होगी विद्युत क्षेत्र के कॉन्सेप्ट को और अच्छे से समझने के लिए, क्योंकि भाई रियल लाइफ की चीजें हैं, आसपास की चीजें हैं, सब जगह आप लोगों को काम आनी है Physics. तो जितना अच्छे से पढ़ोगे, जितना अच्छे से समझोगे, इंटरेस्टिंग बनाओगे Physics को, तो मजा आएगा आपको और प्यार हो जाएगा। तो Physics में इस तरीके के न्यूमेरिकल करने से आप लोगों को कोई नहीं रोक पाएगा, ठीक है। तो अब आ, आ गई है बारी न्यूमेरिकल्स करने की। क्वेश्चन को पढ़ के समझते हैं, टुकड़ों में तोड़ करके हम लोग क्वेश्चन करते हैं। जिन भी बच्चों को न्यूमेरिकल नहीं बनता है, मेरे साथ साथ क्वेश्चन को पढ़ना, टुकड़ों में तोड़ करके फिर समझना कि दिया क्या है और समझना कि निकालना क्या है, और दोनों चीजें समझ में आएगी तो सॉल्यूशन अपने आप मिल जाएगा। 10 की घात माइनस तीन के जी द्रव्यमान, मतलब कि यहाँ पर द्रव्यमान दिया हुआ है 10 की घात माइनस तीन के जी। पांच माइक्रोकुलाम आवेश वाले एक कण को 20 मीटर पर सेकेंड की चाल से, मतलब कि यहाँ पर चाल स्पीड दिया हुआ है, है ना, 20 मीटर पर सेकेंड की चाल से दो गुणा दस की घात पांच न्यूटन पर कूलाम की तीव्रता वाले एक समान विद्युत क्षेत्र के विरुद्ध फेंका गया, ठीक है, एक समान विद्युत क्षेत्र के विरुद्ध फेंका गया। तो इस चीज को ध्यान रखना है कि कहां पर फेंक रहे हैं हम लोग, विद्युत क्षेत्र के विरुद्ध, मतलब कि विद्युत क्षेत्र के अपोजिट दिशा में, ठीक है, विरुद्ध फेंक रहे हैं विद्युत क्षेत्र के अपोजिट दिशा में, इस तरीके से फेंक रहे हैं, ठीक है। तो देखो फेंक रहे हैं यहाँ पर विरामावस्था में आने के पहले कण द्वारा तय की गई दूरी क्या होगी, कण द्वारा तय की गई दूरी क्या होगी। तो दूरी को जैसे कि हम लोग एस मानते हैं, तो इस चीज क्वेश्चन में थोड़ा सा मतलब मैं आप लोगों के लिए अच्छा खासा क्वेश्चन लेकर के आई हूँ। यहाँ पर आप लोगों का इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों का कॉन्सेप्ट लग रहा है, काइनेमेटिक्स का कॉन्सेप्ट लग रहा है, बिल्कुल गति के समीकरण का कॉन्सेप्ट लगेगा यहाँ पर। इसके अलावा जो हम लोगों ने आज विद्युत क्षेत्र और विद्युत क्षेत्र का के लिए के साथ जो बल वाला सूत्र पढ़ा है उसका कॉन्सेप्ट लगेगा। ट्राई करो, ट्राई करो, क्वेश्चन पढ़ के मैंने समझा दिया है। दूरी क्या है पूछ रहा है, ठीक है, द्रव्यमान हम लोगों को दिया है, तो दिया क्या क्या है लिख लेते हैं। यहाँ पर हम लोगों को द्रव्यमान दिया है और हम लोगों को चाल दी है, चाल दी है, ठीक है, और क्या दिया है, तीव्रता दी है हम लोगों को, तीव्रता दी है, और विद्युत क्षेत्र के विरुद्ध फेंक रहा है तो दिशा दी हुई है, फेंक रहा है तो। और हम लोगों को ज्ञात क्या करना है, दूरी ज्ञात करना है। तो चलो मैं आप लोगों को सूत्र बता देती हूँ कि आप लोगों को यहाँ पर कौन कौन से सूत्र का इस्तेमाल करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को तीन सूत्र का इस्तेमाल करना है। पहला सूत्र तो ये है, F बराबर क्यू ई दूसरा सूत्र ये है F बराबर ma, क्योंकि द्रव्यमान और त्वरण ये दोनों का इस्तेमाल होगा, ठीक है, ये दो सूत्र हो गए। तीसरा सूत्र है गति का समीकरण v का वर्ग बराबर u का वर्ग प्लस टू ए एस। चलो मैंने हिंट भी कर दिया है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, अगर ट्राई करके कोई अगर सॉल्यूशन दे करके मेरे को बना के बता दिया तो बहुत अच्छी बात, वेरी गुड होगा, वेरी गुड स्टूडेंट होगा वो। चलो ये तीन सूत्रों का इस्तेमाल करना है, फटाफट से कर लो, कर लो फटाफट से। कैसे करोगे भाई, कैसे सॉल्व करोगे, कोई सोच सकता है? चलो तो मैं आप लोगों को धीरे धीरे वन बाई वन यहाँ पर समझा देती हूँ। सबसे पहले हम लोगों को दिया क्या है यहाँ पर, विद्युत क्षेत्र, द्रव्यमान और चाल दी गई है और दूरी हम लोगों को ज्ञात करनी है, दूरी ज्ञात करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों को दूरी ज्ञात करने के लिए, जैसे कि ये जो दूरी आप लोगों को फाइनली ये एस निकालना है, तो इस एस को निकालने के लिए वेग तो दिया है हम लोगों को, हम लोगों को क्या चाहिए, त्वरण चाहिए। क्या चाहिए हम लोगों को, त्वरण। तो त्वरण हम लोगों को कहाँ से मिलेगा, यहाँ से मिलेगा त्वरण। द्रव्यमान हम लोगों को दिया हुआ है, ठीक है, द्रव्यमान हम लोगों को क्या है प्रश्न में ये देखो दिया हुआ है, और हम लोगों को निकालना, तो इसको निकालने के लिए हम लोगों को क्या चाहिए, बल चाहिए, क्योंकि यहाँ से त्वरण कैसे निकलेगा, बल बटे द्रव्यमान, बल बटे द्रव्यमान, ठीक है, बल बटे द्रव्यमान। तो यहाँ पर बल कैसे प्राप्त होगा, बल हम लोगों को यहाँ से प्राप्त हो जाएगा, क्योंकि प्रश्न में हम लोगों को क्या दिया हुआ है, विद्युत क्षेत्र दिया हुआ है, ठीक है। तो ये तीनों चीजें दी गई हैं और हम लोगों को दूरी निकालनी है। चलो वन बाई वन निकाल लेते हैं। सबसे पहले हम लोग इस्तेमाल करेंगे बल का सूत्र, जहां हम लोगों को विद्युत क्षेत्र का मान दिया हुआ है। तो जल्दी से बताओ विद्युत क्षेत्र का मान कितना दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है विद्युत क्षेत्र का मान, और आवेश का मान भी दिया है भाई, आवेश का मान भी दिया है कितना, पांच माइक्रोकूलम, है ना। तो विद्युत क्षेत्र का मान कितना दिया हुआ है, दो गुणा दस की घात पांच, दो गुणा दस की घात पांच, ये पांच माइक्रोकूलम। तो सबसे पहले माइक्रो को हम लोग लिख लेते हैं दस की घात माइनस छह और दो गुणा दस की घात पांच न्यूटन पर कूलाम हम लोगों को क्या दिया हुआ है, विद्युत क्षेत्र दिया हुआ है, ठीक है। तो चलो बल निकालो, कितना आएगा बल, कैलकुलेट कर लो फटाफट से, बल निकालो कितना आएगा, कमेंट करो क्या आएगा बल यहाँ पर। तो ये हो जाएगा क्या, पांच दूना दस, दस गुणा दस की घात माइनस छह गुणा दस की घात पांच, ठीक है। तो ये तो दस की घात क्या हो जाएगा, दस की घात छह गुणा दस की घात माइनस छह, तो बल कितना आ जाएगा, एक न्यूटन। भाई कैलकुलेशन मैं पूरा पूरा नहीं बताऊंगी, पहला क्वेश्चन है इसलिए बता दी, आगे के कैलकुलेशंस आप लोगों को करके बताने होंगे, ठीक है। आगे क्या कैलकुलेट करना है हम लोगों को, आगे हम लोगों को त्वरण कैलकुलेट करना है। तो त्वरण निकलेगा हम लोगों को बल बटे द्रव्यमान से। तो बल कितना आया हम लोगों का, एक न्यूटन का बल आया। द्रव्यमान कितना दिया हुआ है हम लोगों को, दस की घात माइनस तीन के जी दिया हुआ है, दस की घात माइनस तीन के जी, ठीक है, दस की घात माइनस तीन के जी। तो यहाँ से त्वरण क्या हो जाएगा आप लोगों का, दस की घात तीन मीटर पर सेकेंड का वर्ग, दस की घात तीन मीटर पर सेकेंड का वर्ग, ये आप लोगों का क्या हो जाएगा, त्वरण हो जाएगा। पर ध्यान आप लोगों को ये देना है कि यहाँ पर बोला क्या था हम लोगों को कि विराम अवस्था में आने या यहाँ पर विद्युत क्षेत्र के विरुद्ध फेंका जाता है, विरुद्ध फेंका जाता है, विरुद्ध फेंका जाता है मतलब कि त्वरण जो है आप लोगों का होगा क्या, त्वरण जो है वो नेगेटिव होगा। नेगेटिव क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पर जो है कण को क्या करते हैं, कण को विद्युत क्षेत्र के विरुद्ध फेंक रहे हैं, ठीक है, विरुद्ध फेंक रहे हैं, इसलिए क्या होगा, त्वरण जो है आप लोगों का, इसलिए क्या होगा, ऋणात्मक होगा, ऋणात्मक त्वरण, ठीक है, इसीलिए क्या होगा, ऋणात्मक त्वरण। आप लोग पूरा पूरा लिख लो, ठीक है। अब त्वरण भी हम लोग निकाल लिए, अब हम लोगों को क्या निकालना है, अब हम लोगों को निकालना है v का वर्ग बराबर u का वर्ग प्लस टू ए एस। तो यहाँ से हम लोगों को ये वाली दूरी निकालनी है। तो दूरी निकालने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले ये दूरी निकालने के लिए v का वर्ग माइनस u का वर्ग बटे में क्या आ जाएगा टू ए, और यहाँ पे हो जाएगी दूरी बराबर s। तो सबसे पहली जो यहाँ पर u जो है वो क्या है, प्रारंभिक वेग है, और v जो है स्पीड है आप लोगों की चाल जो आप लोगों को सवाल में दी हुई है। तो प्रारंभिक वेग शून्य होगा क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है कि विराम अवस्था से चलना, मतलब विराम अवस्था में आने के विराम अवस्था में आने के पहले कण द्वारा तय की गई दूरी, ठीक है। तो यहाँ पर विराम अवस्था में आने से पहले कण द्वारा तय की गई दूरी, तो यहाँ पर उल्टा हो जाएगा, मतलब कि यहाँ पर जो प्रारंभिक है वो आप लोगों का जो दिया है क्वेश्चन में वो हो जाएगा, और जो अंतिम है वो विराम, ये अंतिम वाला क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा अंतिम, क्योंकि वो क्या हो रहा है, पहले गतिशील है, गति करते हुए आ रहा है, वो कितनी स्पीड से आ रहा है, बीस मीटर पर सेकेंड की स्पीड से आ रहा है, बीस मीटर पर सेकेंड की आ करके रुक जा रहा है, रुक जा रहा है मतलब अंतिम अवस्था में उसकी जो गति है, उसकी जो स्पीड है वो क्या हो जा रही है, शून्य हो जा रही है। अगर इतना पता चल गया तो हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पर जो है इसमें मान रख देना है। मान रखेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा, मान रखेंगे तो ये हो जाएगा शून्य माइनस यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस यहाँ पर बीस मीटर पर सेकेंड का वर्ग, और नीचे में क्या हो जाएगा ऋण दो गुणा त्वरण कितना आया, दस की घात तीन। अब यहां से क्या होगा, यहां से ऋण और ऋण कट जाएंगे, ऋण और ऋण कट जाएंगे, ऊपर और नीचे, है ना, शून्य हट जाएगा। तो बीस का वर्ग चार सौ बटे दो गुणा दस की घात तीन। जल्दी से कैलकुलेट बताओ, कैलकुलेट करके बताओ कि आंसर कितना आएगा। ऑप्शन में क्या दिया है, शून्य पॉइंट वन सेकेंड, शून्य पॉइंट टू सेकेंड, शून्य पॉइंट जीरो दशमलव तीन सेकेंड और जीरो दशमलव चार सेकेंड। आंसर क्या आएगा, आंसर क्या आएगा, सॉरी ये दूरी है तो ये मीटर में होगा, ठीक है, यहाँ पर मिस प्रिंट है, इसको आप लोग सुधार लो। यहाँ पे मीटर में आएगा क्योंकि जाहिर सी बात है दूरी है तो किस में आएगा, मीटर में आएगा। यहाँ पर हम लोगों को क्या प्राप्त हुआ, चार सौ प्राप्त हुआ, ठीक है। तो मान लो कि यहाँ पर तीन शून्य है, है ना, दस की घात तीन मतलब तीन शून्य, तो दो शून्य तो कट गया, दो शून्य तो कट गया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या आ गया, दो शून्य अगर कट गया तो इसको मैं यहाँ पर सॉल्व कर रही हूँ, ठीक है।
दो शून्य अगर कट गया तो क्या हो जाएगा, एस बराबर चार बटे दो गुणा दस, दो दूना दो बटे दस बराबर मतलब क्या हो जाएगा, शून्य दशमलव दो मीटर। तो दूरी क्या आ गई आप लोगों की, शून्य दशमलव दो मीटर की दूरी जो है वो तय करेगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया आप लोगों का, सेकंड वाला ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर है, सेकंड ऑप्शन जो है करेक्ट आंसर है। ठीक है, सभी का आंसर आ गया, समझ में आया। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, देखो बहुत सारे कॉन्सेप्ट हम लोगों के यहाँ पर इस्तेमाल हुए हैं, एक ही क्वेश्चन में हम लोगों ने बहुत सारी चीजें सीख ली हैं। इसीलिए बोलती हूँ कि ग्यारहवीं और बारहवीं दोनों का कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है। अब आप लोग अगर नीट की तैयारी कर रहे हो तो जाहिर सी बात है यार, ग्यारहवीं और बारहवीं दोनों पढ़ के जाना है आप लोगों को। ठीक है, तो ये सवाल आप लोगों के Board Exam में तो नहीं आएंगे, बट नीट के एग्जाम में जरूर आएंगे। ठीक है, चल नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाओ, सॉल्व करना है इसको, ट्राई करना है, क्विकली करेंगे इसको। प्रश्न को पढ़ लेते हैं। बीस सेंटीमीटर त्रिज्या, बीस सेंटीमीटर त्रिज्या के चालक गोले का आवेश अज्ञात है, अज्ञात है मतलब कि आवेश हम लोगों को नहीं पता। ठीक है, नहीं पता है। गोले के केंद्र से बीस सेंटीमीटर की दूरी पर विद्युत क्षेत्र, बीस सेंटीमीटर, देखो बीस सेंटीमीटर त्रिज्या है, चालक गोला है, इस चालक गोले की त्रिज्या कितनी है, बीस सेंटीमीटर है। ठीक है, और यहाँ पे ये बोल रहा है कि केंद्र से बीस सेंटीमीटर की दूरी पर विद्युत क्षेत्र, मतलब कि ये जो विद्युत क्षेत्र है वो किसके लिए दिया है आप लोगों को, सतह के लिए दिया है। किसके लिए दिया है, सतह के लिए दिया है। कितना दिया है, एक दशमलव दो गुणा दस की घात तीन न्यूटन पर कूलाम। चलो समझ गए भाई। तथा बिंदु त्रिज्यीय रूप से अंदर की ओर है, त्रिज्यीय रूप से अंदर की ओर है, त्रिज्यीय रूप से अंदर की ओर है, मतलब कि ये क्या है, चालक गोला जो है वो ऋणावेशित है। चालक गोला क्या है, ऋणावेशित है। चलो जो भी कॉन्सेप्ट समझाए थे पूरा इस्तेमाल हो गया। कुल आवेश निकालना है, कुल आवेश निकालना है, इस क्यू को फाइंड आउट करना है आप लोगों को। कैसे निकालोगे, आप लोगों को विद्युत क्षेत्र दिया है, दूरी दी है, आप लोगों को यहाँ पर निकालना क्या है, आवेश निकालना है। तो इसके लिए हम लोगों ने सूत्र पढ़ा है, E बराबर एक बटे चार pi epsilon naught capital Q बटे आर का वर्ग। सिंपल सा सूत्र है, ठीक है, कैपिटल सिंपल सा सूत्र है, ठीक है। तो ये जो आवेश है इसको कैपिटल क्यू मान लेते हैं हम लोग। इस क्यू को हम लोगों को कैलकुलेट करना है, तो हमारा जो सूत्र है वो क्या हो जाएगा, चलो इसको फिर से लिख लेते हैं, एक बटे चार pi epsilon naught capital Q बटे आर का वर्ग। अगर हम लोगों को क्यू निकालना है तो यहाँ पर ये सारी चीजें इधर पक्षांतर हो जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले एक काम करते हैं, यहाँ पर हम लोग विद्युत क्षेत्र का मान रख लेते हैं, एक दशमलव दो गुणा दस की घात तीन, एक दशमलव दो गुणा दस की घात तीन, ठीक है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट का मान दस नौ गुणा दस की घात नौ। भाई आप लोगों को साथ साथ मेरे से पहले कॉपी में करना है। त्रिज्या कितनी दी हुई है, बीस सेंटीमीटर दी हुई है, तो बीस सेंटीमीटर को अगर हम लोग मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा, बीस सेंटीमीटर को अगर हम लोग मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो शून्य दशमलव दो मीटर। चलो तो यहाँ पे रख लेते हैं हम लोग, इसको रखेंगे क्या, शून्य दशमलव दो का वर्ग। अब हम लोगों को यहाँ पर क्यों निकालना है, फाइंड आउट कर लो, सारी चीजें पक्षांतर कर लो, गुणा भाग करो, फाइनल आंसर मेरे को बताओ, फाइनल आंसर कितना आएगा, फाइनल आंसर कितना आएगा, ठीक है, फाइनल आंसर कितना आएगा, जल्दी फटाफट से। ऑप्शंस भी आप लोग देख सकते हो, आप लोगों के पास चार ऑप्शन है, ठीक है, तो ऑप्शंस आप लोग देख सकते हो। फाइनल आंसर कितना आएगा जल्दी से कैलकुलेट करके बताओ। चलो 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 भाई, तो भाई इसका फाइनल आंसर आएगा पांच दशमलव पांच दशमलव तीन गुणा दस की घात माइनस नौ कूलाम, ठीक है। अब ये मेरे को बताओ कि पांच दशमलव तीन गुणा दस की घात माइनस नौ, ठीक है, अब यहाँ पर कंफ्यूजन है, प्लस होगा कि माइनस। देखो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ था कि त्रिज्या रूप से अंदर की ओर है, त्रिज्या रूप से कहाँ है, अंदर की ओर है, अंदर की ओर है मतलब कि क्या होगा, ये जो गोला है, जिस गोले पर जो आवेश होगा कैसा आवेश होगा, ऋण आवेशित होगा। मतलब कि यहाँ पर जो थर्ड ऑप्शन आप लोगों का है, थर्ड ऑप्शन आप लोगों का क्या हो जाएगा, यहाँ पर थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मजेदार क्वेश्चन है, इंटरेस्टिंग है, अच्छे क्वेश्चन है, वेरी गुड, मजा आ गया, आ गया भाई मजा। प्रैक्टिस भी करना है खुद से, जितने क्वेश्चंस मैं करवा सकती हूँ वो करवाऊंगी क्लास में खुद से, बाकी क्वेश्चंस आप लोगों को प्रैक्टिस करना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, वह विद्युत क्षेत्र जो तीन दशमलव दो गुणा दस की घात माइनस सत्ताईस किलोग्राम द्रव्यमान के एक इलेक्ट्रॉन को संतुलन कर सके, ठीक है। विद्युत क्षेत्र हम लोगों को ज्ञात करना है, एक इलेक्ट्रॉन दिया हुआ है मतलब कि आवेश क्या हो जाएगा, माइनस एक दशमलव छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कूलाम, और द्रव्यमान आप लोगों को दिया हुआ है m बराबर तीन दशमलव दो गुणा दस की घात माइनस सत्ताईस के जी। जल्दी बताओ भाई कौन सा कॉन्सेप्ट लगेगा, चलो चलो ट्राई करो, सोचने वाला है यहाँ पर, थोड़ा सा सोचना पड़ेगा आप लोगों को, क्या होगा, बिल्कुल यहीं पे खड़ी हूं, जल्दी बताओ। वह विद्युत क्षेत्र ज्ञात करना है, ठीक है, जो कि इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान हम लोगों को दिया हुआ है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान हम लोगों को दिया हुआ है, ये द्रव्यमान किसका है, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है, ये एक इलेक्ट्रॉन का आवेश है, तो शायद हम लोगों को इसकी जरूरत ना पड़े, देखते हैं, पढ़ भी सकती है नहीं भी पढ़ सकती है, देखते हैं, हो सकता है कि हम लोगों को जरूरत पड़े। हम लोगों को विद्युत क्षेत्र ज्ञात करना है, ठीक है। अब देखो ये जो इलेक्ट्रॉन है वो कहाँ पर रखा हुआ है, ये इलेक्ट्रॉन जो है, मान लो कि ये इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, इमेजिन करोगे तो अच्छे से बनेगा भाई, अगर नीट की तैयारी कर रहे हो तो इतना आसान नहीं होगा। ये इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, इस इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान हम लोगों को दिया हुआ है तीन दशमलव दो गुणा दस की घात माइनस सत्ताईस के जी।
ठीक है, इसका आवेश हम लोगों को पता है एक दशमलव छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम ऋण आवेशित होगा, ये भी पता है। अब हम लोगों को विद्युत क्षेत्र निकालना है, तो विद्युत क्षेत्र के लिए सबसे बेसिक सूत्र आप लोग क्या पढ़े थे, सबसे पहला सूत्र क्या पढ़े थे, एफ बटे क्यू, एफ बटे क्यू, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहली बात तो ये क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन है आवेश की जगह में, तो ये क्या हो जाएगा, एफ बटे ई हो जाएगा। इतना तो सबको क्लियर हो गया होगा, क्यों भाई, इतना क्लियर हुआ कि नहीं, इतना तो क्लियर है ना, इतना तो क्लियर है। अब बल की जगह में कुछ ना कुछ लोचा है, ठीक है, तो हम लोगों को यहाँ पे त्वरण वगैरह तो कुछ दिया है नहीं, तो ये जो है आप लोगों का, ये आप लोगों के पृथ्वी में कहीं ना कहीं पर रखा होगा, ठीक है, पृथ्वी में कहीं ना कहीं पर रखा होगा। और आप लोगों को प्रश्न में क्या बोल रहा है, प्रश्न में ये बोल रहा है कि एक इलेक्ट्रॉन को संतुलन कर सके वह विद्युत क्षेत्र हम लोगों को निकालना है। तो संतुलन कर सके मतलब नॉर्मली यहाँ पर जो बल लगेगा संतुलन करने के लिए, संतुलन करने के लिए जो बल लगेगा यहाँ पर, वो बल क्या हो जाएगा आप लोगों का, एम जी, ठीक है, एम जी। ये कैसे हुआ, तो संतुलन कर सके तो संतुलन के लिए भार लगता है आप लोगों का, भार बराबर एम जी। ये भार जो है और कुछ नहीं है, बल का ही प्रकार है। ये सब आप लोगों ने गति के नियम वाले चैप्टर में पिछले साल पढ़ा होगा, और पिछले साल ग्यारहवीं में अगर आप लोगों ने ठीक से नहीं पढ़ा है तो पढ़ना शुरू कर दो, क्योंकि एग्जाम आप लोगों को तैयारी करना है, किसका, नीट का तैयारी करना है। और अगर नीट का तैयारी आप लोगों को करना है तो वहां पर आप लोगों को इन छोटी छोटी चीजों को ध्यान में रखना पड़ेगा, है ना। कॉन्सेप्ट, दो कॉन्सेप्ट, तीन कॉन्सेप्ट को मिला के आप लोगों को क्वेश्चन बनाने के लिए देगा। Easy question direct formula base तो सभी कर लोगे, पर ये क्वेश्चन कौन समझाएगा आपको, कॉन्सेप्ट कौन समझाएगा, तो क्लास में तो लाना पड़ेगा ना मुझे। हाँ ठीक, चलो तो अब इस मान को हम लोग इस बल के जगह में रखेंगे, चलो रख लो यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर एम जी बटे ई, ठीक है, द्रव्यमान दिया हुआ है तीन दशमलव दो गुणा, चलो दूसरे पेज में कर लेते हैं। यहाँ पर हम लोगों को फाइनली जो है सूत्र मिल गया है, यहाँ पर विद्युत क्षेत्र का सूत्र मिल गया है एम जी बटे ई, ठीक है, एम जी बटे ई हम लोगों को मिल गया है। अब हम लोगों को द्रव्यमान कितना दिया हुआ है, तीन दशमलव दो गुणा दस की घात माइनस सत्ताईस के जी, और गुरुत्वीय त्वरण का मान हम लोग रखते हैं अंदाजन में दस, और यहाँ पे हो जाएगा एक दशमलव छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम। हो गया, हो गया, चलो हो गया भाई, कैलकुलेशन कर लो, परिमाण आ जाएगा। जल्दी से बताओ कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। चार ऑप्शंस दिए हुए हैं ऑलरेडी, है ना, चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, A B C D, first second third fourth, कौन सा ऑप्शन? तो भाई इसका आंसर आप लोगों का आएगा उन्नीस दशमलव उन्नीस दशमलव छह गुणा दस की घात माइनस आठ न्यूटन पर कुलाम। तो भाई इससे आप लोगों का ऑप्शंस जो करेक्ट ऑप्शन जो करेक्ट होता है, यहाँ पर कौन सा ऑप्शन दिया हुआ है, उन्नीस दशमलव छह गुणा दस की घात माइनस आठ कूलाम। तो ये फर्स्ट ऑप्शन आप लोगों का क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलो फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब और क्वेश्चंस तो लेकर के आई हूँ, बट ये आप लोगों को एज अ होमवर्क आप लोगों को नोट कर लेना है, ठीक है। आप लोगों को सारे होमवर्क क्वेश्चंस ट्राई करने हैं और आप लोगों को सारे होमवर्क क्वेश्चंस के आंसर मेरे को नेक्स्ट क्लासेस में कमेंट करके बताना है। मैं देखूंगी कि कौन बच्चा सीरियसली होमवर्क करता है, ट्राई करता है, नहीं करता है। देखो कठिन कठिन क्वेश्चन तो मैंने क्लास में करवा दिया, आप लोगों को होमवर्क में मैंने बहुत सरल क्वेश्चन दिए हैं। चलो तो पहले तो हम लोग सारे कॉन्सेप्ट को मतलब थ्योरी फॉर्मेट में जो है हम लोग पहले सबको वन बाई वन समझ लेते हैं, देन हम लोग जो है डेरिवेशन पर जाएंगे, ठीक। तो यहां पर विद्युत द्विध्रुव, विद्युत द्विध्रुव मतलब कि दो ध्रुव, कितने ध्रुव, दो ध्रुव। तो इन दोनों ध्रुवों में हम लोग क्या लेंगे, एक ध्रुव लेंगे। ध्रुव का मतलब होता है किनारा, जैसे कि पृथ्वी का अर्थ का भी ध्रुव है ना, एक उत्तरी ध्रुव है, एक दक्षिणी ध्रुव है, आप लोगों ने पढ़ा होगा है ना, सोशल साइंस में, सामाजिक विज्ञान में आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो उसी तरीके से यहाँ पर भी दो ध्रुव है, दो ध्रुव है जिसमें से एक जो है वो क्या होगा, ऋण, इसका परिणाम परिमाण जो है क्यू होगा, एक आवेश, और एक होगा धन, इसका परिमाण भी क्या होगा, क्यू ही होगा, ठीक है। इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है वो क्या बनाता है, द्विध्रुव बनाता है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, विद्युत द्विध्रुव बोलते हैं। और देखो सीधी सी बात है, अगर यहाँ पर ये जो है मतलब कि एक धन आवेश है, एक ऋण आवेश है, तो जाहिर सी बात है कि इनके बीच में आकर्षण होगा और इनके बीच की दूरी बहुत ही कम हो जाएगी, न्यूनतम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि आप लोग याद करो, जब मैं आप लोगों को कूलाम का नियम दिखाई थी, कूलाम का नियम पढ़ाई थी, तो वहां पर मैंने आप लोगों को एक चित्र दिखाया था जिसमें एक चालक गोला दूसरे चालक गोले को आकर्षण बल के कारण एक अपनी तरफ खींच रहा है। खींचने की वजह से क्या हो जा रही थी, फाइनली उनकी दूरी बहुत ज्यादा कम हो जा रही थी और बिल्कुल एकदम पास पास वो लोग आकर के चिपक जा रहे थे, ठीक है। तो इसलिए ये जो दूरी होती है ये न्यूनतम दूरी होती है, ये कंपलसरी है न्यूनतम दूरी होना, ठीक है। तो विद्युत द्विध्रुव किसको बोलेंगे, जब दो विपरीत आवेश समान परिमाण के विपरीत आवेश एक दूसरे से न्यूनतम दूरी पर हो। क्या बोला मैंने, दो दो समान परिमाण के विपरीत आवेश जब एक दूसरे से न्यूनतम दूरी पर हो तो ये जो कॉम्बिनेशन होता है तो ये क्या कहलाता है, विद्युत द्विध्रुव कहलाता है, ठीक है। अब ये विद्युत द्विध्रुव कहला गया, ठीक है, ये तो द्विध्रुव हो गया, इस तरीके से आप लोगों ने देख लिया। पर इसमें यहां पर देखना ये है कि इस इन दोनों के न्यूनतम दूरी के जो बीच है इसको हम लोग केंद्र बिंदु मानते हैं। केंद्र को हम लोग ओ से प्रदर्शित करते हैं, केंद्र को हम लोग क्या करते हैं, ओ से प्रदर्शित करते हैं। ये आगे आप लोगों को काम आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर केंद्र से प्रत्येक आवेश की दूरी ये क्या हो जाएगी, ए हो जाएगी, और यहां पर भी ये वाली दूरी क्या हो जाएगी, ए हो जाएगी, ठीक है। ये तो हो गया द्विध्रुव तो मैंने बता दिया, इनकी दूरी भी बहुत अल्प है, ठीक है, बहुत ही कम दूरी पे है, और इनके आवेश का जो परिमाण है वो आवेश का परिमाण क्या है, बराबर है। तो ये कहलाया आपका द्विध्रुव। अब द्विध्रुव आघूर्ण किसको कहते हैं, तो आघूर्ण का मतलब क्या होता है, आघूर्ण का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो यहां पर मतलब एक हम लोग आघूर्ण जो है एक प्रकार की भौतिक राशि है, ठीक है, एक प्रकार की भौतिक राशि है। इसको हम लोग जो प्रदर्शित करते हैं स्मॉल पी अक्षर से प्रदर्शित करते हैं।
सदिश राशि है, सदिश राशि है, इसलिए इसको हम लोग क्या करते हैं, इस तरीके से ऊपर में एरो लगा के प्रदर्शित करते हैं। विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण है। अब विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहते किसको है ये मैं आप लोगों को समझा देती हूँ। तो विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहते, मतलब कि विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण जो है ये कहलाता है, मतलब द्विध्रुव आघूर्ण आपके इन द्विध्रुवों के कारण जो है उत्पन्न होता है, द्विध्रुवों के कारण उत्पन्न होता है, ठीक है। तो ये किसी एक आवेश का अगर हम लोग परिमाण ले लिए, ठीक है, क्या कर लिए, एक किसी एक आवेश का अगर हम लोग परिमाण ले लिए और उसके बीच की जो दूरी है, ठीक है, जो उसके बीच की जो दूरी है, है ना, ये जो टू ए, ठीक है, ये हमारा यहाँ पर क्या कहलाएगा, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण है, जिसको हम लोग क्या करते हैं, पी अक्षर से प्रदर्शित करते हैं, और सदिश राशि है इसलिए इसके ऊपर में सदिश लगाते हैं। यहाँ पर ये जो इनके बीच की दूरी है, इनकी, इनके बीच की दूरी का जो विस्थापन है, ये यहाँ पर सदिश राशि होगा, ठीक है, क्योंकि आवेश तो अदिश राशि है, पर इन दो, दोनों में से कोई एक सदिश राशि होना चाहिए, तभी तो हम लोगों को यहाँ पर विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण सदिश राशि के रूप में प्राप्त होगा, है ना। तो यहाँ पर इस तरीके से हम लोगों को विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण मिलता है। कैसे मिलता है, इन इन दो मतलब इन विद्युत द्विध्रुवों के आ, इन विद्युत द्विध्रुवों के किसी एक आवेश का परिमाण और इन दोनों द्विध्रुवों के बीच की जो न्यूनतम दूरी है, इनका जो गुणनफल होता है वो आप लोगों का क्या कहलाता है, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहलाता है, ठीक है। तो ये द्विध्रुव आघूर्ण हो गया। अब जाहिर सी बात है कि इन दोनों ध्रुवों के कारण, मतलब एक ध्रुव है धनात्मक, एक ऋणात्मक है, कॉर्नर को कहते हैं हम लोग ध्रुव, है ना, कॉर्नर को कहते हैं हम लोग ध्रुव। तो यहाँ पर इस द्विध्रुव आघूर्ण की जो दिशा होती है, ये आप लोग लिख सकते हो कि जो द्विध्रुव आघूर्ण की दिशा है वो होती है ऋण से धन की तरफ। किधर होती है, ऋण से धन की तरफ। तो अभी तक आप लोग जितनी भी चीजें देखे हो उन सब की दिशा आप लोगों ने हमेशा धन से ऋण की तरफ देखा था। किधर देखा था, धन से ऋण की तरफ देखा था, परंतु यहाँ पर क्या होगा, ऋण से धन की तरफ होगा। मतलब कि ये आपके जो विद्युत क्षेत्र की जो दिशा होगी, विद्युत क्षेत्र की दिशा ये है, विद्युत क्षेत्र की दिशा किधर होगी, धन से ऋण की तरफ होगी, ठीक है, धन से ऋण की तरफ होगी। नॉर्मल अगर कोई द्विध्रुव इस तरीके से रखा हुआ है तो यहाँ पर द्विध्रुव आघूर्ण जो है विद्युत क्षेत्र की दिशा के कैसा हो गया, विपरीत हो गया, है ना, विपरीत हो गया। तो ये छोटी छोटी बातें हैं, लिख सकते हैं, जस्ट इंट्रोडक्शन है, ठीक है। अब होगा क्या, ये दोनों समान परिमाण के जो विपरीत आवेश है ये अपना एक प्रभाव क्षेत्र क्रिएट करेंगे, ठीक है। यहाँ पर एक बार द्विध्रुव हम फिर से बना लेते हैं, द्विध्रुव हम फिर से बना लेते हैं। ये आप लोगों का क्या है, ये माइनस और ये प्लस, दोनों का परिमाण क्या है, समान है। समान परिमाण के जो विपरीत आवेश है ये क्या करेंगे, बहुत ही न्यूनतम दूरी पर है। देखो है तो इसकी दूरी एकदम न्यूनतम, रियल में एकदम चिपका हुआ ही रहता है, ये देखो इतनी दूरी रहती है, परंतु आप लोगों को समझाने के लिए हमको इसको थोड़ा डिस्टेंस में क्रिएट करके बना के दिखाना पड़ता है, ताकि इनके बीच का जो कैलकुलेशन और जो कॉन्सेप्ट की अंडरस्टैंडिंग है वो आपको हम समझा सके। नहीं तो जाहिर सी बात है विपरीत आवेश है वो क्या होगा, रियल लाइफ में तो एकदम एक दूसरे से चिपक ही जाएगा, है ना, क्योंकि आकर्षण रहेगा, ठीक। तो समझना है यहाँ पर और रियल लाइफ में उसको इमेजिन भी करना है, इस चीज को सोचना है कि मैम विपरीत आवेश है तो न्यूनतम दूरी तो इतनी भी नहीं हो सकती जितनी यहाँ पर चित्र में दी हुई है। न्यूनतम दूरी मतलब एकदम वो एक दूसरे से चिपक जाएंगे और दोनों के केंद्र बिंदु से जो दूरी होगी वो एकदम छोटी सी दूरी होगी, ठीक है, छोटी सी दूरी होगी जिसको हम लोग टू ए से प्रदर्शित करते हैं।
अब यहाँ पर हम लोग ये देख ये रहे हैं कि क्या देख रहे हैं हम लोग कि दो समान परिमाण के विपरीत आवेश है, तो इनका क्या उत्पन्न होगा, प्रभाव क्षेत्र उत्पन्न होगा। क्या उत्पन्न होगा, प्रभाव क्षेत्र उत्पन्न होगा। ये जो प्रभाव क्षेत्र है इनका, जहां पर ये बल का अनुभव कर पाएगा, वही क्या कहलाएगा इसका, इन द्विध्रुव आघूर्ण का विद्युत क्षेत्र कहलाएगा। तो जाहिर सी बात है भाई, इनका भी विद्युत क्षेत्र होगा। लगभग मान लो कि इस एरिया तक के क्या है, इनका प्रभाव क्षेत्र है, जहां पर अगर हम लोग क्या करते हैं, किसी आवेश को लेकर के आते हैं तो वो क्या करेगा, बल का अनुभव करेगा। तो ये जो क्षेत्र है वो क्या कहलाएगा, इस द्विध्रुव आघूर्ण का विद्युत क्षेत्र कहलाएगा। अब इस द्विध्रुव आघूर्ण के विद्युत क्षेत्र में हम लोग अलग-अलग स्थिति में, अलग-अलग स्थिति में किसी बिंदु आवेश को पास में लेकर के आते हैं, ठीक है, किसी बिंदु आवेश को पास में लेकर के आते हैं और इनका कैलकुलेशन हम लोग करते हैं। जैसे कि यहां पर मैंने एम बिंदु लिया, मान लो कि यहां पर मैंने एम डैश बिंदु लिया, ठीक है, तो मान लो कि इनके प्रभाव क्षेत्र में मैं किसी और बिंदु आवेश को यहां पर एम बिंदु पर लेकर के आई, किसी बिंदु आवेश को मैं यहां पर एम बिंदु पर लेकर के आई, ठीक है, तो यहां पर इस बिंदु पर ये, ये जो बिंदु है वो कहां पर है, देखो इस तरीके से, इस तरीके से इस विद्युत द्विध्रुव के अक्ष पर है, इस विद्युत ध्रुव के द्विध्रुव के अक्ष पर है। अक्ष किसको बोलते हैं हम लोग, एक्स और वाई अक्ष, आप लोग पढ़े ही होंगे गणित में, है कि नहीं, बायो वाले बच्चे भी पढ़े होंगे दसवीं तक, एक्स और वाई अक्ष, ठीक है। तो जब एक्स अक्ष पर, एक्स अक्ष पर जब रहता है तो उसको अक्षीय स्थिति बोलते हैं, और इस एक्स अक्ष पर इसके, इसके इस एक्स अक्ष पर अगर कोई बिंदु आवेश को हम लोग यहां पर लेकर के आते हैं और इसके लिए फिर उस बिंदु आवेश पर कितना प्रभाव क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है, मतलब उस बिंदु पर मतलब विद्युत क्षेत्र कितना उत्पन्न होता है, इस द्विध्रुव आघूर्ण के कारण कितना उत्पन्न होता है, इसका जब हम लोग कैलकुलेशन करते हैं तो उसको हम लोग अक्षीय स्थिति पर विद्युत द्विध्रुव के कारण विद्युत क्षेत्र कहते हैं, ठीक है। अब इसी प्रकार से मान लो इसके केंद्र बिंदु से नब्बे अंश के कोण पर इस तरीके से, मतलब कि वाई अक्ष पर, अगर वाई अक्ष पर कोई बिंदु आवेश यहां पर एम डैश बिंदु, एम डैश बिंदु पर मैं कोई बिंदु आवेश लेकर के आती हूं इन दोनों द्विध्रुवों के प्रभाव क्षेत्र में, ठीक है, तो इसको हम लोग नाम देते हैं निरक्षीय स्थिति। क्या बोलते हैं, निरक्षीय स्थिति कहते हैं। तो इस तरह की जब स्थिति होती है तब हम लोग जब इस, इस बिंदु पर इस द्विध्रुव के कारण जो विद्युत क्षेत्र कैलकुलेशन करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं निरक्षीय स्थिति पर विद्युत क्षेत्र, इस विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण के कारण निरक्षीय स्थिति पर विद्युत क्षेत्र। तो ओवरऑल मैंने आप लोगों को बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट समझा दिया है, ठीक है, एक एक करके वन बाय वन, और हम लोग इसके डिटेल में समझेंगे और डिटेल में समझेंगे वन बाय वन करके, ठीक है। अच्छा, एक चीज यहां पर और बताना, ऐड करना चाहूंगी, एक चीज क्या ऐड करना चाहूंगी कि आप लोग यहां पर देख सकते हो ये क्या है माइनस क्यू और ये क्या है प्लस क्यू, ठीक है। अगर मैं यहां पर कुल आवेश देखूं, कुल आवेश देखूं तो ये क्या हो जाएगा माइनस क्यू और प्लस क्यू बराबर क्या हो जाएगा जीरो। तो यहां पर कुल आवेश जो है वो शून्य हो जा रहा है, क्योंकि समान परिमाण के विपरीत आवेश है। अगर परिमाण समान नहीं होता तो यहाँ पर नेट आवेश जो है वो जीरो नहीं होता, परंतु यहाँ पर समान परिमाण के विपरीत आवेश है, इसीलिए यहाँ पर नेट आवेश जो है वो जीरो होता है। परंतु नेट आवेश जीरो होने के बावजूद यहाँ पर विद्युत क्षेत्र जो है वो क्या रहेगा, उपस्थित रहेगा। क्यों उपस्थित रहेगा? क्योंकि भाई मतलब कि भले परिमाण में विद्युत आवेश जो है उनका परिमाण जो है वो तो क्या हो जा रहा है, शून्य हो जा रहा है, परंतु इनका प्रभाव क्षेत्र तो रहेगा, प्रभाव क्षेत्र तो रहेगा। अब आप लोग समझ, आप लोग मतलब कि आप लोगों ने देखा था, कहां पर देखा था, जब आप लोगों ने इसके पहले वाले लेक्चर्स देखे थे तो वहां पर आप लोगों ने देखा था इस तरीके से हम लोग धनात्मक और ऋणात्मक आवेश के कारण जब विद्युत क्षेत्र बनाते हैं तो धन से निकल करके ऋण की तरफ जाती है, ठीक है, और धन में धन से निकलकर धन से निकल कर क्या जाती है, ऋण की तरफ जाती है, और धनात्मक आवेश से जो विद्युत बल रेखाएं या विद्युत क्षेत्र रेखाएं हैं वो बाहर की ओर निकलती है, है कि नहीं। और ऋणात्मक आवेश में क्या होती है, ऋणात्मक आवेश में अंदर की तरफ आती है। इस तरीके से अगर मैं बल रेखाएं बनाऊं तो ये हम लोग ऑलरेडी पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो ये जो बल रेखाएं हैं, है ना, विद्युत क्षेत्र रेखाएं हैं, यही क्या उत्पन्न करती है, इनका प्रभाव क्षेत्र उत्पन्न करती है। पास में रहेगी तो प्रभाव क्षेत्र स्ट्रांग रहेगा और दूर जाएंगी तो इसका प्रभाव क्षेत्र जो है, विद्युत क्षेत्र का मान जो है वो कम होते जाएगा, है ना, उसकी ताकत कम होते जाएगी तो विद्युत क्षेत्र भी कम होता जाएगा, ठीक है। तो ये पूरा हम लोग बेसिक थ्योरी पढ़ चुके हैं। जो जो आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं इन्हीं तीन चीजों को हम लोग बहुत डिटेल में वन बाय वन करके देखेंगे। तो भाई सबसे पहले एक बार फिर से हम बात कर लेते हैं विद्युत द्विध्रुव और द्विध्रुव आघूर्ण के बारे में, ठीक है। तो इसकी परिभाषा भी आप लोग फटाफट से नोट कर लेना, I think मैं लिखा हुआ लेकर के आई हूँ, बिल्कुल लेकर आई हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर द्विध्रुव मैंने अभी अभी समझाया है, एक बार फिर से रिवाइज कर रही हूँ क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये जगह जगह आप लोगों को काम आने वाली है, ठीक है। दो समान परिमाण के, है ना, विपरीत आवेश, समान परिमाण के विपरीत आवेश, है ना, एक दूसरे से क्या न्यूनतम दूरी या फिर बहुत ही अल्प दूरी पर अगर रखे हो, न्यूनतम दूरी, है ना, ये न्यूनतम दूरी को हम लोग क्या लेते हैं, टू ए लेते हैं, ठीक है। केंद्र से, केंद्र, ये केंद्र बिंदु है तो इस केंद्र से इस धन आवेश की दूरी ए और इस केंद्र से इस ऋण आवेश की दूरी जो है ए होगी, ठीक है। तो न्यूनतम दूरी पर, फिर से मैं बोल रही हूं, दो समान परिमाण के विपरीत आवेश जब न्यूनतम दूरी पर रखे हो, ठीक है, तो ये क्या कहलाते हैं, विद्युत द्विध्रुव का निर्माण करते हैं, विद्युत द्विध्रुव कहलाते हैं, ठीक है। अब ये द्विध्रुव आघूर्ण उत्पन्न करते हैं, तो द्विध्रुव आघूर्ण उत्पन्न कैसे होता है भाई, मतलब कि इन दो ध्रुवों के कारण, दो विपरीत ध्रुवों के कारण द्विध्रुव आघूर्ण उत्पन्न होता है। तो द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है कि अगर हम इन आवेश का एक परिमाण और इनके दोनों के बीच की जो दूरी है इसका अगर हम लोग गुणा कर दे तो यहाँ पर हमें द्विध्रुव आघूर्ण का परिमाण प्राप्त होगा, ठीक है। अब ये जो है सदिश राशि होती है, कैसी राशि होती है ये, सदिश राशि होती है। तो सदिश राशि के रूप में कैसे पता चलती है ये, जब हम लोग दूरी की दिशा यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पे अगर सदिश राशि है तो इस तरीके से हम लोग इसको सदिश रूप में व्यक्त कर लेते हैं। और क्यू जो है आवेश जो है वो अदिश राशि हो गई और यहाँ पर जो दूरी होगी वो क्या होगी, दूरी की जो है दिशा होगी, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है आप लोगों का विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण जो है वो सदिश राशि हो जाती है। और यहाँ पर इस विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण के लिए इसकी जो दिशा होती है वो क्या होती है, ऋण से धन की तरफ। किधर होती है, ऋण से धन की तरफ। जबकि इसके लिए जो विद्युत क्षेत्र की जो दिशा होती है, मान लीजिए द्विध्रुव आघूर्ण के बीच में इसके लिए जो विद्युत क्षेत्र की दिशा होती है वो धन से ऋण की तरफ होती है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि विद्युत क्षेत्र के विपरीत दिशा में होता है विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का दिशा, ठीक है। तो ये आप लोग बिल्कुल समझ गए, बस इतना ही है। इसका जल्दी से डेफिनेशन नोट कर लो फटाफट से, जो मैंने समझाया वही बोल रहा है। दो आवेश जिनके बीच की दूरी बहुत अल्प है, दोनों आवेश विपरीत प्रकार के तथा बराबर परिमाण में है, तो इस व्यवस्था को या फिर इस सिस्टम को हम लोग क्या कहते हैं, द्विध्रुव कहते हैं। फटाफट से नोट कर लो। द्विध्रुव आघूर्ण किसी एक आवेश, किसी एक आवेश, ठीक है, किसी एक आवेश मतलब कि क्यू तथा दोनों आवेशों के मध्य की अल्प दूरी के गुणनफल को, गुणनफल को हम लोग क्या कहते हैं, Q इंटू टू ए को हम लोग क्या कहते हैं, द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं। यह एक प्रकार की क्या होती है, सदिश राशि होती है। इसकी दिशा जो होती है ऋण आवेश से लेकर के धन आवेश की तरफ होती है, इसीलिए यह एक सदिश राशि होती है और इसको हम लोग क्या करते हैं, इस तरीके से पी से दर्शाते हैं। वेरी गुड, चलो लिख लिए बेटा, फटाफट से लिख लिए, लिख लिए कि नहीं, जल्दी से मेरे को बताओ। ओके वेरी गुड, चलो आगे बढ़ते हैं। अब विद्युत द्विध्रुव के कारण विद्युत क्षेत्र, ये भी मैं आप लोगों को समझा चुकी हूँ। विद्युत द्विध्रुव के कारण उत्पन्न विद्युत क्षेत्र है ना, मतलब ये जो द्विध्रुव है इसका जो प्रभाव क्षेत्र है यही क्या कहलाएगा, विद्युत क्षेत्र, द्विध्रुव का क्षेत्र कहलाएगा, द्विध्रुव का क्षेत्र कहलाएगा। किसी विद्युत द्विध्रुव का कुल आवेश, कुल आवेश शून्य होता है, तो ये भी मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता दिया है कि नेट आवेश शून्य क्यों होता है, माइनस क्यू से माइनस क्यू प्लस क्यू बराबर जीरो, शून्य रहा, इसलिए क्या हो जाता है, शून्य हो रहता है। तब भी से यहाँ पर विद्युत द्विध्रुव के, के लिए जो है आ, जो है आप लोगों का विद्युत क्षेत्र जो है उपस्थित होगा, है ना, ठीक है, विद्युत क्षेत्र जो है उपस्थित होगा। अब शून्य क्यों होता है, क्योंकि विद्युत द्विध्रुव जो रहता है वह धन आवेश और ऋण आवेश से मिलकर बनता है, ठीक है, विपरीत आवेश से मिलकर के बनता है, इसीलिए क्या होता है, इसका परिमाण जो है, ये इसका परिमाण नेट आवेश जो है वो शून्य हो जाता है। लेकिन विद्युत द्विध्रुव का विद्युत क्षेत्र शून्य नहीं होता, ठीक, तो बिल्कुल इसको समझा चुकी हूं। और विद्युत क्षेत्र की दिशा भी आप लोगों को यहाँ पर बताई है कि इधर धन से ऋण की तरफ होती है विद्युत क्षेत्र की दिशा। सामान्यतः विद्युत क्षेत्र की दो स्थितियां हैं, तो भाई दोनों स्थितियों के लिए मैंने आप लोगों को बता दिया है, ऑलरेडी समझा दिया है, अक्षीय स्थिति और निरक्षीय स्थिति, बिल्कुल आप लोग नोट कर सकते हो। अगर एक्स अक्ष के एक्स अक्ष के किसी बिंदु पर अगर मान लो कि कोई बिंदु आवेश को हम लोग लेकर के आते हैं और इस द्विध्रुव के कारण उस बिंदु पर हम लोग अगर विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करते हैं तो उसको अक्षीय स्थिति बोलते हैं। और अगर वाई अक्ष के किसी बिंदु पर हम लोग अगर लेकर के आते हैं इस आ, इस विद्युत द्विध्रुव के केंद्र से वाई अक्ष पर, ठीक है, तो वहां पर हम लोग क्या कहते हैं, उसको निरक्षीय स्थिति कहते हैं। वन बाय वन हम लोग दोनों के डेरिवेशंस करेंगे। तो गाइस डेरिवेशन स्टार्ट करने से पहले थोड़ी बहुत बातें आप लोगों से मैं कर लेती हूँ। ये डेरिवेशन बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों का, ठीक है, आप लोगों को डेरिवेशन भी बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करना है और इसके रिलेटेड न्यूमेरिकल्स भी आप लोगों को प्रैक्टिस करना है, ठीक है। तो बिल्कुल डेरिवेशन को तो आप लोग जितनी बार क्लास देखो उतनी बार लिखना चाहिए आप लोगों को, लिख लिख के अभ्यास करने से ही आप लोगों की मतलब की क्लैरिटी जो है बढ़ेगी और प्रैक्टिस होगी आप लोगों को।
और बिल्कुल साफ सुथरा लिखना है, ऐसा नहीं कि रफ कॉपी में लिख रहे हैं या प्रैक्टिस शीट में लिख रहे हैं तो कैसे भी करके लिख रहे हैं, तो बिल्कुल ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। सभी को समझ में आ रहा है, ऐसा नहीं करना है बिल्कुल, मतलब कि साफ सुथरा एकदम नीट एंड क्लीन डायग्राम बनाना है। सबसे पहले डायग्राम बनाने के बाद इसकी थ्योरी को एक्सप्लेन करना है, थ्योरी को एक्सप्लेन करने के बाद फिर सूत्र से स्टार्ट करना है, सारे सूत्र और समीकरण लिखते जाना है, डेरिवेशन को आगे one by one step by step solve करते जाना है। अगर आपके पास पर्याप्त समय है तो स्टेप्स को अच्छे से मतलब बढ़ा करके Board Exam में, मतलब बढ़ाकर इन द सेंस कि हर स्टेप को एकदम क्लियर आप लोग लिख सकते हो, ठीक है। और अगर टाइम कम है तो फिर मतलब डेरिवेशन पूरा हो तो टाइम को ध्यान में रखते हुए मैनेज करके लिखना। अगर आप लोगों का कोई कंपटीशन एग्जाम है तो भाई वहां तो मतलब कि इसके फॉर्मूला आप लोगों को बहुत ज्यादा काम आने वाले हैं, फॉर्मूला बेस्ड भी क्वेश्चन आते हैं, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन भी आ सकते हैं, तो पर वहां पे हम लोग देखेंगे जब क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे तो, ठीक है। तो देखो अब द्विध्रुव तो आप लोगों को पता है, द्विध्रुव की अक्षीय स्थिति भी आप लोगों को पता है। द्विध्रुव की अक्षीय स्थिति कब होगी, देखो दो अक्ष होते हैं, एक होता है एक्स अक्ष और एक होता है क्या वाई अक्ष। ये आपका वाई अक्ष है और ये आपका क्या है एक्स अक्ष है, वाई अक्ष है और ये क्या है एक्स अक्ष है। तो इस एक्स अक्ष के किसी भी बिंदु पर अगर हम लोगों के पास कोई बिंदु आवेश है और उसको हम लोग मान लो कि किसी बिंदु पर रखते हैं, जैसे कि मान लो यहाँ पर एम बिंदु पर हम लोगों ने क्या रखा है, कोई आवेश रखा है, तो इस पर इस द्विध्रुव के कारण जो प्रभाव क्षेत्र या फिर द्विध्रुव के कारण द्विध्रुव क्षेत्र जो उत्पन्न होगा उस क्षेत्र को हम लोगों को कैलकुलेट करना है, है ना। वो क्षेत्र क्या होगा, ई होगा, विद्युत क्षेत्र। इस विद्युत क्षेत्र को हम लोग कैलकुलेट करेंगे। इस अक्षीय स्थिति को हम लोग अंग्रेजी में एक्सियल कहते हैं, इसलिए हम लोग इसका जो विद्युत क्षेत्र है उसको ई ए से भी प्रदर्शित करते हैं। आप लोगों को अलग अलग बुक में अलग अलग नोटेशन देखने के लिए मिलेगा। चलो आओ स्टार्ट करते हैं हम लोग अक्षीय स्थिति के लिए derivation one by one step by step समझ लेंगे। ये एक्स और वाई अक्ष मैंने समझाने के लिए बनाया था, बिल्कुल इसको मैं हटा रही हूँ हटा रही हूँ, आप लोग आ, समझने के लिए जो है बिल्कुल नोट कर सकते हो, अपनी कॉपी में नोट कर सकते हो, ठीक है। चल ओके स्टार्ट करें, रेडी हो सभी डेरिवेशंस के लिए, रेडी हो सब कोई? बिल्कुल एकदम क्विकली हम यहाँ पर क्लास में स्टार्ट करेंगे डेरिवेशंस, ठीक है। तो कहां से स्टार्ट करें भाई, देखते हैं कहां से स्टार्ट करते हैं। तो भाई सबसे पहले द्विध्रुव है, ठीक है, माना कि हमारे पास एक द्विध्रुव है, समान परिमाण के विपरीत आवेश, लिख देना जब थ्योरी लिखना स्टार्ट करोगे, जिनके बीच की न्यूनतम दूरी टू ए है, ठीक है। इसके बीच में हम लोग क्या लेते हैं, यहाँ पर बीच में एक केंद्र बिंदु लेंगे, इसको मिलाने वाली रेखा के बीच में एक केंद्र बिंदु लेंगे, तो यहाँ से केंद्र से जो धनात्मक आवेश है उसकी दूरी भी ए हो जाएगी, और इस केंद्र से ऋण आवेश की दूरी भी क्या हो जाएगी, ये क्या है केंद्र, ऋण आवेश की दूरी भी क्या हो जाएगी, ए हो जाएगी, ठीक है। इनके बीच की दूरी क्या थी हमारे पास, टू ए थी। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर अक्ष की स्थिति में, एक्स अक्ष की स्थिति में हम लोग क्या करेंगे, इस द्विध्रुव से कुछ दूर पर, इस द्विध्रुव से कुछ दूर पर एम बिंदु पर, कहां पर, एम बिंदु पर एक बिंदु आवेश को हम लोग लेकर के आएंगे, ठीक है, जो क्या रहेगी, इस द्विध्रुव के केंद्र से, इस द्विध्रुव के केंद्र से यहां पर आर दूरी पर रहेगी, क्या रहेगी? द्विध्रुव के केंद्र से आर दूरी पर रहेगी। बिल्कुल मैं दूसरे कलर से बना देती हूँ ताकि आप लोगों को एकदम क्लियर क्लियर दिखना चाहिए। इस द्विध्रुव के केंद्र से आर दूरी पर, ठीक है, ये दूरी आप लोग आर ले लो, अलग अलग बुक में अलग अलग दिया होगा, कहीं पर एक्स दिया होगा और ए जो है कहीं पर एल दिया होगा, तो इन सब चीजों में कंफ्यूज नहीं होना है। मैं जनरली are और ए लेकर ही कंसिडर करती हूँ हमेशा, ताकि कंफ्यूजन ना हो, है ना, कंफ्यूजन ना हो, ठीक। अब ये हो गया। अब होगा क्या यहाँ पर, अब होगा क्या कि ये जो एम बिंदु पर जो बिंदु आवेश है उसकी इस धनात्मक आवेश से दूरी अलग होगी और इस ऋणात्मक आवेश से दूरी अलग होगी। आर दूरी जो हम लोगों ने लिया है वो इस द्विध्रुव के केंद्र बिंदु से लिया है, ठीक है। तो अब हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर और दूरी भी देख लेते हैं यहाँ पर, जैसे कि जैसे कि ये इस धन आवेश से इस एम बिंदु की जो दूरी होगी, इस एम बिंदु की जो दूरी होगी वो ये वाली जो आर दूरी है, है ना, ये वाली जो आपकी पिंक कलर से खींची हुई आर दूरी है, तो यहाँ पे अगर मैं आर माइनस ए करूंगी तो क्या मेरे को धनात्मक आवेश से एम बिंदु तक की दूरी मिल जाएगी, आर माइनस ए मिलेगी कि नहीं? समझ में आया कि नहीं? तो समझ में आना चाहिए कि आर माइनस ए क्यों लिख रही हूं, कंफ्यूज नहीं होना है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, इसीलिए अलग से डायग्राम ड्रॉ करके मैंने आप लोगों को बता दिया है, ठीक है। तो यहां पर जो कुल दूरी है वो क्या है, आर है, ठीक है। तो अगर मान लो कि ये दूरी मुझे निकालनी है तो क्या करूंगी मैं, इस दूरी को इस दूरी से माइनस करूंगी, तो यहां पर क्या आ जाएगा, आर माइनस ए आ जाएगा। क्लियर है सभी को, आर माइनस ए कैसे आया, ठीक है। अब नीचे वाले हिस्से में हम लोग देख लेते हैं कि यहां वाली दूरी का कैसे आएगी, ये वाली माइनस आवेश जो इस एम बिंदु पर जो हम लोग बिंदु आवेश लेकर के आए हैं एक्स अक्ष पर, अक्षीय स्थिति पर, ठीक है, अक्षीय स्थिति पर जो लेकर के आए हैं ये, ये वाली दूरी क्या होगी, ये वाली दूरी क्या होगी, आर प्लस ए होगी, आर प्लस ए होगी, क्योंकि केंद्र तक की दूरी तो कितनी है, आर है। अब ये वाली दूरी हमारे पास क्या दी हुई है, ए दी हुई है, तो क्या हो गया, जो माइनस आवेश से दूरी आर प्लस ए, ठीक है, ये हो गया, क्लियर हो गया। अब हम लोग वन बाई वन लिख लेते हैं, क्या लिख लेते हैं, सबसे पहले तो, सबसे पहले तो हमारे पास धन आवेश और ऋण आवेश, ठीक है, मतलब यहां पर इस एम बिंदु पर जो बिंदु आवेश है, इन इस एम बिंदु पर बिंदु आवेश पर जो प्रभाव पड़ेगा, द्विध्रुव के कारण जो प्रभाव पड़ेगा, तो उसमें से एक धनात्मक आवेश के कारण यहां पर विद्युत क्षेत्र क्रिएट होगा, एक जो है ऋणात्मक आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र क्रिएट होगा, ठीक है, मतलब कि उत्पन्न होगा, कहने का मतलब है उत्पन्न होगा। तो यहां पर आप लोग देख पा रहे हो ये जो ई प्लस लिखा हुआ है, ठीक है, ई प्लस जो लिखा हुआ है इसको हम लोग मान लेते हैं ई वन। ई वन मतलब कि ये धनात्मक आवेश के कारण इस एम बिंदु पर विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हुआ है, और इसकी दिशा इधर ही क्यों है, कौन बताएगा कारण कि इसकी दिशा राइट साइड में क्यों है? सवाल है मेरा आप लोगों से कि इस धनात्मक आवेश के कारण उस एम बिंदु पर उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की दिशा राइट साइड में क्यों है? कमेंट्स में लिख करके बताओ।
क्लास कर रहे हो ना, देख रहे हो ना क्लासेस ध्यान से, अगर क्लासेस ध्यान से देख रहे हो तो आंसर दो, जल्दी से बताओ क्यों है भाई, राइट साइड में क्यों है। तो यहाँ पर भी आप लोगों का बेसिक कॉन्सेप्ट वही आएगा कि धनात्मक आवेश से जो विद्युत बल रेखाएं हैं वो क्या होती है, बाहर की ओर निकलती है, इसलिए वहां पर इसके कारण, इसके कारण जो विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हुआ, जिसको हम लोग ई धनात्मक करके लिखे हैं या फिर ई वन करके लिखे हैं, उसकी दिशा किधर बनाई मैंने, राइट साइड में बनाई। किधर बनाई मैंने, राइट साइड में बनाई। ठीक इसी प्रकार, ठीक इसी प्रकार इस जो ऋणात्मक, ये जो ऋणात्मक आवेश है, तो इस ऋणात्मक आवेश के कारण क्या होता है, विद्युत बल रेखाएं अंदर की ओर जाती है, अंदर की ओर जाती है। ठीक, तो यहां पर इस ऋण आवेश के प्रभाव के कारण इस बिंदु आवेश पर उत्पन्न जो विद्युत क्षेत्र है, इस बिंदु पर जो उत्पन्न विद्युत क्षेत्र है, इस तरीके से लेफ्ट डायरेक्शन में बना, इसको हम लोग E2 भी मान सकते हैं, E1 और E2 मान के लिखते हैं। यहाँ पर ऋण चिन्ह इसलिए दिखा है क्योंकि ये वाला विद्युत क्षेत्र प्रदर्शित करता है कि ऋणात्मक आवेश के कारण जो विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हुआ है वो, ठीक है। तो ऋणात्मक आवेश के कारण उत्पन्न हुआ है मतलब कि इस तरीके से देखो होता है कि नहीं होता है, तो इस तरीके से होता है, इसलिए जो है यहाँ पर मैंने बनाकर बता दिया है। बेसिक कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, हर चीज का रीजन आपको पता होना चाहिए, कहां से आ रहा है, कैसे आ रहा है, क्यों आ रहा है, तो सारी चीजें मैंने आप लोगों को डायग्राम में क्लियर कर दी है। ठीक है, अब हम लोगों को ये जो निकालना है, ठीक है, अगर हम लोगों को मान लो कि उस एम बिंदु पर निकालना है हम लोगों को विद्युत क्षेत्र, मतलब दोनों द्विध्रुवों के कारण विद्युत क्षेत्र, तो करना क्या पड़ेगा हम लोगों को, इस धनात्मक आवेश के कारण जो विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है और जो ऋणात्मक आवेश के कारण जो विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है, इसका परिणामी निकालना पड़ेगा। कैसे निकालना पड़ेगा, ये जो है हम लोगों को E1 and E2 का परिणामी। अब परिणामी कैसे निकालते हैं, तो भाई सदिश योग करते हैं, सदिश योग करते हैं। आवेशों के अध्यारोपण का सिद्धांत भी हम लोगों ने पढ़ा है। तो यहाँ पर सदिश योग अगर करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये सदिश रूप में अगर योग करेंगे तो ये इस तरीके से जुड़ जाएगा दोनों E1 और E2, ठीक है। पर हम लोगों को जो है एक्चुअल में जो विद्युत क्षेत्र जो कैलकुलेट करना है, तो कैलकुलेशन के लिए हम लोगों को परिमाण चाहिए होगा, ठीक है। तो सदिश योग तो होता है, जरूर होता है, परंतु हम लोगों को यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ परिमाण निकालना है, ठीक है। तो परिमाण के रूप में मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, अलग अलग बुक में आप लोगों को अलग अलग दिया होगा। परिमाण के रूप में अगर मैं लिखूंगी तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ई ए बराबर E one minus E two. तो कहीं कहीं पर E one plus E two और कहीं कहीं पर E one minus E two दिया होगा, तो कंफ्यूज मत होना। जहां पर E one minus E two दिया होगा मतलब यह है कि यहाँ पर परिमाण के रूप में यहाँ पर जो है योग हो रहा है और यहाँ पर सदिश योग हो रहा है। और वैसे करना तो हमको सदिश योग ही है, परंतु हम लोग परिमाण के रूप में योग इसलिए करते हैं क्योंकि कैलकुलेशन हम लोगों को केवल विद्युत क्षेत्र के परिमाण की, मतलब कि आंकिक मान की करनी होती है, ठीक है, आंकिक मान की करनी होती है। अब E one minus E two क्यों हुआ, तो E one minus E two इसलिए हुआ क्योंकि इसका जब हम लोग परिणामी कैलकुलेट करेंगे तो E1 और E2 की दिशा क्या है, विपरीत है, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पर परिणामी के लिए क्या कर दिया, E1 minus E2 कर दिया, ठीक है। तो ये क्या हो गया हम लोगों का परिणामी विद्युत क्षेत्र, इसकी दिशा की भी बात करेंगे, डेरिवेशन जब कंप्लीट हो जाएगा तब हम लोग दिशा की बात करेंगे कि जो हम लोगों का अक्षीय स्थिति में जो परिणामी विद्युत क्षेत्र का परिमाण आएगा उसकी दिशा क्या होगी, तब हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो चलो सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पर E1 और E2 लिख लेते हैं। E1 और E2 का मान क्या होगा, कल ही आप लोग पढ़े हो, जल्दी से लिख डालो कॉपी में मेरे से पहले। E1 क्या होगा, E2 क्या होगा, ठीक है, E1 और E2 क्या होगा, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट. ठीक है, अगर मान लो कि परावैद्युतांक है तो के लिख सकते हो, नहीं है तो नहीं लिख सकते हो। हम लोग विदाउट परावैद्युतांक लेकर चलते हैं, आखिरी में भले कर देंगे। ठीक है, और यहां पर क्या हो जाएगा, Q बटे, अब दूरी, दूरी की बात आती है तो E1 के लिए दूरी क्या है, E1 के लिए दूरी क्या है, R माइनस ए, तो यहां पर मैं क्या लूंगी, R माइनस ए का वर्ग। ठीक है, कैसे आया, समझ में आया? क्योंकि हम लोगों के पास विद्युत क्षेत्र का सूत्र क्या होता है, एक, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट Q बटे R का वर्ग, यही होता है। तो Q के जगह मैंने परिमाण रख दिया कि स्मॉल q, और जो दूरी है तो यहां पर हमारे पास दूरी क्या है, इस धन आवेश से इस बिंदु की दूरी क्या है, R माइनस ए है, तो वो दूरी रख दी मैंने। ठीक है, सेम इसी तरीके से आप लोगों को E2 के लिए भी लिखना है, तो चलो जल्दी से लिख डालो, लिख डालो भाई जल्दी से। एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट Q बटे R प्लस ए। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोगों को तीन इक्वेशन मिल गए, चार इक्वेशन मिल गए, एक सदिश रूप में, एक परिमाण के रूप में, एक E1 का मान मिल गया और एक हम लोगों को E2 का मान मिल गया। अब करना क्या है, इन दोनों के मान को हम लोगों को यहाँ पर इस दूसरे वाले समीकरण में रखना है, दूसरे वाले समीकरण में रखना है, तो हम लोग को यहाँ पे अक्षीय स्थिति के लिए मिल जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, ई ए बराबर एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू बटे क्या था, आर माइनस ए का वर्ग प्लस एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू बटे आर प्लस ए का वर्ग। ठीक है, अब यहाँ पर एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट और क्यू को हम लोग कॉमन निकाल सकते हैं, निकाल लेते हैं, यहाँ पर कॉमन निकाल लेते हैं, क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट और ये हो जाएगा एक बटे आर माइनस ए का वर्ग प्लस एक बटे आर प्लस ए। अरे भाई बीज गणित है, फटाफट क्विकली स्टार्ट हो जाओ, पेन कॉपी निकालो, चलो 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 पेन कॉपी निकालो और स्टार्ट हो जाओ फटाफट से। चलो चलो फोटो खींच के भेजो मेरे को, यूट्यूब के कमेंट्स में फोटो नहीं आते इसीलिए बच जाते हो, अगर मैं सामने होती तो सबकी कॉपी चेक करती, ठीक है, है ना। तो मतलब फीलिंग वही लाना है कि जैसे कि आप लोग ऑफलाइन क्लासेस में पढ़ रहे हो, बिल्कुल मेरे साथ बैठ करके पढ़ रहे हो, ऐसी ही फीलिंग आनी चाहिए। मैं कोशिश करती हूँ आप लोगों से एंगेज करने की, पर साथ ही साथ भाई आप लोगों को भी पार्टिसिपेशन दिखाना है। अगर ऐसी चीजें मैं आप लोगों को देती हूँ सॉल्व करके भेजो, तो कमेंट में लिख करके भेजना है आप लोगों को, ठीक है। चलो भेजो भाई, क्या होगा इसका सॉल्यूशन, जल्दी से बीज गणित है, सॉल्व करो सॉल्व करो, करते हैं, करो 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 भाई। आप लोगों का पार्टिसिपेशन बहुत ज्यादा जरूरी है, जितना ज्यादा आप लोग पार्टिसिपेट करोगे मेरे को भी पढ़ाने में उतना मजा आएगा और आप लोगों को भी पढ़ने में मजा आएगा, है कि नहीं भाई, है ना।
है कि नहीं? हम्म चलो वेरी गुड। अच्छा, यहां पर, यहां पर हम लोगों ने चिन्ह तो गड़बड़ कर दिया है भाई, यहां पर ये तो आएगा क्या, ये आएगा आप लोगों का ऋण चिन्ह। कोई बात नहीं, चिन्ह को मैं बदल देती हूँ यहां पर, है ना, इसको कर देती हूं मैं ऋण कर देती हूं, ये ऋण चिन्ह होगा। अब सॉल्व करो, है ना, ऋण होगा ऋणात्मक होगा। यहां पर हम लोगों ने परिमाण के रूप में E one minus E two तो लिखा था, ठीक है, सभी को क्लियर है, तो कंफ्यूज नहीं होना बिल्कुल भी। चलो सॉल्व करते हैं, मैं भी सॉल्व करती हूँ। यहाँ पर क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, ये बटे में क्या हो जाएगा, इसका लघुत्तम लेंगे, एलसीएम लेंगे, आर माइनस ए का वर्ग आर प्लस ए का वर्ग, ठीक है। अब इसको हम लोग इधर ले जाएंगे, ठीक है, तो आर प्लस ए का वर्ग माइनस आर माइनस ए का वर्ग। अब ए माइनस बी का होल स्क्वायर, पूरा बीज गणित आप लोगों को लगाना है। क्या लगाना है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर और ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो सारे सूत्र आप लोगों को पता है, ये तो बहुत ज्यादा बताने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। फटाफट से आप इसको आ, मतलब अप्लाई करो और कट करते जाओ, यहाँ पर कट करते जाओ, ठीक है। तो चलो करते हैं, यहाँ पर ई ए बराबर क्या हो जाएगा, क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट। अब देखो यहाँ पर हर में मतलब बटे में क्या आ जाएगा, आर का वर्ग माइनस ए का वर्ग और पूरे का वर्ग आएगा, अगर आप लोग इसको गुणा करके आपस में सॉल्व करोगे तो, ठीक है। ऊपर में क्या हो जाएगा, आर का वर्ग प्लस ए का वर्ग प्लस टू आर ए, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऋण, ऋण ये हो जाएगा आर का वर्ग प्लस ए का वर्ग माइनस टू आर ए, ठीक। अब अगर हम लोग यहाँ पर क्या है, ये पूरे का बटे है भाई, तो यहाँ पर अगर हम लोग ये ब्रैकेट को ओपन करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर ब्रैकेट को अगर हम लोग ओपन करेंगे तो क्या हो जाएगा, इसको मैं नेक्स्ट पेज में लिख दे रही हूं। यहाँ पर ई ए बराबर, ई ए बराबर एक बटे चार पाई, सॉरी क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, और यहाँ पे हो जाएगा आर का वर्ग प्लस ए का वर्ग plus two R A plus, sorry यहाँ पे हो जाएगा ब्रैकेट ओपन करने से माइनस अंदर गुणा हो जाएगा, आर का वर्ग माइनस ए का वर्ग प्लस टू आर ए, और बटे में क्या हो जाएगा, आर का वर्ग माइनस ए का वर्ग और पूरे का वर्ग। अब यहां पर आप लोग देखोगे क्या हो रहा है भाई, कुछ चीजें कट रही हैं, कुछ चीजें कट रही हैं तो कैंसिल कर देते हैं इसको, क्या कर देते हैं, कैंसिल कर देते हैं, ये और ये कैंसिल हो गया, ये और ये कैंसिल हो गया, two R A plus two R A जुड़ के कितना हो जाएगा, चार आर ए हो जाएगा, ठीक है। अब नीचे वाला यहाँ पर जो हिस्सा है, यहाँ पे जो आर का वर्ग माइनस ए का वर्ग जो है, ठीक है, इसका इसका क्या होगा, तो इसका ये होगा कि यहाँ पर जो आर दूरी है, ठीक है, जो आर दूरी है वो बहुत बड़ी है किससे, ए से। कैसे बड़ी है, कैसे बड़ी है, तो आप लोग यहाँ पर चित्र में देख सकते हो कि इसको हम लोगों ने क्या लिया है, न्यूनतम दूरी लिया है। और मैंने आप लोगों को समझाया भी था कि यहाँ पर आप लोगों को दिखाने के लिए इसको थोड़ा जूम करके हमने बनाया है, पर रियल में क्या होता है वो एकदम पास में ही होता है और ये दूरी एकदम छोटी सी होती है, चिपकी हुई होती है। और यहाँ से मान लो कि केंद्र से अगर मैं कोई दूरी लूं तो ये आर जो होती है, यहाँ पे एम बिंदु की जो दूरी, ठीक है, ये आर जो होती है बहुत बड़ी होती है ए से।
और अगर हम लोग इनका वर्ग कर दे, इनका वर्ग कर दे तो ये ऑलरेडी बड़ी राशि है तो बड़ी राशि का वर्ग भी बड़ा हो जाएगा। और छोटी राशि मतलब कि जैसे मैं दशमलव चार का अगर मैं वर्ग करती हूँ, दशमलव चार का अगर मैं वर्ग करती हूँ तो मेरे को क्या मिलेगा, शून्य दशमलव एक छह। शून्य दशमलव शून्य चार का वर्ग करती हूँ तो और छोटी राशि मिल जाएगी। तो हम लोग छोटी राशि का अगर वर्ग करते हैं तो और छोटी राशि मिल जाती है। इस वजह से यहाँ पर जो ए का वर्ग है वो और छोटा हो जाएगा और कहीं ज्यादा छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने समझाने के लिए लिख दिया था, है ना। अब इसको हम लोग यहाँ पर लिख लेते हैं, यहाँ पर बिल्कुल लिख लेते हैं कि R is very very greater than A और आर का वर्ग is very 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 greater than A का वर्ग। सो इसलिए यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, ए का वर्ग को नेग्लेक्ट कर देंगे, ए का वर्ग को क्या कर देंगे, नेग्लेक्ट कर देंगे। तो यहां पर हम लोगों का इक्वेशन क्या हो जाएगा, ई ए क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, ब्रैकेट में हो जाएगा चार आर ए बटे ये हो जाएगा आर का वर्ग और पूरे का फिर से वर्ग मतलब आर की घात चार हो जाएगा। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि एक आर तो सबसे पहले यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा तो आर की घात तीन आ जाएगा। यहाँ पर ही साइड में लिख देती हूँ क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट और यहाँ पे हो जाएगा क्या, फोर, इसको हम लोग लिख देते हैं दो गुणा दो ए बटे आर क्यूब। अब दो गुणा दो ए क्यों लिखा मैंने, क्यों लिखा, क्योंकि हम लोगों ने अभी अभी पढ़ा है कि जो हमारा द्विध्रुव आघूर्ण होता है Q into two ए, है ना, दोनों के बीच की न्यूनतम दूरी और एक आवेश का परिमाण। तो यहाँ पर हम लोगों को वैसे ही कुछ दिख रहा है, दिख रहा है कि नहीं, यहाँ पर ये देखो ये वाला हिस्सा दिख रहा है कि नहीं, तो हम लोग इसकी जगह में क्या लिख सकते हैं, द्विध्रुव आघूर्ण लिख सकते हैं, पी लिख सकते हैं। तो चलो लिख देते हैं यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर, यहाँ पे हो जाएगा आप लोगों का टू पी बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट और आर का क्यूब, ठीक है। तो ये हमारा डेरिवेशन कंप्लीट हो गया और फाइनली हम लोगों को अक्षीय स्थिति के लिए विद्युत क्षेत्र का परिमाण मिल गया। क्या मिल गया हम लोगों को, विद्युत क्षेत्र का परिमाण मिल गया। तो इसको मैं लिख देती हूँ, विद्युत क्षेत्र का जो परिमाण है, क्या अगली आगे जगह है, हाँ है बिल्कुल, यहां पर लिख देती हूँ विद्युत क्षेत्र का परिमाण क्या मिला हम लोगों को, टू पी बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट आर का क्यूब। तो ये फाइनल हम लोगों को अक्षीय स्थिति के लिए जो है डेरिवेशन मिला। इसको बिल्कुल एकदम स्टार मार्क कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, रिलेटेड न्यूमेरिकल्स भी आएंगे, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन, थ्योरी क्वेश्चन सब आएंगे। अब यहाँ पर देख पा रहे हो अक्षीय स्थिति में जो विद्युत क्षेत्र है वो समानुपाती है एक बटे आर क्यूब के, ठीक है। तो नॉर्मली इससे पहले हम लोग जो विद्युत क्षेत्र देखते थे, ठीक है, इससे पहले जो हम लोग विद्युत क्षेत्र देखते थे, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता था, यहाँ पर जो विद्युत क्षेत्र होता था वो एक बटे आर के वर्ग के समानुपाती होता था, परंतु अक्षीय स्थिति में एक बटे आर क्यूब के समानुपाती है। तो ये क्वेश्चन आता है, ये नॉर्मल विद्युत क्षेत्र है जो हम लोगों ने पहले पढ़ा था किसी बिंदु आवेश के कारण, और ये अक्षीय स्थिति में द्विध्रुव के कारण विद्युत क्षेत्र है, तो दोनों में अंतर है। ये द्विध्रुव के कारण विद्युत क्षेत्र है अक्षीय में, और ये नॉर्मल विद्युत क्षेत्र है, तो दोनों में अंतर है। और इससे रिलेटेड आप लोगों को ऑप्शन आते हैं तो कंफ्यूजन हो सकते हैं, तो इसको बिल्कुल ध्यान रखना है। और इसके अलावा यहाँ पर एक चीज और देखने के लिए मिल रही है कि जो द्विध्रुव आघूर्ण है इसके भी क्या है आप लोगों का ये जो आ, मतलब द्विध्रुव आघूर्ण है, यहाँ पर इसके जो है समानुपाती है, ठीक है, अक्षीय स्थिति के विद्युत क्षेत्र के समानुपाती है, मतलब विद्युत द्विध्रुव के लिए अक्षीय स्थिति में जो विद्युत क्षेत्र मिलेगा तो विद्युत विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है, इस विद्युत क्षेत्र के समानुपाती होता है। ये हम लोगों को सूत्र से दिख रहा है, ये सूत्र में बिल्कुल दिख रहा है, ठीक है, ये चीजें हम लोगों को दिख रही है। वैसे ये निरक्षीय स्थिति वाला शुरू हो गया है, पर आप लोग इसको नोट डाउन कर सकते हो, ये पॉइंट्स को नोट डाउन कर सकते हो। ये अक्षीय स्थिति का पॉइंट्स है, ठीक है, ये अक्षीय स्थिति का पॉइंट्स है, ये अक्षीय स्थिति का पॉइंट है अक्षीय का, तो बिल्कुल लिख लो। और क्या है इसमें, और क्या है बताने वाली बात, हाँ मैं यहाँ पे आप लोगों को दिशा के बारे में बता रही थी, दिशा के बारे में बताई थी, तो मेरे को ये बताओ कि अक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र की दिशा क्या होगी, दिशा क्या होगी, परिमाण तो हम लोगों ने निकाल लिया, दिशा क्या होगी जल्दी से मेरे को कमेंट्स करके बताओ, मैं आप लोगों के कमेंट्स का रिप्लाई इंतजार कर रही हूँ, बिल्कुल जल्दी से क्विकली। क्या होगी भाई अक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र की दिशा कहाँ होगी, किधर होगी, अक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र की जो परिणामी दिशा है वो किधर होगी। ये भाई बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है, इसको आप लोगों को एकदम ध्यान में रखना है, एकदम ध्यान में रखना है, ठीक है। अक्षीय स्थिति में जो विद्युत क्षेत्र की जो दिशा है, ये अक्षीय स्थिति में, इसको लिख देती हूं मैं बिल्कुल साफ साफ, अक्षीय स्थिति में, ठीक है। अब इसकी दिशा जो है वो किधर होगी, दिशा दिशा होगी ऋण से धन की ओर, ऋण से धन की ओर। मतलब क्या हुआ इसका, मतलब ये हुआ कि द्विध्रुव आघूर्ण की दिशा में, किधर होगी, द्विध्रुव आघूर्ण की दिशा में। तो भाई इस पॉइंट को नोट कर लो कि अक्षीय स्थिति में जो परिणामी विद्युत क्षेत्र प्राप्त होगा तो इस परिणाम परिणामी विद्युत क्षेत्र की जो दिशा होगी वो ऋण से धन की तरफ होगी, ऋण से धन तरफ होगी, मतलब कि विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की दिशा की तरफ होगी। तो भाई ये भी इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि यहाँ पर साफ साफ पता चल रहा है कि ये क्या है, डायरेक्ट समानुपाती है। और यहाँ पर हम लोगों ने चिन्ह चित्र में भी देखा था, चित्र में क्या देखा था, ये वाला E1 है और ये वाला क्या है, E2 है। तो यहाँ पर हम लोगों को परिणामी प्राप्त हुआ था E1 माइनस ई टू, और ये जो परिणामी प्राप्त होगा इसकी जो फाइनल दिशा होगी, जो एक्सियल है, उसकी दिशा इस तरीके से होगी, इस तरीके से होगी, ठीक है। और हम लोगों को इससे पहले हम लोगों को पता ही है कि हम लोगों को ऋण से धन की तरफ विद्युत विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की दिशा मिली थी, और परिणामी विद्युत क्षेत्र की भी दिशा किधर आ रही है, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की तरफ ही आएगी, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की तरफ ही आएगी। ये इस डेरिवेशन से जो है प्रूफ होता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, इन सारे पॉइंट्स को नोट कर लो, जल्दी से नोट्स बना लो क्विकली। हम लोग निरक्षीय स्थिति के लिए जो विद्युत क्षेत्र है ना, परिणामी विद्युत क्षेत्र का जो डेरिवेशन है वो स्टार्ट करेंगे। तो देखो मैं एक बार फिर से आप लोगों के लिए स्टार्टिंग से आ, स्टार्टिंग से दिखा रही हूं। यहाँ पर यहां से हम लोगों ने लिखना स्टार्ट किया था, अगर किसी ने नोट नहीं किया है तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। और ये नेक्स्ट था हमारा डेरिवेशन का, डेरिवेशन में हम लोगों ने पूरा बीजगणित के रूप में इसको सॉल्व किया था, कुछ नहीं है यहाँ पर बिल्कुल भी, ठीक है। इसके बाद हम लोगों को फाइनली यहाँ पर जो है आ, मतलब यहाँ पर हम लोगों को समझने वाली बात ये है सिर्फ ये है ना। अगर ये समझ में आ गया तो एकदम क्लियर हो जाएगा। और हम लोगों ने विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण के रूप में क्या निकाल लिया, अक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र का सूत्र निकाल लिया। अब हम स्टार्ट करेंगे निरक्षीय स्थिति के लिए। अब हम क्या स्टार्ट करेंगे, निरक्षीय स्थिति के लिए। तो भाई यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ये डायग्राम आप लोगों का जो दिया हुआ है यहाँ पर साइड में, ये निरक्षीय स्थिति के लिए है। निरक्षीय स्थिति का मतलब मैंने आप लोगों को क्या बताया था कि जैसे कि एक्स अक्ष, एक्स, एक्स अक्ष पर होता था तो हम लोग उसको अक्षीय स्थिति कर रहे थे। वाई अक्ष पर यहाँ पर है, ठीक है, यहाँ पर क्या है, वाई अक्ष पर है, तो इसको हम लोग क्या कह रहे हैं, निरक्षीय स्थिति कह रहे हैं। इस वाई अक्ष के किसी भी बिंदु पर हो सकता है, आप लोगों को परीक्षा में सवाल आएंगे तो इस केंद्र बिंदु पर भी रखा हुआ आ सकता है। तो भाई वहां पर आप लोगों को कैलकुलेट करना है। विद्युत विभव पढ़ोगे आगे के नेक्स्ट चैप्टर में तो वहां पर भी अक्षीय और निरक्षीय स्थिति के लिए विद्युत विभव आप लोगों को कैलकुलेट करना होगा। तो आज जो क्लास में आप लोग कॉन्सेप्ट निकालने का तरीका जो सीखे हो वो चीज आप लोगों को नेक्स्ट चैप्टर में भी काम आएगी, ठीक है। तो बिल्कुल चार पांच क्वेश्चन आप लोगों के बिल्कुल तैयार हो जाएंगे आप लोगों के एग्जाम्स के लिए। तो बिल्कुल इस तरीके से बनेगा। तो अब प्रश्न अलग अलग टाइप के पूछते हैं, कहीं पर केंद्र पर पूछ देता है तो कहीं पर इस अक्ष के किसी भी बिंदु पर पूछ देता है, ठीक है। तो चलो यहां पर मान लो कि हम लोगों ने क्या किया, मान लो कि यहाँ पे बिल्कुल ये वाई अक्ष पर ये केंद्र है ओ, ठीक है, केंद्र है ओ, ये जो है हमारा क्या है, वाई अक्ष है। इस वाई अक्ष पर हम लोगों ने क्या लिया, यहाँ पर एम बिंदु लिया। क्या लिया, एम बिंदु लिया, ठीक है, एम बिंदु लिया। अब होगा क्या, इसके लिए जो विद्युत क्षेत्र है, इसके लिए जो विद्युत क्षेत्र है इसको वन बाई वन करके देखते हैं। इस धनात्मक आवेश के कारण भी विद्युत क्षेत्र होगा, ऋणात्मक आवेश के कारण भी विद्युत क्षेत्र होगा। तो सबसे पहले इस धनात्मक आवेश के कारण मैं देखूंगी तो इन दोनों को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश इस तरीके से होगी। इन दोनों को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश बाहर की ओर क्यों है दिशा यहाँ पर, क्योंकि धनात्मक आवेश से जो विद्युत बल रेखाएं हैं वो क्या होती है, बाहर की तरफ निकलती है, ठीक है, बाहर की तरफ निकलती है। तो इसलिए यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की दिशा जो यहाँ पर हम लोग लिए हैं, यहाँ पर जो हम लोग लिए हैं, इसको हम लोगों ने लिखा है क्या, ई प्लस, है ना, ई प्लस, इसको हम लोग ई प्लस मतलब धनात्मक आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र, इसको हम लोग ई वन मानते हैं, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्या, नेक्स्ट क्या देखेंगे हम लोग, ऋणात्मक आवेश के कारण, ये ऋणात्मक आवेश है हमारा, ठीक है। अब ऋणात्मक आवेश और इस एम बिंदु पर जो बिंदु आवेश है, इन दोनों को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश, है ना, ऋणात्मक आवेश में क्या होती है, विद्युत बल रेखाएं अंदर की तरफ आती है। तो अब इस बल, इस इन दोनों को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश यहाँ पर क्या आ रही है, अंदर की ओर विद्युत क्षेत्र की दिशा आ रही है। ई माइनस, इसको हम लोग ई टू से प्रदर्शित करते हैं। किससे प्रदर्शित करते हैं, ई टू से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर दो विद्युत क्षेत्र जो हम लोगों को प्राप्त हुए हैं, देखो यहाँ पर बना के समझाती हूँ, ये एम बिंदु है, यहाँ पर हम लोगों को ई वन प्राप्त हुआ, यहाँ पर हम लोगों को क्या प्राप्त हुआ, ई टू प्राप्त हुआ। अब आप लोग देख पा रहे हो कि दोनों ही ना तो एक्स अक्ष में है ना तो वाई अक्ष में है, और इस तरीके से कोई भौतिक राशि अगर ना तो एक्स अक्ष में हो ना तो वाई अक्ष में हो तो उनको हम लोग सदिश घटक में डिवाइड करते हैं। किसमें डिवाइड करते हैं, सदिश घटक में डिवाइड करते हैं। अब घटक में डिवाइड करने के लिए हम लोगों को कोण चाहिए होगा, तो ये वाला कोण और ये वाला कोण हम लोग क्या मानते हैं, थीटा मानते हैं। अगर ये दोनों कोण हम लोग थीटा मानते हैं, ठीक है, तो इसकी वजह से यहां पर वाला ये जो कोण है ये भी क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा, और ये वाला कोण भी क्या हो जाएगा, थीटा। समझ में आ रही है बात? बिल्कुल यहाँ पर बना देती हूँ। यहाँ पर ये दोनों कोण जो है वो क्या हो जाएंगे, थीटा कोण हो जाएंगे, थीटा कोण हो जाएंगे, ठीक है। अब अगर हम लोगों को इनको घटकों में डिवाइड करना है, ठीक है, तो यहाँ पर E1 के लिए दो घटक मैं बनाऊंगी, ठीक है, तो ये हो जाएगा एक घटक और ये हो जाएगा दो। और जहां पर थीटा होता है वो वाले अक्ष का घटक कॉस के फॉर्म में रहता है, तो ये क्या हो जाएगा, E1 cos theta, और ये वाला क्या हो जाएगा, E1 sin theta, ठीक है। अब इसी प्रकार से, इसी प्रकार से आप लोगों का क्या हो जाएगा, ये वाला जो E2 का घटक है, E2 का घटक, यहां पर E2 का घटक भी हम लोगों को मिलेगा, तो ये क्या हो जाएगा, E2 cos theta, और ये वाला घटक क्या हो जाएगा, E2 sin theta. अब आप लोग देख सकते हो कि दोनों आवेश के परिमाण जो है वो क्यों है, तो समान परिमाण के अगर आवेश है, भले ही वो विपरीत आवेश है, विपरीत आवेश होने की वजह से इनकी दिशा अलग अलग हुई, परंतु E1 और E2 का परिमाण तो वही होगा, ठीक है, परिमाण तो वही होगा, परिमाण वही होगा, मतलब क्या होगा कि ये जो है E1 sin theta और E2 sin theta, ये क्या होंगे, विपरीत दिशा में होने के कारण, ठीक है, समान परिमाण और विपरीत दिशा में होने के कारण एक दूसरे को क्या कर देंगे, कैंसल कर देंगे, कैंसल आउट हो जाएंगे, ठीक है, क्या हो जाएंगे, कैंसल आउट हो जाएंगे। तो हमारे पास बचेगा क्या यहाँ पर, ये जो हमारा E1 cos theta और जो हमारा E2 cos theta है, यही हमारे पास बचेगा, ठीक है। तो इस निरक्षीय स्थिति में, निरक्षीय स्थिति को अंग्रेजी में बोलते हैं इक्वेटोरियल प्लेन, क्या बोलते हैं, इक्वेटोरियल प्लेन, ठीक है। तो इसके लिए जो विद्युत क्षेत्र है उसको मैं इस तरीके से ई, कैपिटल ई और स्मॉल ई से प्रदर्शित करूंगी, ठीक है। तो हमारा यहाँ पर जो स्मॉल ई मतलब कि ये क्या है, हमारा परिणामी विद्युत क्षेत्र है, परिणामी विद्युत क्षेत्र है इस E1 और E2 के कारण परिणामी विद्युत क्षेत्र है। अब जाहिर सी बात है दोनों जो है इस दिशा में है, तो हमारे पास जो परिणामी विद्युत क्षेत्र है, ये परिणामी विद्युत क्षेत्र जो है इधर, इसकी दिशा किधर प्राप्त होगी, इस तरीके से लेफ्ट साइड में प्राप्त होगी, लेफ्ट साइड में प्राप्त होगी, ठीक है। अब यहां पर परिणामी विद्युत क्षेत्र निकालने के लिए क्या क्या जुड़ेगा, यहां पर E1 cos theta plus E2 sin theta, ये दोनों हमारा परिमाण जो है वो जुड़ जाएगा, ये दोनों परिमाण हमारा जुड़ जाएगा, ठीक है। अब ये दोनों तो एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दिए, तो कॉस थीटा वाला जो हिस्सा है वो हमारा जुड़ जाएगा। अब यहाँ पर हम लोग E1 और E2 का मान, E1 और E2 का मान निकालेंगे। तो E1 और E2 का मान निकालने के लिए हम लोगों को दूरी चाहिए होगी। क्या चाहिए होगी, E1 और E2 का मान निकालने के लिए हम लोगों को यहाँ पर इसकी दूरी चाहिए होगी, और क्या चाहिए होगा हम लोगों को, इसके लिए दूरी चाहिए होगी। चलो तो सबसे पहले ज्यामिति, थोड़ा सा ज्यामिति देख लो, यहाँ पर चित्र में देख सकते हो आप लोग ज्यामिति, ठीक है। यहाँ पर दूरी कैसे मिलेगी, है ना, यहाँ पर दूरी कैसे मिलेगी, ये सबसे पहले तो ये जो केंद्र बिंदु से इस एम बिंदु तक की जो दूरी लेते हैं ये आर लेते हैं, मतलब कि जो भी बिंदु आवेश, मतलब कि केंद्र से जो दूरी होती है, जिसका भी हम लोगों को परिणामी विद्युत क्षेत्र निकालना है, उसको हम लोग हमेशा आर ही लेते हैं, ठीक है। अगर इसकी दूरी आर है तो ये वाली दूरी तो हमको पता है, ये ए है और ये ए है, ठीक है, ये केंद्र से ये वाला हिस्सा ए है और ये वाला हिस्सा भी क्या है हमारे पास, ए है, ठीक है। तो ये ए और आर ये हम लोगों को पता चल गया। अब हम लोगों को ये वाली दूरी चाहिए, क्या चाहिए, ये वाली दूरी और ये वाली दूरी चाहिए। मतलब कि मैं यहाँ पर जो है अलग से बना दे रही हूँ, ये केंद्र बिंदु है ओ, ठीक है, और ये है और ये ये एम बिंदु है, इसको हम लोग मान लेते हैं ए और इसको मान लेते हैं बी। ये दूरी हम लोगों को पता है, ये भी पता है हम लोगों को दूरी। अब हम लोगों को चाहिए क्या, चाहिए क्या, ये वाली दूरियां चाहिए। ये क्या है, ये ये वाली दूरियां। तो ये वाली दूरियां कैसे निकलेगी, अगर हम लोग एक त्रिभुज लेंगे ए एम ओ, है ना, और इस पर अगर हम लोग क्या करेंगे, पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे, तो क्या हम लोगों को दूरी निकल जाएगी, निकल जाएगी। क्या निकल जाएगी, चलो निकालते हैं यहाँ पर, निकालते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर ये वाला बिंदु मैंने लिया, ये वाला बिंदु ए, ये वाला बिंदु मैंने लिया बी, और ये वाला बिंदु हमारा क्या है, एम, ठीक। तो यहाँ पर अलग से मैंने त्रिभुज ले लिया ए एम ओ, ठीक है। त्रिभुज को मैं यहाँ पर ड्रॉ करके बना देती हूँ आप लोगों के लिए, ताकि आप लोगों को बिल्कुल अच्छे से क्लियर क्लियर समझ में आ जाए। ये ओ बिंदु है, ये ए है, ये एम है, ये वाली दूरी ए है, ये वाली दूरी आर है। तो हम लोगों को कर्ण अगर हम लोगों को यहाँ पर निकालना है तो कर्ण जो है वो हमारा क्या है, ए एम है। यहाँ से हम लोगों की जो ए एम की जो दूरी है वो निकल जाएगी वर्गमूल आर का वर्ग प्लस ए का वर्ग निकलेगी। समझ में आ गया सभी को, सभी को क्लियर है। इसका मतलब यहाँ पर ये वाली जो दूरी है, ये वाली जो दूरी, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, वर्गमूल आर का वर्ग प्लस ए का वर्ग। ये वाली भी दूरी क्या हो जाएगी, वर्गमूल आर का वर्ग प्लस ए का वर्ग। अब यही दूरी हम लोग क्या करेंगे, इनके सूत्र में लिखेंगे। तो यहां से हम लोगों को E1 और E2 क्या मिल जाएगा, E1 और E2 जल्दी से लिख डालो, क्या लिख जाए मिलेगा, परिमाण तो वही होगा Q बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, Q बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। और यहां पर जो दूरी है वो हो जाएगी एक बटे वर्गमूल आर का वर्ग प्लस ए का वर्ग, और इसका भी पूरे का वर्ग हो जाएगा। तो वर्गमूल और वर्ग यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक दूसरे से कैंसिल आउट हो जाएगा। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, Q बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट और ये आर का वर्ग प्लस ए का वर्ग। सही है कि नहीं, जल्दी से मेरे को कमेंट करके बताओ। सेम इसी प्रकार से यहां पर E2 के लिए हो जाएगा चार पाई एप्सिलॉन नॉट आर का वर्ग प्लस ए का वर्ग, ठीक है, सेम ऐसे ही हो जाएगा। तो आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पर इस बार निरक्षीय स्थिति के लिए दोनों के परिमाण बिल्कुल मतलब एकदम सेम आ रहे हैं। वहां पर पिछली बार क्या हुआ था, एक में आर माइनस ए था, एक में आर प्लस ए, तो कैलकुलेशन थोड़ा टफ हो गया था। यहाँ पर तो और इजी हो जाएगा, और इजी हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोगों को ये जो परिणामी वाला सूत्र है इसमें रखना है मान को और कैलकुलेशन करना है, तो रख लो मान, ई ई बराबर क्या हो जाएगा, ई ई बराबर क्या हो जाएगा, चलो चलो मान रखो फटाफट से, फटाफट से क्विकली मान रखो, रखो भाई रखो, मान रखो। बिल्कुल आपको ट्राई करना है, एंगेज रहना है, मतलब बिल्कुल इन्वॉल्व होना है क्लास में, ठीक है। चलो मान रखो फटाफट से, रख लिए, ट्राई कर रहे हो, हाँ कि ना, यस या नो, जल्दी से मेरे को कमेंट करके बताओ। चलो क्लास का टाइम भी हो रहा है, क्विकली हम लोगों को करना है, फटाफट से करना है, एकदम फास्ट देख लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ई वन, ई वन के जगह में हम लोग रखेंगे क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट। देखो सबसे पहली बात तो यहाँ पर ई वन बराबर ई टू बराबर ई ले लेते हैं, क्योंकि दोनों के ही परिमाण समान है। तो यहाँ पे जो हमारा ई ए है, ई ए बराबर जैसे E one cos theta plus E two cos theta आया था, है ना, तो ये क्या हो जाएगा आप लोगों का two, two E cos theta हो जाएगा। अब मैं यहाँ पर टू ई कॉस थीटा हो जाएगा तो सीधा सीधा यहाँ पर जब परिमाण रखूंगी तो ये हो जाएगा टू, टू क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, चार पाई एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, और ये हो जाएगा आर का वर्ग प्लस ए का वर्ग, और यहां पे आ जाएगा कॉस थीटा, ठीक है। अब हमारा जो मेन टास्क होगा वो इस कॉस थीटा को फाइंड आउट करना होगा। जल्दी से फाइंड आउट करो, यहां पर कॉस थीटा कैसे निकालोगे। कॉस थीटा, ये जो पहला वाला डायग्राम है ये देख लो, यहां पर कॉस थीटा कैसे निकलेगा, तो ये वाला त्रिभुज का ही इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। जो ये त्रिभुज का इस्तेमाल किए थे ना, इस त्रिभुज में ही हम लोगों को और क्या निकालना है, कॉस थीटा निकालना है। तो कॉस थीटा अगर हम लोगों को निकालना है तो क्या हो जाएगा, आधार बटे कर्ण, ठीक है। तो आधार क्या दिया हुआ है, आधार है हमारा ए, और कर्ण क्या है हमारा, अभी अभी हम लोगों ने निकाला वर्गमूल ए का वर्ग प्लस आर का वर्ग, यही निकाला ना हम लोगों ने, या फिर आर का वर्ग प्लस ए का वर्ग वर्गमूल, ये निकाला ना हमने, तो ये हो जाएगा। तो कॉस थीटा का मान हम लोग यहां पर से लिख देंगे, क्या लिखेंगे यहां पर, यहां नीचे लिख देती हूं, ई ए बराबर टू क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट आर का वर्ग प्लस ए का वर्ग, और यहां पे हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ए बटे ए बटे वर्गमूल आर का वर्ग प्लस ए का वर्ग, ठीक है। अब ये वर्गमूल और ये इसकी घात में एक है, ठीक है, तो एक प्लस आधा बराबर तीन बटे दो। कैसे, अब इसका घात एक है, अब इसकी घात आर का वर्ग प्लस ए का वर्ग, अब इसका वर्गमूल है तो इसकी घात में क्या कर सकती हूँ, एक बटे दो कर सकती हूँ, कर सकती हूँ, एक बटे दो कर सकती हूँ। तो यहां से क्या हो जाएगा, इनकी घात अगर जुड़ जाएगी तो हमारे पास यहां पर ई ए जो है आएगा, क्या आएगा, यहां पर लिख रही हूं मैं two Q A, two Q A यहाँ पे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, और ये हो जाएगा आर का वर्ग प्लस ए का वर्ग और पूरे की घात तीन बटे दो। और यहां पर आप लोग देख पा रहे हो ये द्विध्रुव आघूर्ण का है हमारा, द्विध्रुव आघूर्ण का है, तो यहां से अगर हम लोग मान रखेंगे तो ये ई ए बराबर हो जाएगा क्या, पी बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, और आर का वर्ग प्लस ए का वर्ग और पूरे की घात तीन बटे दो। अब यहां पर भी सेम वही हो जाएगा, क्या हो जाएगा सेम कि यहां पर जो आर दूरी है वो क्या है, बहुत ज्यादा बड़ी है ए दूरी से, क्योंकि ए जो है वो न्यूनतम दूरी है, बहुत ज्यादा न्यूनतम दूरी। तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे, यहां पर फिर से हम लोग क्या करेंगे, ए का वर्ग नेग्लेक्ट करेंगे। लिख लो जल्दी से लिख लो, नेग्लेक्ट करेंगे हम लोग यहाँ पर फिर से ए का वर्ग को, ठीक है। देखो डेरिवेशन है, मे भी हो सकता है कि थोड़ा सा बोरिंग हो, पर कोई मतलब आपको समझना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि बीज गणित, गणित पढ़ने में तो मजा आता है, तो फिर डेरिवेशन में क्यों नहीं, है ना। सिंपल त्रिकोणमिति तो लग रही है, है कि नहीं। तो जल्दी से यहाँ पर लिख लो, फॉर्मूला लिख लो, क्या आ जाएगा यहाँ पर निरक्षीय स्थिति के लिए जो फॉर्मूला है, P बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट और आर का वर्ग और पूरे का, यहाँ पे क्या आया था हमारे पास, हाँ ये आर की घात तीन आ जाएगा। यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, आर की घात तीन, ठीक है। तो यहां पर भी आप देख सकते हो कि निरक्षीय स्थिति के लिए भी जो हमारा द्विध्रुव आघूर्ण है वो क्या है, समानुपाती है। समानुपाती तो है, परंतु इसकी दिशा, दिशा क्या होगी ये आप लोगों को बताना है, जल्दी से कमेंट करके बताओ। दिशा में आप लोगों को सोचना पड़ेगा। चलो जब तक कि आप लोग दिशा सोच रहे हो, मैं ये बता देती हूँ कि इसकी जो बीच की दूरी है वो क्या होगी, एक बटे आर क्यूब के समानुपाती होगी। ये रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, आता है, पूछा जाता है, ठीक है। अब द्विध्रुव आघूर्ण की दिशा बताओ मेरे को जल्दी से, बताओ बताओ भाई जल्दी जल्दी। यहां पर दिशा जो है क्या होगी, द्विध्रुव आघूर्ण की दिशा। डायग्राम में देखो, डायग्राम में देखो, हम लोगों को परिणामी किधर मिल रहा था, ये था ना डायग्राम हमारा, कहां पर, हाँ ये वाला ड्रॉ किए थे, ये वाला ड्रॉ किए थे, यहां समझे थे हम लोग। देख रहे हो कि परिणामी किधर मिल रहा है हमारा, जो ये यहाँ पर द्विध्रुव आघूर्ण होगा, द्विध्रुव आघूर्ण होगा उसकी दिशा ऋण से धन की तरफ इस तरीके से होगी, ठीक है। परंतु यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि जो विद्युत क्षेत्र की जो दिशा है इस निरक्षीय स्थिति के लिए वो द्विध्रुव आघूर्ण के विपरीत दिशा में है, मतलब कि धन से ऋण की तरफ है। किधर है, धन से ऋण की तरफ है। तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पर लिख सकते हो कि यहाँ पर जो दिशा होगी वो किधर होगी, धन से, धन आवेश से ऋण आवेश की तरफ होगी, और धन आवेश से ऋण आवेश की तरफ होगी। इसका मतलब क्या है, पी के मतलब कि द्विध्रुव आघूर्ण के विपरीत दिशा में होगी, द्विध्रुव आघूर्ण के विपरीत दिशा में होगी। और इसी के लिए जब आप लोग कभी-कभी न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे तो वहां पर आप लोगों को माइनस पी चार पाई एप्सिलॉन नॉट आर का क्यूब ऐसा दिया हुआ रहता है। तो ये प्रदर्शित करता है, ये क्या प्रदर्शित करता है कि निरक्षीय स्थिति के लिए विद्युत क्षेत्र की जो दिशा है वो द्विध्रुव आघूर्ण के विपरीत दिशा में है। ऐसा आप लोगों को कभी-कभी ऑप्शन में आता है, तो वहां पे कंफ्यूज नहीं होना है, बिल्कुल समझना है। ये फाइनल आंसर आप लोगों का आ गया, बॉक्स बना के बिल्कुल एकदम स्टार मार्क बना करके लिख लो, स्टार मार्क बना करके लिख लो, ठीक है।
तो सतत आवेश वितरण में हम लोगों को समझना क्या है, देखो यहाँ पर शब्द से ही समझ में आ रहा है कि आवेश का वितरण, ठीक है। सतत का मतलब होता है बराबर, सतत का मतलब होता है बराबर, मतलब कि एक बराबर। जैसे होता है ना कि मम्मी जैसे अगर मान लो कि आम काटती है, गर्मी का दिन तो चला गया, आम आप लोगों ने खाए होंगे, बहुत मजे किया होगा, तो अगर दो तीन भाई बहन है तो बराबर बराबर देती है सबको, वरना क्या हो जाएगा, झगड़ा हो जाएगा। उसी तरीके से हमारे पास जितने भी विद्युत आवेश जो भी हम लोगों ने पढ़े, जिनसे बल रेखाएं निकल रही थी, जिन पर आपस में विद्युत बल लग रहा था, वो सारे आवेश, ठीक है, अगर किसी सतह पर बढ़ते हैं तो वो अलग-अलग प्रकार की सतह हो सकती है, ठीक है, अलग-अलग प्रकार के आ, मतलब कि आकार आकृति हो सकती है। तो जिस भी आकृति पर वो बढ़ती है तो वहां पर बराबर बढ़ती है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सतत आवेश वितरण। तो जैसे कि आप लोग डायग्राम में देख पा रहे हो, यहाँ पर तीन तरह तीन तरह का मतलब पदार्थ है जिसमें हम लोग आवेश के वितरण को पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये एक सरल रेखा है, ये एक तार है, समझ जाओ। एक्चुअल में क्या है, ये एक तार है, क्योंकि आप लोग आगे जो है विद्युत धारा जब बहाओगे तो तार में ही बढ़ाओगे बहाओगे, ठीक है। तो इसको एक लाइन बोलते हैं, रेखीय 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 आवेश वितरण बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं, है ना, ये रेखा है, एक सरल रेखा है, रेखा इसको इसलिए क्या बोलते हैं, इसको रेखीय आवेश वितरण। ध्यान से सुनते जाना भाई, मजेदार है, इंटरेस्टिंग है बिल्कुल। और कमेंट्स लगातार करते रहना है, जो समझ में आ रहा है, दिमाग खुले रखना है, कॉपी पेन जो है हाथ में एकदम एक्टिवली पकड़े रहना है और कमेंट्स भी आप लोगों को करते रहना है, ठीक है। तो भले आप सुनो, लगातार सुनो, ध्यान से सुनो, उसके बाद बीच में कमेंट करो, पर करना है, ठीक है। नहीं तो क्लास खत्म होने के बाद जो भी रहेगा वो आप लिख के बता देना मेरे को कमेंट्स में, लाइव चैट में नहीं बोल रही हूँ, कमेंट्स में लिख के बता देना, ठीक है। सो ये बोल हो गया। अब ये रेखीय आवेश वितरण हो गया। यहां पर जो आकृति आप देख रहे हो ये कौन सी आकृति है भाई, कौन बताएगा? ये क्या है, एक पृष्ठ है, है कि नहीं? क्या है ये, एक पृष्ठ है। तो यहां पर जो आवेश का वितरण होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, पृष्ठीय आवेश वितरण। मतलब कि यहां पर आकृति के आधार पर हम लोग जो है नाम रख रहे हैं। रेखा में जब हम लोगों ने आवेश का वितरण किया तो रेखीय आवेश वितरण, पृष्ठ पर जब हम लोगों ने आवेश का वितरण किया तो पृष्ठीय आवेश वितरण। और ये जो है एक प्रकार का मतलब कि पूरा आ, मतलब चारों तरफ से घेरा हुआ आकृति है, आयतन है, इसमें क्या है, आयतन है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, आयतन आवेश वितरण। तो देखो भाई, अभी तक हम लोगों ने जितने भी टॉपिक्स पढ़े, ठीक है, वहां पर हम लोगों ने ये देखा, सबसे पहले जब स्टार्टिंग में चैप्टर की शुरुआत हुई कि आवेश जो है वो स्थानांतरित हो रहे हैं, जिसकी वजह से एक वस्तु धन आवेशित दूसरी वस्तु ऋण आवेशित हो रही है। दो विपरीत आवेशों के बीच में आकर्षण तथा समान आवेशों के बीच में प्रतिकर्षण, जो कूलाम के नियम में पढ़ा। फिर हम लोगों ने ये देखा कि एक विद्युत आवेश, एक आवेश से विद्युत बल रेखाएं निकलती है, वो अपना एक एरिया बनाता है जिसको हम लोग विद्युत क्षेत्र कहते हैं, ठीक है। अब वो एरिया बना रहा था जिसकी वजह से क्या निकल रही थी, बल रेखाएं निकल रही थी। और बहुत सारे आवेशों के लिए भी बहुत सारे आवेशों के लिए नहीं, समान और विपरीत आवेशों के लिए भी हम लोगों ने बल रेखाएं देखा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, उन विद्युत आवेशों को किसी आ, मतलब तीन प्रकार के यहाँ पर हम लोगों ने लिया हुआ है, एक रेखा ली है, एक पृष्ठ लिया है, एक आयतन लिया है। इन पर हम लोग इनका वितरण करके देखेंगे। तो इन पर जब इनका वितरण होगा तो किस प्रकार से होगा ये आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। देखो इस प्रकार से इनका वितरण होगा। क्या आप लोगों को क्लियर दिखाई दे रहा है? बिल्कुल इस तरीके से जो है आवेश जो है समान रूप से इसके हर जगह पर समान रूप से क्या हो जाएंगे, वितरित हो जाएंगे। समान रूप से सब तरफ जो है वो क्या हो जाएंगे, वितरित हो जाएंगे। नहीं दिख रहा होगा तो एक बार फिर से बना देती हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं बना देती हूँ पिंक कलर से, शायद आप लोगों को अच्छे से दिखे, ठीक है। सो ये क्या हो जाएगा आप लोगों का, दिख रहा है क्या अभी? अभी दिख रहा है? अभी भी नहीं दिख रहा है। उफ, ये तो कौन सा कलर चूज किया जाए। ओके, सो यहां पर इस तरीके से ग्रीन कलर से दिख रहा है क्या? बिल्कुल रेड कलर ही करना पड़ेगा लगता है, थोड़ा सा कलर कॉम्बिनेशन का यहाँ पर गड़बड़ हो गया है, कोई बात नहीं, अब जरूर दिख रहा होगा, पर रेड के ऊपर रेड तो यहाँ पर नहीं दिखेगा, ठीक है, कोई बात नहीं। ये इस तरीके से आवेश का वितरण, मतलब कि सतत आवेश वितरण, इसका हम लोग कैलकुलेशन पढ़ेंगे, इसका डेरिवेशन को समझेंगे, पर थ्योरी कॉन्सेप्ट यही है कि हम लोगों ने अलग अलग प्रकार की आकृतियां ली है, एक रेखा लिया है, एक पृष्ठ लिया है, एक आयतन लिया है। इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, आवेश को समान रूप से वितरित कर रहे हैं। जब हम लोग एक सरल रेखा में वितरित किए, ठीक है, तो यहाँ पर जब हम लोग वितरण निकालेंगे वो रेखीय आवेश वितरण कराएगा। एक पृष्ठ पर जब हम लोग इसका वितरण करेंगे, एक पृष्ठ पर इसका वितरण करेंगे, तो यहाँ पर इस तरीके से देखो समान रूप से हम लोगों ने क्या किया, आवेश को चारों तरफ में वितरित कर दिया। अब आवेशन की विधियां भी आप लोगों ने पढ़ा था। आवेशन की विधियों में क्या हो रहा था, अगर किसी वस्तु को क्या कर रहे थे आप, आवेशित करके जब छोड़ दे रहे थे, है ना, पहली विधि, दूसरी विधि, तीसरी विधि आप लोगों ने पढ़ी थी, वहां पर आप लोगों ने वस्तुओं को आवेशित करके छोड़ दिया था। तो आवेशित करके छोड़ने के बाद जब वहां से सारी चीजों को आप हटा रहे थे तो आवेशित वस्तु में क्या होता था, वितरण जो है चारों तरफ से, आवेश जो है चारों तरफ से समान रूप से फैल जा रहा था, ठीक है, समान रूप से फैल जा रहा था। एक्चुअल में वही सतत आवेश वितरण था, पर उसको हम लोगों ने वहीं तक के समझा था। अब जब हम लोगों ने बहुत सारी चीजें समझ ली है, विद्युत क्षेत्र के बारे में समझ लिया है, है ना, विद्युत आवेश को कंप्लीट समझ लिया है, बल के बारे में पूरा कंप्लीट समझ लिया है, द्विध्रुव के बारे में पूरा कंप्लीट समझ लिया है, तब जाकर के हम लोग इस सतत आवेश वितरण के टॉपिक को अब पढ़ रहे हैं, जहां पर इस तरीके से जो आवेशन की विधियों से मान लो आवेशित करके जो छोड़े थे हम, चारों तरफ से जो फैल गया था, उसका कैलकुलेशन यहां पर देखेंगे। अब यहां पर इसी तरीके से मान लो कि ये घन की आकृति है, यहां पर भी क्या हो गया, इसी तरीके से आवेश का वितरण जो है वो चारों ओर समान रूप से है, ठीक है, समान रूप से है। बिल्कुल आप लोग डायग्राम कॉपी बनाओगे, ये तो जस्ट मैंने समझाने के लिए बताया है। एक एक करके वन बाय वन तीनों चीजों को मैं आप लोगों को फिर से एक्सप्लेन करूंगी, ठीक है। सो ये इस तरीके से आप लोगों का हो जाएगा। अब अगर हम लोगों को मान लो कि यहाँ पर कर, क्या क्या कैलकुलेट करना है, ठीक है, यहाँ पर अगर हम लोगों को कैलकुलेशन करना है, यहाँ पर कैलकुलेशन करना है अगर हम लोगों को कि रेखीय आवेश वितरण में, ठीक है, रेखीय आवेश वितरण में रेखीय आवेश घनत्व कितना होता है, आवेश कितना होता है, और मतलब यहाँ पर जो भी हमारे पास है, है ना, उनको अगर हम लोगों को कैलकुलेट करना है, क्या क्या है ये एक बार हम लोग पहले सबसे पहले देख लेते हैं। जैसे कि मान लो कि रेखा, पृष्ठ और आयतन, तीन आकार हम लोगों ने लिया, ठीक है, तो तीन आकार हम लोगों ने लिया। तो यहाँ पर सबसे पहले ये छोटा सा हिस्सा हम लोग क्यों लेते हैं, छोटा सा हिस्सा इसलिए लेते हैं क्योंकि हम लोगों को बहुत बड़े हिस्से का एक बार में कैलकुलेशन करना संभव नहीं होता है, इसीलिए तो हम लोग क्या करते हैं, अवकलन करते हैं। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, एक छोटा सा हिस्सा लेते हैं। तो मान लो कि इस छोटे से हिस्से में दो आवेश यहाँ पर मौजूद है, मान लो, ठीक है। अब यहां से मान लो कि ये पी बिंदु है, ये पी बिंदु है, तो पी बिंदु जो है वो कितनी दूरी पर रखा हुआ है, आर दूरी पर रखा हुआ है। तो इस छोटे से, इस छोटे से मतलब जगह, इतने रेखा के कारण, इतनी रेखा के कारण इस पी बिंदु पर, इस पी बिंदु पर हम लोगों को क्या कैलकुलेट करना होता है, इस पी बिंदु पर हम लोगों को विद्युत क्षेत्र का मान कैलकुलेट करना होता है। और विद्युत क्षेत्र का मान कैलकुलेट करने के लिए हमें यहाँ पर आ, हमें यहाँ पर जो है रेखीय आवेश घनत्व चाहिए होता है। अब घनत्व का मतलब क्या होता है ये मैं समझा देती हूँ आप लोगों को, एक एक शब्द का मतलब आप लोगों को बताना जरूरी है। घनत्व का मतलब होता है द्रव्यमान बटे आयतन, ठीक है, द्रव्यमान बटे आयतन। अगर आयतन है तो ठीक है, अगर आकृति जो है आयतनिक है तो, अगर पृष्ठीय है तो यहाँ पे द्रव्यमान बटे क्या आएगा, द्रव्यमान बटे क्षेत्रफल। और ये जैसे कि रेखीय आकृति है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, द्रव्यमान बटे लंबाई आ जाएगी। क्या आ जाएगी, द्रव्यमान बटे लंबाई आ जाएगी। तो जब हम लोग यहाँ पर घनत्व निकालेंगे इस रेखा के लिए, ठीक है, तो वो क्या कहलाएगा, रेखीय आवेश घनत्व। तो ये एक नया हम लोगों को भौतिक राशि पता चला, यह भी एक प्रकार की भौतिक राशि है, रेखीय आवेश घनत्व। इसको हम लोग किससे प्रदर्शित करते हैं, लैम्डा से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो पृष्ठ है सतह, यहाँ पर जो आकृति है वो पृष्ठीय है, ठीक है, जिसका क्या है अपना क्षेत्रफल है, ठीक है। सतह का क्या होता है, क्षेत्रफल होता है, और यहाँ पर ये आयतन है तो इसका आयतन मतलब ये, ये वस्तु जो है पूरा इस तरीके से है तो इसका क्या होगा, आयतन होगा। यहाँ पर पृष्ठ है तो इसका क्षेत्रफल होगा, ठीक। तो यहाँ पर हम लोगों को, यहाँ पर भी हम लोगों को आवेश घनत्व प्राप्त होगा। आवेश घनत्व, आवेश घनत्व मतलब कि इस पूरे सतह में, इस पूरे पृष्ठ पर जो समान रूप से आवेश का वितरण हुआ है, ठीक है, तो वहां पर छोटे सा क्षेत्रफल अगर हम लोग लेते हैं तो उस छोटे से क्षेत्रफल में, ठीक है, उस छोटे से क्षेत्रफल में आवेश का वितरण कैसा है, है ना, उसको हम लोग जब ज्ञात करेंगे तब हम लोगों को क्या ज्ञात होगा, यहाँ पर पी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र ज्ञात होगा। अगर समझ में नहीं आया होगा तो एक बार फिर से बोलती हूँ, वन बाई वन मैं आप लोगों को फिर से समझाऊंगी। बस यहाँ पर ये भौतिक राशि समझ जाओ, वन बाई वन समझाऊंगी तो डिटेल में आप लोगों को समझ में आएगा। पृष्ठीय आवेश घनत्व हम लोग यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, जिसको हम लोग सिग्मा से प्रदर्शित करते हैं। किससे प्रदर्शित करते हैं, सिग्मा से प्रदर्शित करते हैं, ठीक। उसी तरीके से यहाँ पर आयतनिक आकृति है हमारे पास, आयतनिक आकृति है, तो यहाँ पर जो हम लोग कैलकुलेट करेंगे आ, उसको हम लोग बोलते हैं आयतन आवेश घनत्व, और यहाँ पर जो आयतन आवेश घनत्व है इसको हम लोग प्रदर्शित किससे करते हैं, तो प्रदर्शित हम लोग इससे यहाँ पर इसको करते हैं, आ, इसको हम लोग किससे प्रदर्शित करते हैं भाई, इसको हम लोग प्रदर्शित करते हैं रो से, ठीक है। इसको हम लोग किससे प्रदर्शित करते हैं, रो से। यहाँ पर ये जो है वो रो है, रो रो इस तरीके से आर एच ओ, रो से प्रदर्शित करते हैं आयतन आवेश घनत्व को, ठीक है। वन बाई वन करके मैं आप लोगों को इसको और अच्छे से डिटेल से समझाती हूँ। वैसे आप लोग चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, क्योंकि जस्ट ये इंट्रोडक्शन है कि तीन प्रकार की आकृति में हम लोग क्या करते हैं, सतत आवेश वितरण को समझते हैं और वहां पर हम लोग जो है पृष्ठीय आवेश घनत्व, रेखीय आवेश घनत्व और आयतनिक आवेश घनत्व को जो है कैलकुलेट करते हैं और उसकी सहायता से हम लोगों को यहाँ पर इन पर आवेश का वितरण प्राप्त होता है। आवेश का वितरण पूरी सतह, पूरे आकार पर, पूरे आकृति पर हम लोगों को वितरण प्राप्त होता है, जो हम लोगों को विद्युत क्षेत्र को कैलकुलेट करने में मदद करता है, ठीक है। अब वापस से मैं आप लोगों को वन बाई वन समझा रही हूँ। देखो आप लोगों ने पढ़ा क्या अभी तक के, आप लोगों ने विद्युत क्षेत्र पढ़ा इसके पहले वाली क्लास में। विद्युत क्षेत्र का सूत्र क्या आया था, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू बटे आर का वर्ग। आया था कि नहीं आया था? आया था, ठीक है। और ये आर जो थी वो क्या थी, दूरी थी। आर जो है वो दूरी थी, पी बिंदु पर जो आवेश रखा है उसकी दूरी थी। क्या है, किसकी दूरी थी, पी बिंदु पर जो आवेश रखा है उसकी दूरी थी, ठीक है, उसकी दूरी थी। क्यू तो था, आवेश था, ठीक। अब हमारे पास तीन आकृतियां थी, तो वन बाई वन करके हम लोग तीनों आकृतियों के लिए देखेंगे। तो ये सूत्र आप लोगों को याद है, ठीक है। तो इसको मैं हटा रही हूं यहां पर से, ये सूत्र जो याद है आप लोगों को। यहाँ पे तो सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं रेखीय आवेश घनत्व, रेखीय आवेश वितरण, ठीक है, रेखीय आवेश वितरण। तीन प्रकार हो गए इसके, तीन प्रकार हो गए, रेखीय आवेश वितरण, पृष्ठीय आवेश वितरण, आयतनिक आवेश वितरण। तीनों को वन बाई वन समझ लेते हैं। अब यहाँ पे हम लोग क्या ले लेते हैं, एक सरल रेखा ले लेते हैं। यह एक सरल रेखा है, ठीक है। सरल रेखा जनरली तार होती है, आगे चल के आप लोग पढ़ोगे चौथे चैप्टर में आप लोग बायो सेवेट का नियम पढ़ोगे तो वहां पर ये चीज आप लोगों को काम आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से एक तार है मान लो, अब इस पर अगर हम लोग आवेश का वितरण बनाएंगे तो यहाँ पर जो है मान लो कि आवेश का वितरण जो है इस प्रकार से समान रूप से वितरित है, ठीक है। अब हम मान लो कि यहां पर हमें इस तार से पी बिंदु पर, पी बिंदु मतलब कि इस तार से पी बिंदु पर जो कि क्या रखा है, इससे आर दूरी पर रखा है। कितनी दूरी पर रखा है, आर दूरी पर रखा है। तो इस बिंदु पर हम लोगों को क्या करना है, अगर इस बिंदु पर अगर हम लोगों को विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करना है, ठीक है, तो विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करने के लिए हमें सूत्र के अनुसार क्या चाहिए, क्या चाहिए भाई, यहां पर लिख देती हूं, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू बटे आर का वर्ग। तो हम लोगों को क्या चाहिए यहाँ पर विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करने में, दूरी तो यहाँ पर दी हुई है, हम लोगों को चाहिए होगा क्या, आवेश, ठीक है, इसीलिए हम लोग यहाँ पर आवेश का वितरण जो है निकालते हैं, ठीक है। आवेश चाहिए होगा तो आवेश निकालने के लिए हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, छोटी सी लंबाई लेंगे, ठीक है, छोटी सी लंबाई, क्योंकि पूरी लंबाई के लिए एक साथ कैलकुलेट करना संभव नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूंगी, एक छोटी सी लंबाई लूंगी और इसको क्या लिखूंगी मैं, डीएल, डीएल। यहाँ पे डीएल क्या प्रदर्शित करता है, स्मॉल रेंज, ठीक है, छोटा सा रेंज, स्मॉल रेंज, जैसे कि आप लोगों को अवकलन में समझाया गया होगा, बेसिक गणित जब आप लोग पढ़े होगे, ठीक है। इसी प्रकार से आप लोग डेल्टा we करके इलेवेंथ में आप लोग जो है इलेवेंथ में जब आप लोग यांत्रिक यांत्रिक Physics के बारे में जब आप लोग वहां पे पढ़ते थे, ठीक है, सो वहां पे आप लोग इस तरीके से बहुत सारी चीजें देखे होंगे। यहाँ पर हम लोग जो है आ, मतलब विद्युत से रिलेटेड चीजें पढ़ रहे हैं, आवेश से रिलेटेड, तो यहाँ पर हम लोग जो है आवेश के बारे में देख रहे हैं, ठीक है। वहां पे आप लोग वेग और त्वरण के बारे में देखते थे। तो यहाँ पे छोटा सा लंबाई हम लोग लिए, क्यों लिए, क्योंकि इस छोटी सी लंबाई के लिए हम लोगों को क्या कैलकुलेट करना आसान होगा, यहाँ पर आवेश कैलकुलेट करना आसान होगा। अब इस छोटी सी लंबाई के लिए जब हम लोग आवेश कैलकुलेट कर लेंगे तो पूरी लंबाई के लिए हम लोगों को कैसे मिलेगा आवेश, कैसे मिलेगा पूरी लंबाई के लिए, याद करो अवकलन पता हो, है ना, आप लोग वहां पर वेग त्वरण के बारे में पढ़ते थे, क्योंकि आप लोग इलेवेंथ पढ़ के आए हो इसलिए मैं आप लोगों को इलेवेंथ का एग्जाम्पल दे रही हूं, ठीक है। सो यहां पर हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, इस छोटे से लंबाई के लिए हम लोग यहाँ पे क्या कैलकुलेट करेंगे, डी क्यू कैलकुलेट करेंगे, डी क्यू या फिर डेल्टा क्यू, इसको डेल्टा क्यू भी लिख सकते हैं। अलग अलग पुस्तक में अलग अलग नोटेशन दिया होगा, आप लोगों को मैं बता देती हूँ। डेल्टा क्यू लिखो, डी एल लिखो, या फिर आप लोग इस तरीके से डेल एल लिखो, ठीक है। सबका मतलब क्या होता है, इन सबका मतलब होता है स्मॉल, मतलब छोटा सा, छोटा सा भौतिक राशि, मतलब जो भी भौतिक राशि है उसका छोटा सा हिस्सा, ठीक है। यहां पर मान लो कि डी डेल्टा एल, ठीक है, ये जो डेल्टा है या फिर डी है या ये ये, ठीक है, तो ये डेल है, ठीक है। तो ये सारी चीजें छोटी सी राशि को ही प्रदर्शित करती है। I hope कि आप लोगों को ये सारी चीजें पता होगी, बट अगर किसी को नहीं पता है तो मैं उनके लिए एकदम बेसिक से, मतलब हर चीजें, छोटी छोटी चीजें भी मैं आप लोगों को पूरा एक्सप्लेन कर रही हूँ, ठीक है। कम टाइम में आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा एक्सप्लेनेशन देने की कोशिश कर रही हूँ, ठीक है। सो ये इस तरीके से हुआ। अब यहाँ पर, यहाँ पर हम लोगों को क्या मिलेगा, मान लो कि आ, मतलब कि हम लोग, अब हम लोग यहाँ पर रेखीय आवेश वितरण, इसको ज्ञात करने के लिए हम लोग यहाँ पर रेखीय आवेश घनत्व का इस्तेमाल करते हैं। किसका इस्तेमाल करते हैं, रेखीय आवेश घनत्व, ठीक है। तो रेखीय आवेश घनत्व इसको हम लोग प्रदर्शित करते हैं इस तरीके से लैम्डा से। क्या बोलते हैं इसको, लैम्डा, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, लैम्डा बोलते हैं। अब रेखीय आवेश घनत्व, तो घनत्व हम लोगों को पता होता है, घनत्व मतलब क्या होता है, द्रव्यमान बटे आयतन होता है। अगर आप लोगों की आकृति आयतनिक है तो, यहाँ पर हमारी आकृति क्या है, रेखीय है, तो यहाँ पर जो रेखीय आवेश घनत्व हमको मिलेगा ये क्या हो जाएगा हमारा, ये जो हो जाएगा हमारा आवेश बटे लंबाई। क्या हो जाएगी, आवेश बटे लंबाई, मतलब यहाँ पे हो जाएगा Q बटे L। तो बेसिक से आप लोगों को एकदम रूट से समझना है, जड़ को समझना है। तो इस तरीके से हम लोगों को रेखीय आवेश घनत्व यहाँ पर मिल गया, मिल गया। अब हम लोगों को यहाँ पर क्या चाहिए, यहाँ पर हम लोगों को ई कैलकुलेट करने के लिए क्या चाहिए, Q चाहिए, ठीक है। तो Q निकालने के लिए हम लोगों को क्या मिलेगा, इस छोटी सी लंबाई के लिए मिलेगा। सबसे पहली बात तो मैं इस छोटी सी लंबाई के लिए आप लोगों के लिए क्या लिख लेती हूँ, छोटी सी लंबाई के लिए सबसे पहले मैं आप लोगों के लिए रेखीय आवेश घनत्व लिख लेती हूँ। तो यहाँ पर छोटी सी लंबाई के लिए रेखीय आवेश घनत्व हो जाएगा क्या, लैम्डा बराबर डेल्टा क्यू बटे डेल्टा एल, ठीक है। इस छोटी सी लंबाई के लिए हो गया। अब मान लो कि आप लोगों को यहां से आवेश प्राप्त करना है, ठीक है। इस ये डेल्टा एल को मैं डीएल लिख लेती हूँ क्योंकि वहां पे मैंने डीएल लिखा हुआ है, ठीक है, डीएल डीक्यू बटे डीएल, ठीक है। सो यहां से हम लोगों को क्या प्राप्त होगा, थोड़ा सा आवेश प्राप्त हो जाएगा, थोड़ी सी लंबाई के लिए, छोटी सी लंबाई के लिए आवेश प्राप्त हो जाएगा। ये रेखीय आवेश घनत्व का मान आप लोगों को प्रश्न में अगर न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे तो हो सकता है कि वहां पे दिया रहेगा, ठीक है। अगर विद्युत क्षेत्र ज्ञात करना है तो, या तो फिर आप रेखीय आवेश घनत्व भी ज्ञात कर सकते हो। हम लोग फॉर्मूला डिराइव करेंगे, वहां पे विद्युत क्षेत्र ही जनरली ज्ञात करने के लिए बोलता है रेखीय आवेश के फॉर्म में, रेखीय आवेश घनत्व के फॉर्म में, जिसका मान आप लोगों को प्रश्न में दिया होता है। अब जैसे कि यहाँ पर हम लोगों को इस पूरी इस पूरी इस पूरी रेखा के लिए अगर हम लोगों को क्या ज्ञात करना है, इस पूरी रेखा के लिए हम लोगों को आवेश ज्ञात करना है। अगर ये पूरे आवेश रेखा के लिए हम लोगों को अगर आवेश ज्ञात करना है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, अगर हम लोग क्या कर देंगे, इसका समाकलन कर देंगे। क्या कर देंगे, अगर हम लोग इसका समाकलन कर देंगे तो हम लोगों को क्या प्राप्त हो जाएगा, यहाँ पर पूरे रेखा के लिए आवेश प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, Q बराबर आवेश बराबर क्या हो जाएगा, लैम्डा और डीएल। तो यहाँ पर जो है समाकलन हो रहा है वो किसके रिस्पेक्ट में हो रहा है, लंबाई के रिस्पेक्ट में हो रहा है। तो ये सारी चीजें आप लोगों को प्रश्न में दी रहेगी, आप लोग कर सकते हो। यहाँ पर कुछ नहीं है, कुछ नहीं है का मतलब क्या है, वन है, कुछ नहीं है का मतलब क्या है आप लोगों के लिए, वन है, ठीक है। तो वो वहां पर जब आप लोगों को न्यूमेरिकल मान दिया रहेगा तो उसके हिसाब से आप लोग कर देना, ये समाकलन का चिन्ह है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर आप लोग क्या कर सकते हो, रेखीय आवेश वितरण ज्ञात कर सकते हो। ये क्यों ही क्या है, रेखीय आवेश वितरण है। ये हम लोग पढ़ क्यों रहे हैं, तो ये हम लोग इसलिए पढ़ रहे हैं कि जब हम लोग गॉस का नियम आगे पढ़ेंगे, इसके बाद हम लोग विद्युत फ्लक्स को समझेंगे और इस सतत आवेश वितरण और विद्युत फ्लक्स पर बेस्ड टॉपिक है आप लोगों का गॉस का नियम, वहां पर आप लोगों को इस क्यू की आवश्यकता पड़ेगी विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करने के लिए, इस रेखीय आवेश घनत्व की आवश्यकता पड़ेगी। जैसे कि मैंने आप लोगों को यहाँ पर मान लिख दिया है ना, तो यहाँ से अगर हम लोगों को आवेश का मान मिल जाएगा तो क्या करेंगे, विद्युत क्षेत्र ज्ञात करने के लिए ये आवेश के मान को यहाँ पर रख देंगे, मतलब कि ये वाला हिस्सा यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो ये कैलकुलेशन तो हम लोग आगे देखेंगे जब हम लोग गॉस के नियम के अनुप्रयोग पढ़ेंगे। तो इसके बाद नेक्स्ट, ये सबको क्लियर है कि नहीं? रेखीय आवेश वितरण, रेखीय आवेश वितरण के लिए रेखीय आवेश घनत्व हमको चाहिए होता है। घनत्व यहाँ पर कैसे आया, इसके लिए मैंने आप लोगों को बेसिक कॉन्सेप्ट समझा दिया है। घनत्व का जो बेसिक फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ा होगा इलेवेंथ में, ठीक है। सो यहाँ से आप हम लोगों को क्या मिल गया, पूरी रेखा के लिए आवेश मिल गया। इसका इस्तेमाल हम लोग विद्युत क्षेत्र निकालने के लिए आगे के टॉपिक्स में करेंगे, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं पृष्ठीय आवेश घनत्व के बारे में। सभी को क्लियर है? जल्दी से मेरे को कमेंट करके बताओ, सभी को क्लियर है कि नहीं? सबने नोट किया है कि नहीं? अगर नोट नहीं किया है तो बता दो, मैं बिल्कुल फिर से ओपन कर दूंगी, ठीक है। फिर से मतलब वो स्लाइड आप लोगों के सामने जो है ले आऊंगी। चलो भाई नोट वगैरह कर लो, अगर नोट नहीं किए होगे तो प्लीज फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो, मैं बिल्कुल साइड हो गई हूं, ठीक है बेटा। चलो फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो। ओके, तो नेक्स्ट पृष्ठीय आवेश घनत्व, पृष्ठीय आवेश वितरण, ठीक है। पृष्ठीय आवेश वितरण, तो ये पृष्ठीय आवेश वितरण किसी पृष्ठ पर हम लोग निकालेंगे तो एक पृष्ठ बना लेते हैं, ठीक है। अब अब इस पृष्ठ पर जो है आवेश होंगे, क्या होंगे, जब हम लोग इस पृष्ठ को क्या करेंगे, आवेशित करेंगे आवेशन की विधियों के द्वारा, तो होगा क्या, इस पर जो आवेश का वितरण है समान रूप से चारों तरफ हो जाएगा। अब इस पूरे सतह के लिए अगर हम लोगों को क्या ज्ञात करना है, इस पूरे सतह के लिए आवेश का वितरण कैसा है, इसके लिए हम लोगों को कुल आवेश अगर ज्ञात करना है, ठीक है। यहाँ पर अगर हम लोगों को क्या ज्ञात करना है, आवेश अगर ज्ञात करना है, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक छोटा सा क्षेत्रफल लेंगे, ठीक है। अब इस छोटे से क्षेत्रफल पर पहले क्या करेंगे, इस छोटे से क्षेत्रफल पर हम लोग, इस छोटे से क्षेत्रफल पर हम लोग आवेश ज्ञात करेंगे। तो ये ज्ञात करने के लिए हम लोगों को किसकी आवश्यकता पड़ेगी, यहाँ पर हम लोगों को यहाँ पर आवश्यकता पड़ेगी पृष्ठीय आवेश घनत्व की। किसकी आवश्यकता पड़ेगी, पृष्ठीय आवेश घनत्व की। तो अभी अभी मैंने आप लोगों को बताया है कि इसको हम लोग प्रदर्शित करते हैं सिग्मा से, ठीक है। क्या करते हैं, इसको हम लोग सिग्मा से प्रदर्शित करते हैं। अब यहां पर हम लोगों ने क्या लिया है, यहां पर हम लोगों ने छोटा सा क्षेत्रफल लिया है। तो ये जब क्षेत्रफल लिया है, ठीक है, क्षेत्रफल लिया है, तो मान लो कि यहां पर इस क्षेत्रफल से P बिंदु पर, है ना, P बिंदु पर जो कि R दूरी पर रखा हुआ है, तो इस P बिंदु पर हम लोगों को विद्युत क्षेत्र ज्ञात करना है। और इस विद्युत क्षेत्र को ज्ञात करने के लिए हम लोगों को इस छोटे, मतलब कि इस पूरे सतह पर क्या चाहिए, आवेश चाहिए। तो पूरे सतह पर आवेश चाहिए, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर छोटा सा छोटा सा जो क्षेत्रफल है उसके लिए हम लोग क्या निकालेंगे, आवेश निकालेंगे। छोटा सा क्षेत्रफल मान लो कि क्या है हमारा, डी डी एस, ठीक है, डी एस या फिर डी ए, जो भी लिखना चाहो, या डी ए, ठीक है, डी एस या डी ए, है ना, S for surface, A for area. तो आप जो भी चाहो लिख सकते हो, अलग-अलग पुस्तक में अलग-अलग चीजें दी होती हैं, ठीक है। तो ये हम लोगों ने छोटा सा क्षेत्रफल लिया। अब इस क्षेत्रफल के लिए हम लोग क्या करेंगे, पृष्ठीय आवेश घनत्व ज्ञात करेंगे। तो उस छोटे से क्षेत्रफल के लिए हम लोगों को आवेश जब ज्ञात हो जाएगा तो हम लोग उसका पूरे, उसका क्या करेंगे, समाकलन कर देंगे, तो हम लोगों को पूरे पृष्ठ के लिए ज्ञात हो जाएगा। बात समझ में आ रही कि नहीं? ऊपर से उड़ के जा रही होगी तो प्लीज थोड़ा सा बैक कर लो और सुन लो, ठीक है। क्या करना है हम लोगों के यहाँ पर, पूरे सतह के लिए अगर हम लोगों को कुल आवेश ज्ञात करना है ताकि हम लोग इस सतह के कारण इस पी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र ज्ञात कर सके, ठीक है। तो उसके लिए हम लोगों को क्यों आपकी आवश्यकता होगी, तो उसके लिए हमने क्या किया है, एक छोटा सा क्षेत्रफल लिया है। उस छोटे से क्षेत्रफल के लिए पहले हम लोगों ने ज्ञात किया, उस छोटे से क्षेत्रफल के लिए पहले हम लोगों ने क्या ज्ञात किया, आवेश ज्ञात किया। तो वो आवेश हम लोग कैसे ज्ञात करेंगे, पृष्ठीय आवेश घनत्व की सहायता से ज्ञात करेंगे, जिसको हम लोग क्या करते हैं, सिग्मा से प्रदर्शित करते हैं। अब जैसे कि यहाँ पर जो आकृति है वो कैसी है, पृष्ठीय क्षेत्रफल आकृति है, मतलब कि यहाँ पर क्या है, पृष्ठीय आकृति है जिसका हमारे पास क्या होता है, क्षेत्रफल होता है। तो पृष्ठीय आवेश घनत्व हम लोगों का यहाँ पर कैसे निकल जाएगा, यहाँ पर आवेश, आवेश बटे क्या हो जाएगा, मान लो कि हम लोग चलो ए ले लेते हैं, एरिया बराबर, तो ये क्यू बटे ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा, क्यू बटे ए। तो भाई ये चीज आप लोगों को आगे भी काम आएगी, पृष्ठीय आवेश घनत्व, तो इस चीज लोगों को याद रख लेना कि सिग्मा बराबर क्या होता है, क्यू बटे ए होता है, ठीक है। अब यहाँ से जैसे अब हम लोगों को क्या चाहिए कि अब जाहिर सी बात है यार, यहाँ पर हम लोगों को छोटे से, छोटे से क्षेत्रफल के लिए कैलकुलेट करना है, तो छोटा सा क्षेत्रफल आप लोगों का डी ए हो जाएगा और उस छोटे से क्षेत्रफल पर आवेश कितना हो जाएगा, इस छोटे से क्षेत्रफल पर आवेश जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो केवल एक ही आवेश रखा हुआ है, बाकी में देखो कितने सारे आवेश जो मैंने ग्रीन कलर से बनाए हुए हैं। तो बिल्कुल ऐसे कलरफुल बनाओगे तो आप लोगों को डिफरेंसेस भी पता चलेंगे। तो बहुत अच्छे नोट्स आप लोग इस तरीके से कलरफुल बना सकते हो ताकि आप लोगों को डिफरेंस पता चले, ठीक है। और इसमें कोई अलग से कोई दिमाग नहीं लगाना है, बस प्रैक्टिस चाहिए, कर लो ताकि आप लोगों को पढ़ने में इजी हो, इंटरेस्टिंग भी लगता है। कोई भी सुंदर चीज अच्छी लगती है तो नोट्स अच्छे होंगे, सुंदर दिखेंगे तो आप लोगों को भी अच्छा लगेगा। नोट्स कैसे बनाना है तो इसके लिए भाई आप लोग को जो भी मैं बताती हूँ, जो भी मैं बोलती हूँ उसको ध्यान से सुना करो। एक बार में नहीं समझ में आता है तो बैक करके देख लिया करो, ठीक है, बैक करके देख लिया करो, या तो फिर क्लास खत्म होने के बाद आप लोग एक बार दोबारा सुन लिया करो, ठीक है। और जो सुन रही बोल रही हूँ ना उसको समझने में ज्यादा फोकस करो, करो, जो कि लिख रही हूँ ना वो तो आप लोगों को समझ में आएगा ही, पर मैं जितना बोल रही हूँ उतना मैं लिख नहीं पाऊंगी, है कि नहीं, जितना मैं बोल रही हूँ उतना मैं लिख नहीं पाऊंगी, क्योंकि इसलिए आप लोगों को सुनने पे फोकस होना चाहिए। तो आप लोगों का एकदम सिंगल फोकस होना चाहिए उस समय जब मैं बोल रही होती हूँ, थ्योरी समझा रही होती हूँ, तो कि आप लोगों को कान खुले रखना है, ध्यान से, बहुत ध्यान से, बहुत अच्छे से सुनना है, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर हम लोगों को पृष्ठीय आवेश घनत्व छोटे से क्षेत्रफल के लिए थोड़ा सा आवेश मिलेगा, तो यहाँ पर एक्चुअली में क्या मिल जाएगा हम लोगों को, यहाँ पे डी क्यू बराबर सिग्मा डी ए, ठीक है। अब जाहिर सी बात है अगर हम लोगों को पूरे सतह के लिए चाहिए, ठीक है, पूरे सतह के लिए अगर आवेश का वितरण चाहिए, क्या चाहिए, आवेश का वितरण, अब ये आवेश का वितरण हमको चाहिए क्यों होगा, क्योंकि हम लोगों को क्या करना होता है, पी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करना होता है, जो करेंगे हम लोग आगे गॉस का नियम में जब हम लोग उसके अनुप्रयोग पढ़ेंगे तब करेंगे, ठीक है। तो फिलहाल हम लोग आवेश का वितरण ही कैलकुलेट कर रहे हैं, तो ये वितरण कैसे कैलकुलेट हो पाएगा, इसका हम लोग क्या करेंगे, समाकलन करेंगे, ठीक है। इसका क्या करेंगे, समाकलन करेंगे। देखो मैं यहाँ पे बोर्ड पे ही लिख दे रही हूँ, इलेबोरेट करके लिख दे रही हूँ, जो भी मैंने कहा उसको मैंने यहाँ पर लिख दिया है, प्रॉपर हो सके आप लोगों को दिमाग में अच्छे से घुस जाए। तो यहाँ पर अगर हम लोग समाकलन करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, डी क्यू, और ये क्या हो जाएगा, सिग्मा। और सिग्मा तो एक कांस्टेंट राशि है, नियत राशि है, इसीलिए मैं उसको समाकलन से बाहर निकाल के रख दे रही हूँ। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी ए, ठीक है, डी ए क्षेत्रफल के रिस्पेक्ट में हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, समाकलन कर रहे हैं छोटे से क्षेत्रफल के रिस्पेक्ट में। अब समाकलन करके हम लोगों को इस पूरे पृष्ठ का आवेश निकल जाएगा, पूरे पृष्ठ का आवेश यहाँ पर निकलेगा, तो ये क्या हो जाएगा, क्यू हो जाएगा, क्यू सिग्मा ये इस तरीके से, ठीक है। तो ये हम लोगों को पृष्ठीय आवेश वितरण प्राप्त हो गया। क्या प्राप्त हो गया, पृष्ठीय आवेश वितरण प्राप्त हो गया। इसको बिल्कुल आप लोग बॉक्स बना करके लिख सकते हो। ये क्या है, हमारा पृष्ठीय आवेश वितरण है। इसका इस्तेमाल हम लोग विद्युत क्षेत्र ज्ञात करने के लिए करेंगे, ठीक है। यहाँ पर हम लोगों को देखो रेखीय आवेश वितरण मिल गया था, इसको भी बढ़िया बॉक्स बना के लिख लो, ठीक है। तो दो चीजों के लिए तो हम लोगों को मिल गया, रेखीय आवेश वितरण, पृष्ठीय आवेश वितरण। अब हम लोगों को क्या चाहिए, आयतन आवेश वितरण चाहिए। क्या चाहिए अब हम लोगों को, आयतन आवेश वितरण, ठीक है। अब हम लोगों ने रेखीय आवेश घनत्व देखा, पृष्ठीय आवेश घनत्व देखा। अब हम लोग क्या देखेंगे, आयतन आवेश घनत्व के लिए हम लोगों को जरूरत होगी किसकी, हम लोगों को जरूरत होगी आयतन, आयतन आवेश वितरण के लिए हम लोगों को जरूरत होगी आयतन आवेश घनत्व की, जिसको हम लोग किससे प्रदर्शित करेंगे, आयतन आवेश घनत्व को हम लोग प्रदर्शित करेंगे क्या, रो से, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, आर एच ओ, रो, ठीक है। Physics पढ़ते पढ़ते आप लोगों को रोना आ जाता है ना, वो वाला रोना नहीं है, रो है, प्रोनाउंसिएशन बिल्कुल ऐसे है। और Physics पढ़ते पढ़ते रोना आप लोगों को आना नहीं चाहिए, ठीक है। रोना गाना बंद करो, चुपचाप स्मार्टली वर्क करो, फोकस करो यार। ये एज में मतलब ऐसा फीलिंग आ सकता है आप लोगों को, बट आप लोगों को ना अपनी, आपको अपने इमोशंस को कंट्रोल में रखना होगा। ये कितना ज्यादा जरूरी है ये आप लोगों को तब समझ में आएगा जब आप इसको रियल लाइफ में यूटिलाइज करोगे। सोच नहीं सकते, पिछले क्लास में ही मैं आप लोगों को रियल लाइफ एप्लीकेशंस दिखाई थी। अब आप कभी सोचे थे कि प्रिंटर मशीन में, जेरोक्स कॉपी में पूरा विद्युत क्षेत्र का कॉन्सेप्ट लगता है, है, है कि नहीं? सोचे नहीं होगे ना। इसी तरीके से ये सारे कॉन्सेप्ट आप लोगों के मेडिकल इक्विपमेंट जितने भी इस्तेमाल होते हैं ना, उन सारी चीजों में भी इस्तेमाल होते हैं, ठीक है, वहां पर भी यूटिलाइज होते हैं। तो बहुत सारे इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है भाई, इसके बिना दुनिया चल ही नहीं सकती है, ठीक है, इनके बिना दुनिया चल ही नहीं सकती है। बहुत बेसिक चीजें हैं, इनको समझना बहुत जरूरी है। अगर आप साइंस के स्टूडेंट हो तो कल को आपको ये सारी चीजें काम आने वाली है।
ठीक, तो आयतन आवेश घनत्व रो होता है, ठीक है। अब हम लोगों को इसके लिए रो चाहिए, तो अगर हम लोगों को रो चाहिए तो यहाँ पर चलो भाई रो निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर का जो रो होगा, आयतन आवेश घनत्व, घनत्व का बेसिक क्या है, द्रव्यमान बटे आयतन, जब आयतनिक सरफेस हो तो, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर आप लोगों को एक सरफेस बना देती हूँ। तो मान लो एक आयतनिक सरफेस लेते हैं, तो हो सकता है कि आप लोग यहाँ पर एक गोला ले लो, ठीक है। मैंने यहाँ पर एक घन लिया है, ठीक है, घन भी क्या है, आयतन है, मतलब कोई भी आयतन सरफेस ले सकते हो, जरूरी नहीं है आयतनिक, मतलब कि कोई भी आयतनिक आकृति ले सकते हो, जरूरी नहीं है कि आप घन लो, आप जो है गोला भी ले सकते हो। गोला मतलब कि स्फेयर है ना, स्फेयर मतलब बॉल की आकृति का कुछ भी ले सकते हो। वहां पर मान लो कि आवेश का वितरण जो है इस तरीके से समान रूप से सब तरफ है, क्या है, समान रूप से अगर सब तरफ है, और हम लोगों को मान लो कि क्या करना है, इस आयतनिक आकृति के लिए, इस आयतनिक आकृति के लिए हम लोगों को आयतन आवेश वितरण निकालना है, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इस पूरे, इस पूरे आकृति में अगर हम लोगों को आवेश का वितरण ज्ञात करना है तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, देखो जब रेखीय में रेखा था तो अब हम लोगों ने वहां पर छोटी सी, छोटा सा लंबाई लिया था डी, डी, डी एल, ठीक है। और जब देखो छोटा सा लंबाई लिया था डीएल, है कि नहीं, डीएल लिया था। अब जैसे कि जब पृष्ठीय था तो हम लोगों ने छोटा सा सरफेस या पृष्ठ माना था। अब जैसे कि यहाँ पर हमारे पास क्या है, यहाँ पर हमारे पास आयतन है, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर छोटा सा आयतन लेंगे। क्या करेंगे हम लोग, छोटा सा आयतन लेंगे। मान लो कि मैं ऐसा आयतन ले रही हूं जहां पर केवल एक आवेश आ जा रहा है, ठीक है। इस पूरे छोटे से घन के अंदर एक धन आवेश है, दिख पा रहे होगे आप लोग, एक धन आवेश जो है इसके अंदर समाया हुआ है इस तरीके से, ठीक है। अब इसके कारण अगर मान लो कि इससे आर दूरी पर हम लोगों को क्या करना है, एक जो पी बिंदु पर है इस पर आप लोगों को अगर विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करने की जरूरत पड़ेगी, जो कि हम लोग आगे, आगे के टॉपिक्स में करेंगे, तो उसके लिए हम लोगों को आवेश चाहिए होगा, जो कि हम लोगों का मतलब इस छोटे से छोटे से आयतन के लिए आवेश होगा, हाँ, छोटे से आयतन के लिए आवेश यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये मतलब ये तो पूरे के लिए हो जाएगा क्यू, छोटे से आयतन के लिए यहाँ पर जो आवेश हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, डी क्यू हो जाएगा। यहाँ पर का जो आवेश लिख देती हूं मैं, यहाँ पर जो होगा वो क्या होगा, डी क्यू, क्या होगा, डी क्यू, ठीक है, डी क्यू होगा। छोटी छो, छोटा सा छे, छोटा सा आयतन है, जाहिर सी बात है, ठीक है। अब यहाँ पर छोटा सा आ, मतलब यहाँ पर आवेश तो डी क्यू होगा और इसका छोटा सा आयतन अगर हम लोगों को लिखना है तो उसको हम लोग क्या लिखेंगे, डी वी लिखेंगे। वी को हम लोग आयतन को प्रदर्शित करते हैं, वी से हम लोग क्या करते हैं, आयतन को प्रदर्शित करते हैं, और इस पूरे के लिए आयतन हमारा क्या हो जाएगा, कैपिटल वी, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों का जो आयतनिक आवेश घनत्व है ये क्या हो जाएगा, क्यू बटे वी, ठीक है, आयतन मतलब कि आवेश बटे आयतन, आवेश बटे, जैसे द्रव्यमान बटे आयतन नॉर्मल घनत्व होता है, वैसे ही यहाँ पे आवेश बटे आयतन हम लोगों ने लिया है, क्योंकि यहाँ पर जो हमारा द्रव्य इस पदार्थ के अंदर जो द्रव्यमान में उपस्थित है, है ना, वो क्या है, आवेश उपस्थित है। यहाँ पर जो द्रव्यमान है किसके कारण है, आवेश के कारण है, है ना, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन्स जो भी हो, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे धन आवेश है सारे के सारे, ठीक है, तो इसलिए हम लोगों ने क्या किया है, द्रव्यमान की जगह आवेश, और यहाँ पर हमारा जो आकृति है वो आयतनिक है, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पर आयतन लिया। अब मान लो कि उस छोटे से आयतन के लिए मेरे को निकालना हो आवेश घनत्व, तो उसके लिए मैं क्या करूंगी, यहाँ पर डी क्यू लिख दूंगी, आयतन को क्या लिख दूंगी, डी वी लिख दूंगी। तो यहां से मेरे को क्या मिल जाएगा, आवेश मिल जाएगा, उस छोटे से आयतन का आवेश मिल जाएगा मेरे को, क्या मिल जाएगा, रो और डीवी। अब मान लो कि मेरे को इस पूरे सतह के लिए निकालना है, क्या करना है मेरे को, पूरे पूरे आयतन के लिए कुल आवेश, ठीक है, पूरे आयतन के लिए कुल आवेश। तो वही वही कहानी, वही पुरानी कहानी, क्या करेंगे, दोनों तरफ हम लोग समाकलन कर देंगे, डी क्यू बराबर रो, तो ये क्या हो जाएगा, डीवी। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये कैपिटल क्यू निकल जाएगा, मान लो कि इसको इस तरीके से ही लिख देती हूँ, और ये रो और ये डीवी। तो इसको भी बिल्कुल आप लोग बॉक्स बना के लिख सकते हो। ये आप लोगों का क्या मिल गया, आयतन आवेश वितरण, ठीक है, आयतन आवेश वितरण मिल गया। इसका इस्तेमाल आप लोग कब करोगे, इसका इस्तेमाल आप लोग करोगे गॉस के नियम के अनुप्रयोग पढ़ोगे जब, तब वहां पे भी हम लोगों के मतलब कि अनुप्रयोग होंगे, वो एक रेखा, एक सतह और एक, एक आयतन के लिए हम लोगों को विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करना होगा। अभी हम लोगों ने आवेश का कैलकुलेशन सीखा है, जिसका आवेश का कैलकुलेशन हम लोगों ने आयतन आवेश घनत्व या फिर पृष्ठीय आवेश घनत्व या फिर रेखीय आवेश घनत्व की सहायता से हम लोगों ने किया, ठीक है। अब हम लोग ये समझ में आ गया बिल्कुल, और ये इसका समराइज मैं फिर से कर देती हूँ, ये चीज जो मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में बताई थी, ठीक है। तो यहाँ पर इस छोटे से क्षेत्र के लिए ये डी क्यू लिखा हुआ है, किसके लिए लिखा हुआ है, इस छोटे से क्षेत्र के लिए डी क्यू लिखा हुआ है। अगर हम लोग इसका समाकलन कर देंगे तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा, सॉरी क्षेत्र नहीं है यहाँ पर रेखा है, ठीक है, क्षेत्र नहीं है यहाँ पर रेखा है। इसी तरीके से ध्यान रखना है, मैंने बाई मिस्टेक गलत बोल दिया था यहाँ पर। यहाँ पर छोटे से रेखा के लिए हम छोटे से रेखा के लिए हम लोगों को आवेश का वितरण प्राप्त हुआ। इस पूरी रेखा के लिए अगर हम लोगों को रेखीय आवेश वितरण प्राप्त करना है तो उसके लिए हम इसका समाकलन किए और हम लोगों को यहाँ पे क्या प्राप्त हुआ, रेखीय रेखीय आवेश घनत्व गुणनफल समा डी इस डी एल का समाकलन कर देंगे तो ये क्या मिल जाएगी, पूरी रेखा, पूरी रेखा के लिए हम लोगों को आवेश का वितरण जो है वो मिल जाएगी। इसी प्रकार से हम लोगों को यहाँ पर डी क्यू, यहाँ पर क्या मिला, इस छोटे से इस छोटे से क्षेत्रफल के लिए, छोटे से पृष्ठ के लिए हम लोगों को यहाँ पर आवेश का वितरण प्राप्त हुआ। और पूरे सतह के लिए अगर हम लोगों को चाहिए यहाँ पर, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर इस क्षेत्रफल का जो है क्या कर देंगे समाकलन, छोटे से क्षेत्रफल का हम लोग समाकलन कर देंगे तो पूरे क्षेत्रफल के लिए हम लोगों को आवेश का वितरण प्राप्त हो जाएगा। उसी तरीके से यहाँ पर क्या करेंगे, आयतन का करेंगे, तो आयतन का करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रो, और ये समाकलन dv, ठीक है, इस तरीके से यही तो मिला था हम लोगों को, बिल्कुल एकदम क्लियर हो गया। बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जिसमें हम लोगों ने आवेशन की विधियों के बाद जो है पूरा आवेश का वितरण सतत समान रूप से चारों तरफ हुआ था, उस आवेश का अब हम लोग कैलकुलेशन करना सीख लिए, है कि नहीं, सीख लिए कि नहीं। चलो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हम लोगों को पढ़ना है विद्युत फ्लक्स के बारे में। तो भाई बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत इंटरेस्टिंग है, क्योंकि इसके पहले आप लोगों ने क्या पढ़ा था, विद्युत क्षेत्र पढ़ा था। क्या पढ़ा था भाई, विद्युत क्षेत्र। जब आप लोगों ने विद्युत क्षेत्र का टॉपिक पढ़ा, ठीक है, तो थ्योरी पढ़ने में तो आप लोगों को बहुत मजा आया, पर आ, मतलब जो डेरिवेशन का पार्ट था उसमें आप लोग बोर हो गए, ठीक है, तो ऐसा होना नहीं चाहिए। वैसे आगे के टॉपिक में मतलब डेरिवेशन इतने है ही नहीं, दो तीन लाइन के डेरिवेशन से सारी मतलब कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्ट सीखने में तो मजा आता है, है ना। तो यहाँ पर विद्युत क्षेत्र आप लोगों ने पढ़ा, तो वहां पे आप लोगों ने एक धन आवेश जब देखा था तो उससे इस तरीके से आप लोगों ने बाहर निकलती हुई रेखाएं देखी थी, बल रेखाएं, ठीक है, जो अपने विद्युत क्षेत्र में निकल रही थी, ठीक है। ये किस तरह थी, जैसे कि मान लो कि क्या है, मान लो कि कोई बल्ब है, क्या है, मान लो कि कोई बल्ब है, तो बल्ब से क्या होता है, बल्ब से चारों तरफ क्या होता है, प्रकाश जो है वो फैलता है, है ना, प्रकाश फैलता है। उसी तरीके से यहाँ पर क्या हो रहा था, यहाँ पर एक आवेश से भी क्या हो रहा था, चारों तरफ जो है प्रकाश फैलते हुए दिखाई दे रहा था, बाहर निकलते हुए दिखाई दे रहा था। और यहीं पर मान लो कि अगर हम लोग क्या करते, ऋण आवेश ले लेते, तो हमको क्या दिखाई दे रहा था, अंदर की तरफ बल रेखाएं आती हुई दिखाई दे रही थी, जिसको हम लोग विद्युत बल रेखाएं या फिर विद्युत क्षेत्र रेखाएं कहते हैं। और ये जितने क्षेत्र में जो है प्रभाव, इसका जो प्रभाव क्षेत्र होता है जिसमें जो है कोई और आवेश क्या करेगा, मान लो कि कोई और आवेश जित, जितने प्रभाव क्षेत्र में बल का अनुभव करेगा, ठीक है, वो क्या कहलाएगा, उसका विद्युत क्षेत्र कहलाता है। वो क्या कहलाता है, उस आवेश का विद्युत क्षेत्र कहलाता है। ये हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अब विद्युत फ्लक्स किसको बोलते हैं, तो भाई ये बल रेखाएं तो हम लोगों ने पढ़ ली थी, है ना, और इसके प्रभाव क्षेत्र को हम लोगों ने विद्युत क्षेत्र का नाम दे दिया था, जहां पर भी जो है दूसरा आवेश उसके कारण बल का अनुभव करता था, ठीक है। अब बारी आती है इनकी गिनती करने की। बारी क्या आती है, इनकी गिनती करने की, इन बल रेखाओं को गिनने की, ठीक है, क्योंकि हम लोग कैलकुलेशन ही पढ़ रहे हैं अभी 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 हम लोगों ने आवेश का कैलकुलेशन पढ़ा था। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर बल रेखाओं की गिनती करेंगे। क्या करेंगे, बल रेखाओं की गिनती करेंगी। तो इन बल रेखाओं की जो संख्या है, ठीक है, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ बिल्कुल आप लोगों के लिए, है ना, बल रेखाओं की संख्या, बल रेखाओं की संख्या, यही आप लोगों का विद्युत फ्लक्स कहलाती है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, विद्युत फ्लक्स कहलाती है, जिसको हम लोग प्रदर्शित करते हैं फाई से। किससे प्रदर्शित करते हैं, फाई। इसको क्या बोलते हैं, फाई बोलते हैं, ठीक है, फाई बोलते हैं। जैसे आज की क्लास में हम लोगों ने लैम्डा देखा, सिग्मा देखा और रो देखा। अब हम लोग एक नई भौतिक राशि देख रहे हैं फाई, है ना। ये एक अदिश राशि है, यह एक अदिश राशि है, ठीक है, इसका कैलकुलेशन हम लोग करेंगे तो हम लोगों को मिलेगा दो सदिशों का अदिश गुणनफल हमें प्राप्त होगा। कैसे होगा वो हम लोग देखेंगे। थ्योरी समझ में आई कि नहीं, कि यहाँ पर इस शब्द का मतलब समझ में आया कि नहीं, विद्युत फ्लक्स किसको बोल रहे हैं, विद्युत फ्लक्स किसको बोल रहे हैं, ठीक है। तो बल रेखाओं की जो संख्या होगी उसी को हम लोग विद्युत फ्लक्स बोल रहे हैं। और अच्छे से इसको हम लोग समझ लेते हैं। जैसे कि मान लो कि यहाँ पर मैं एक छोटा सा पृष्ठ लेती हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैं क्या लेती हूँ, एक छोटा सा पृष्ठ, मान लो कि ये क्या है, ए वन है, और यहाँ पर मैं एक दूसरा बड़ा सा पृष्ठ लेती हूँ, क्या लेती हूँ, दूसरा सा बड़ा सा पृष्ठ लेती हूँ, यहाँ पर क्या है, ए टू है, ठीक है। अब हम लोगों ने क्या देखा था, इस तरीके से बल रेखाएं निकलती हुई देखी थी हम लोगों ने, है ना। तो इन बल रेखाओं को अगर इस तरीके से मैं समान रूप से, इसको क्या बोलते हैं, एक समान विद्युत क्षेत्र, इसको क्या बोलते हैं, एक समान विद्युत क्षेत्र। एक समान विद्युत क्षेत्र क्यों बोलते हैं इसको, क्योंकि यहाँ पर देखो बल रेखाएं जो है एक दूसरे के समानांतर समान रूप से है, ठीक है। तो विद्युत फ्लक्स का इस्तेमाल, कॉन्सेप्ट समझने के लिए इस तरीके से हम लोग क्या करेंगे, एक समान विद्युत क्षेत्र का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इस तरीके से क्या बना देती हूँ, बल रेखाएं बना देती हूँ, बल रेखाएं इस तरीके से मैंने बना दिया, ठीक है। दो सतहें हैं हमारे पास, ए वन और ए टू, क्या है, दो सतहें हमारे पास हैं, ये है क्या हमारी ए वन, ठीक है, ये हमारी एक सतह है। ग्रीन कलर से बस मैं यही दिखाना चाहती हूँ कि वे वो है एक पूरी सतह है, ठीक है। तो अब आप लोग यहाँ से क्या देख पा रहे हो कि ये जो ए वन सतह लिए हो, ठीक है, इससे जो है ये जो बल रेखाएं येलो कलर की मैंने बनाई है, येलो कलर की ये बल रेखाएं कितनी पास हो रही हैं, चार बल रेखाएं, चार बल रेखा किसको क्रॉस कर रही है, क्रॉस कर रही है, है ना, क्रॉस कर रही है मतलब कि काट के जा रही है किसको, ए वन को, है ना, ए वन सतह को, किसको, ए वन सतह को चार बल रेखाएं क्रॉस करके जा रही है। यहां पर ए टू सतह पर देखो कितनी बल रेखाएं क्रॉस करके जा रही है, एक दो तीन चार पांच छह, ठीक है। तो यहां पर छह बल रेखाएं, ठीक है, छह विद्युत बल रेखाएं हैं, है ना, विद्युत बल रेखाएं ए टू सतह को पार कर रही हैं, है ना, क्या कर रही हैं, पार कर रही हैं, ठीक है। जितनी बल रेखाएं यहां पर सतहों को पार कर रही है तो इसका आप लोग कंक्लूजन देख पाओगे कि जो हमारा दूसरा सतह है, ठीक है, वहां पर जो विद्युत फ्लक्स है वो क्या होगा, यहाँ पर विद्युत फ्लक्स ज्यादा होगा, कैसे, विद्युत अ, मतलब कि हमारी पहली सतह की तुलना में, क्योंकि ज्यादा बल रेखाएं हैं, संख्या है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो कैलकुलेशन है यही हमारा क्या कहलाता है, विद्युत फ्लक्स कहलाता है। बिल्कुल इसकी परिभाषा आप लोगों को नोट करवा दूंगी, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। कॉन्सेप्ट समझ में आया कि नहीं आप लोगों को, विद्युत फ्लक्स क्या होता है, बिल्कुल समझ में आया कि नहीं, आ गया सभी को समझ में? जल्दी से कमेंट्स करके मुझे बताओ, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, है ना। यहां पर क्या निकल रही है, यहां पर बल रेखाएं जो है वो क्षेत्रफल को पार करके निकल रही है। ए क्या है यहाँ पर, क्षेत्रफल है। बिल्कुल बहुत अच्छे से डायग्राम नीट एंड क्लीन आप लोग बिल्कुल बना सकते हो, फटाफट से एकदम फास्ट क्विकली बना लो डायग्राम।
जल्दी से बना लो। यहाँ पर ये लिख लो कि ये जो है वो क्या है, बल रेखाएं हैं, ठीक है। अब इसको परिभाषित अगर करोगे तो लिखवा तो दूंगी, पर यहाँ पे परिभाषा समझ लो, ठीक है, परिभाषा समझ लो। क्या लिखा हुआ है कि इस विद्युत क्षेत्र में क्या है, ये जो ई विद्युत क्षेत्र है हमारे पास, इस विद्युत क्षेत्र में जो इस पृष्ठ पर जो बल रेखाएं जो है वो जो काटती हुई जा रही हैं, ठीक है, इनकी संख-, इन बल रेखाओं की संख्या ही हमारी क्या कहलाती है, इन बल रेखाओं की संख्या ही हमारी विद्युत फ्लक्स कहलाती है। इतना अगर क्लियर हो गया होगा तो हम लोग विद्युत फ्लक्स के प-, प्रकार भी पढ़ेंगे, पर उससे पहले आप लोगों को जल्दी से एकदम क्विकली कमेंट्स करके सारी चीजें बता देनी है कि आप लोगों को समझ में आया कि नहीं, आया कि नहीं, आ गया ना, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को, ठीक है, ये समझना है कि यहाँ पर जो बल रेखा, अ, मतलब यहाँ पर जो हम लोगों को विद्युत फ्लक्स फाई मिल रहा है, ये किस, किन दो चीजों पर डिपेंड कर रहा है, ये डिपेंड कर रहा है कि कितने क्षेत्रफल से जा रहा है और कितनी बल रेखाएं गुजर रही है, ठीक है। किन दो चीजों पर डिपेंड कर रहा है, एक तो डिपेंड कर रहा है कि कितने क्षेत्रफल से जा रहा है और कितनी बल रेखाएं जा रही है, ठीक है। तो दो चीजों के ऊपर डिपेंड कर रहा है, दो चीजों के ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो अगर हम लोगों को यहाँ से अगर विद्युत फ्लक्स चाहिए तो यहां से अगर हम लोग इस समीकरण एक और समीकरण दो को अगर हम लोग मर्ज कर देंगे तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा, विद्युत फ्लक्स का सूत्र जो है आगे चल के मिल जाएगा। यहाँ पर दोनों ही ये क्या है, सदिश राशियां हैं, परंतु हमारा विद्युत फ्लक्स जो होगा वो क्या होगा, अदिश होगा, ठीक है। तो बिल्कुल आप लोगों को मैं तीसरा यहाँ पर मिल जाएगा आप लोगों को, टोटल फाई बराबर क्या मिल जाएगा, टोटल फाई समानुपाती मिल जाएगा आप लोगों को दो सदिशों का, दो सदिश विद्युत क्षेत्र और क्षेत्रफल का अदिश गुणनफल, ठीक है, दो सदिशों का अदिश गुणनफल, ये आप लोगों को क्या मिल जाएगा, तीसरा समीकरण मिल जाएगा दोनों को कंबाइन करके, ठीक है। अब इसको हम लोग आगे देख लेते हैं, आगे देखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे क्या मिला हम लोगों को, फाई समानुपाती है, किस किस पर निर्भर करता है, विद्युत बल रेखाओं पर निर्भर करता है और क्षेत्रफल पर निर्भर करता है, जिस क्षेत्रफल से बल रेखाएं जो है क्रॉस होकर के निकल के जा रही है। दोनों ही क्या राशियां हैं, दोनों ही यहाँ पर सदिश राशियां हैं, सदिश सदिश, ठीक है। परंतु यहाँ पर जो विद्युत फ्लक्स है वो हमारा कैसा है, अदिश है। आप लोगों ने ग्यारहवीं में कार्य के बारे में भी पढ़ा होगा, वो भी क्या था, दो सदिशों का अदिश गुणनफल था, बल और विस्थापन दोनों ही सदिश राशियां थी जिसका हम लोगों को अदिश गुणनफल फल प्राप्त हो रहा था। तो बिल्कुल आप लोगों ने वेक्टर, अ, मैथमेटिक्स आप लोगों ने वे-, अ, सदिश गणित आप लोगों ने पढ़ा होगा, वहां पे आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है। अब ये हो गया, ये अब, अब यहाँ पर मान लो जैसे कि अब हम लोगों के पास अलग-अलग आकृतियां हैं ना, जैसे हम लोगों ने तीन प्रकार की आकृति देखी, एक रेखा देखी, एक सतह देखा और एक हम लोगों ने क्या देखा, आयतन देखा, है ना, एक क्या देखा हम लोगों ने, आयतन देखा। तो इन अलग-अलग प्रकार के, इन अलग-अलग प्रकार की आकृतियों के लिए हम लोगों को विद्युत फ्लक्स कैलकुलेट करना होगा। इसी कैलकुलेशन को हम लोग गॉस के नियम में समझेंगे। यहाँ पर हम लोग विद्युत फ्लक्स को अभी और अच्छे से समझ लेते हैं। ये जस्ट मैंने आप लोगों को समझाने के लिए यहाँ पर लिंक करके बता दिया।
ठीक है। अब ये देखो दो सद, जैसे कि यहाँ पर क्या है कि दो सदिशों का अदिश गुणनफल होगा, ठीक है, दो सदिशों का क्या होगा, अदिश गुणनफल होगा। तो जैसे कि मान लो कि मैं यहाँ पर एक आकृति ले लेती हूँ, मान लो कि मैंने यहाँ पर क्या ले लिया, एक सतह ले लिया, मान लो, ठीक है, मैंने एक सतह ले लिया, सतह से यहाँ पर क्या हो रही है, सतह से यहाँ पर बल रेखाएं इस तरीके से गुजर रही हैं, ये क्या है, हमारी बल रेखाएं हैं, ठीक है। अब अगर मान लो कि हम लोगों को इसके लिए कैलकुलेट करना है, तो जैसे कि आप लोगों ने आयतनिक आवेश वितरण आप लोगों ने देखा था, तो वहां पर आप लोगों ने देखा था हम लोग क्या कर रहे थे, छोटा सा हिस्सा ले रहे थे, क्या कर रहे थे, छोटा सा हिस्सा ले रहे थे, ठीक है। और इस छोटे से क्षेत्रफल को हम लोग क्या बोलेंगे, डी ए बोलेंगे, इस छोटे से क्षेत्रफल को हम लोग डी ए बोलेंगे। और इस छोटे से क्षेत्रफल के लिए आ, इस छोटे से क्षेत्रफल के लिए हम लोग आवेश का वितरण कैलकुलेट कर रहे थे। उसी प्रकार से यहाँ पर भी हम लोग क्या करेंगे, इस छोटे से क्षेत्रफल के लिए ही हम लोग जो है मतलब यहाँ पर फ्लक्स कैलकुलेट करेंगे। क्या करेंगे, फ्लक्स कैलकुलेट करेंगे। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो सबसे पहले तो हमारी ई की दिशा जो है वो क्या है, इस तरीके से ई की दिशा है, ठीक है। मान लो कि ये जो हमारा छोटा सा क्षेत्रफल है, इसके लिए हम लोगों को निकालना पड़ता है क्या, क्षेत्रफल सदिश। क्या निकालना पड़ता है, क्षेत्रफल सदिश, क्योंकि क्षेत्रफल यहाँ पर आपकी सदिश राशि है, ठीक है। और अच्छे से मैं यहाँ पर डायग्राम बना के आप लोगों को एक बार दोबारा से बता देती हूँ, इस तरीके से तिरछा डायग्राम बना के बता देती हूँ मैं। यहाँ पे मैंने सीधा, क्योंकि देखो आप सतह को कैसे भी रख सकते हो, आप सतह को ऐसे भी रख सकते हो, ऐसे भी रख सकते हो, ऐसे भी रख सकते हो, कैसे भी रख सकते हो। जब हम लोग न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करते हैं तो आप लोगों को न्यूमेरिकल में इस तरीके से सीधी सतह नहीं मिलेगी, बल रेखाएं जो है विद्युत क्षेत्र जो है एक समान विद्युत क्षेत्र मिलेगा आप लोगों को, पर जो सतह है वो एक समान विद्युत क्षेत्र में आप लोगों को इस तरीके से भी मिल सकती है, आप लोगों को सतह जो है इस तरीके से मतलब सोई हुई भी मिल सकती है, इस तरीके से खड़ी भी मिल सकती है, आड़ी भी मिल सकती है, कैसे भी मिल सकती है। तो जैसे कि मान लो कि इस तरीके से आप लोगों का सतह होगा और यहाँ से अगर विद्युत बल रेखाएं क्रॉस कर रही होगी तो हम लोगों को सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर जो छोटा सा क्षेत्रफल जो हम लोग लेंगे, ठीक है, इस छोटे से क्षेत्रफल के लिए हम लोगों को क्षेत्रफल सदिश ज्ञात करना होगा। इस क्षेत्रफल सदिश को हम लोग क्या लिखते हैं, डी ए सदिश लिखते हैं। और ये क्या हो गया आप लोगों का, ई हो गया, है ना। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर क्या हो रहा है, इन समानांतर बल रेखाएं जो है, ये जो समानांतर बल रेखाएं हैं, ठीक है, इन समानांतर बल रेखाओं की दिशा कैसी है, ये देखो इस तरीके से है। और यहाँ पर जो क्षेत्रफल है, तो क्षेत्रफल सदिश को हमेशा हम लोग कैसा लेते हैं, अभिलंबवत लेते हैं। कैसा लेते हैं, अभिलंबवत लेते हैं, ठीक है, कैसे लेते हैं, अभिलंबवत, ठीक है। किसके अभिलंबवत, तो ये जो है वो कैसे है, क्षेत्रफल सदिश सतह के अभिलंबवत। कैसी है, सतह के अभिलंबवत, ठीक है, सतह के अभिलंबवत। और यहां पर जो बल रेखाएं क्रॉस करके जा रही है, ठीक है, ये बल रेखाएं ये कैसी है, ये जो बल रेखाएं हैं विद्युत क्षेत्र रेखाएं, ये भी कैसी है, सतह के अभिलंबवत है, ठीक है, सतह के अभिलंबवत ही है, ठीक है। चलो, तो यहाँ पर अगर मान लो कि इस छोटे से क्षेत्र के लिए, क्षेत्र के फल के लिए अगर आप लोगों को विद्युत फ्लक्स अगर कैलकुलेट करना है, ठीक है, तो ये विद्युत फ्लक्स को आप लोग लिख लोगे फाई, ठीक है। अब यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, ई ए। अब ये हो जाएगा क्या, यहाँ पर मान लो कि इन दोनों के बीच में यहाँ पर क्या बन रहा है, कोण बन रहा है। आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पर इन दोनों के बीच में जो गैप है वो क्या है, मान लो कि ये थीटा कोण है, ठीक है। अब ये थीटा कोण है, अब पर हम लोगों को यहाँ पर जब हम लोगों को फ्लक्स कैलकुलेट करना है तो हम लोगों को दोनों चीजें क्या चाहिए, एक ही दिशा में चाहिए होंगी। दोनों चीजें क्या चाहिए होगी, एक ही दिशा में चाहिए होगी। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इस क्षेत्रफल सदिश का सदिश घटक लिख लेंगे। तो इस तरीके से विद्युत क्षेत्र की दिशा में इसका जो घटक है वो क्या हो जाएगा, यहाँ पर डेल्टा ए कॉस थीटा। क्या हो जाएगा, डेल्टा ए कॉस थीटा। तो फिर यहाँ से आप लोगों का यहाँ पर जो है ये क्या लिखा जाता है, डेल्टा ए कॉस थीटा लिखा जाएगा। ये क्या लिखा जाएगा, डेल्टा ए कॉस थीटा। तो यहाँ पर इसको हम लोगों को डेल्टा फाई ही लिख लेते हैं। डेल्टा फाई क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि हम लोग छोटे से क्षेत्रफल के लिए विद्युत फ्लक्स कैलकुलेट कर रहे हैं। तो ये हम लोगों को सूत्र मिला, मान लो इसको हम लोग समीकरण चार मान लेते हैं। ये हमारा छोटे से क्षेत्रफल के लिए विद्युत फ्लक्स। अगर पूरी सतह के लिए हम लोगों को विद्युत फ्लक्स कैलकुलेट करना है तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर यहाँ पर इसका हम लोग समाकलन कर देंगे। समाकलन करने से हम लोगों को क्या प्राप्त हो जाएगा, पूरे सतह के लिए हम लोगों को विद्युत फ्लक्स प्राप्त हो जाएगा। ये समाकलन डेल्टा फाई बराबर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये भी समाकलन हो जाएगा, ठीक है, कॉस थीटा। ये ए यहाँ पर मिस हो गया, ठीक है। सो ये टोटल फाई हम लोगों का कैलकुलेट हो जाएगा। क्या समाकलन जो है वो कैसा होगा, पृष्ठीय समाकलन होगा, ठीक है। और ये हो गया E delta A cos theta. Theta के कुछ अलग अलग मान हो सकते हैं, थीटा बराबर जीरो, थीटा बराबर 90 डिग्री। तो भाई इस चीज के लिए हम लोग जो है आगे की क्लास में, आने वाली क्लास में जो है इसका आगे का डिटेल हम लोग पढ़ेंगे। अभी हम लोगों को विद्युत फ्लक्स के प्रकार भी पढ़ना है, कोशिश किया था मैंने आज की क्लास में ज्यादा से ज्यादा चीजें कवर हो जाएं, ठीक है। तो ये तो सबसे पहले ये जो हम लोगों को सूत्र मिला है ये फाइनल हम लोगों का जो है इस सतह के लिए फ्लक्स का सूत्र है। इसको आप लोग बॉक्स बना के लिख सकते हो, बिल्कुल विद्युत फ्लक्स का सूत्र है। अब हम लोगों ने अब हम लोगों को देखना है कि गॉस का नियम। तो जब मैंने आप लोगों को विद्युत फ्लक्स पढ़ाया तो वहां पर जो सूत्र बताया, ठीक है, वहां से हम लोगों ने स्विच कर दिया था गॉस के नियम में। तो गॉस के नियम में हम लोगों को क्या मिल रहा था, यहाँ पर फाई बराबर इस तरीके से किसी बंद पृष्ठ का अगर हम लोग क्या कर रहे थे, समाकलन कर रहे थे ई डी ए, ठीक है, बंद पृष्ठ का क्या कर रहे थे, समाकलन कर रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों को क्या मिलता है, गॉस का नियम मिलता है। अब देखो होता क्या है कि जैसे कि पहले तो हम लोगों ने क्या किया कि किसी भी सतह के लिए देखा, ये सतह की आकृति कुछ भी हो सकती है, ठीक है, सतह की आकृति कुछ भी हो सकती है, आकृति कुछ भी हो सकती है, और इस पर जो मतलब कि बल रेखाएं जो गुजरती है उसकी संख्या पर जो है हमारी फ्लक्स की वैल्यू जो है निर्भर कर रही थी। पर अगर हमारे पास कोई बंद पृष्ठ हो तो पूरे बंद पृष्ठ के लिए हम लोगों को कैलकुलेट करना होगा, तो इसको सर्कुलर इंटीग्रेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सर्कुलर इंटीग्रेशन, ठीक है, क्या बोलते हैं, सर्कुलर इंटीग्रेशन।
अब जैसे कि मान लो कि मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पर मान लो कि मैं एक कोई स्फीयर ले रही हूँ, क्या ले रही हूँ, एक गोला ले रही हूँ, एक चालक गोला। जैसे कि आप लोगों ने आवेशन की विधियों में गोला लिया था, वहां पर चालक गोले को क्या किया था, आवेशित किया था, ठीक है। क्या किया था हम लोगों ने, आवेशित किया था। तो अगर मुझे इस चालक गोले पर अगर क्या करना है, अगर हम मुझे पूरा इस चालक गोले की सतह पर फ्लक्स कैलकुलेट करना है, तो सबसे पहले आवेश के वितरण में हम लोगों ने ये देखा था कि क्या होता है कि पूरा का पूरा जो आवेश है वो कहाँ पर चला जाता है, पूरा का पूरा आवेश जो है वो सतह पर समान रूप से वितरित हो जाता है। एक समा सतत आवेश वितरण में हम लोगों ने देखा था। अब यहाँ पर जो है आवेश जो है सतह पर वितरित हो जाता है, तो हम लोग क्या करेंगे, मान लो कि ये जो गोला है वो पूरा मतलब बॉल की तरह है, जो फुटबॉल का बॉल होता है उसी तरीके से, चपटा गोला, वृत्त नहीं है, ठीक है, क्या है, गोला है। अब इसके मान लो कि मैं इसके ऊपरी सतह पर यहाँ पर कहीं पर क्या करती हूँ, ऊपरी सतह पर जैसे कि एक छोटा सा हिस्सा लेती हूँ, ठीक है, इस छोटा सा इस एक छोटा सा हिस्सा लेती हूँ, जैसे कि अभी हम लोगों ने सीखा था किसमें, अभी अभी हम लोगों ने सीखा था जब हम लोग विद्युत फ्लक्स कैलकुलेट कर रहे थे, तो इस सतह पर ये मान लो कि बल रेखाओं की दिशा जो है, बल रेखाओं की दिशा यूं इस प्रकार से है, ये बल रेखाओं की दिशा हो गई। और बल रेखाओं की दिशा में ही मान लो कि मैं यहाँ पर क्या करती हूँ, ये सतह मैं इस प्रकार से लेती हूँ कि ये जो सतह का अभिलंबवत जो आता है वहां पर इसका क्षेत्रफल सदिश जो होगा वो इस तरीके से होगा। क्षेत्रफल सदिश ये क्या हो गया आप लोगों का, क्षेत्रफल हो गया छोटा सा, और ये जो डी ए सदिश के रूप में लिखा है ये क्या हो गया, इसका क्षेत्रफल सदिश हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर मान लो कि मुझे फ्लक्स कैलकुलेट करना है, तो ठीक पहले की तरह ही मैं कैलकुलेट करूंगी। क्या हो जाएगा, फाई बराबर इसका क्या हो जाएगा, बंद पृष्ठ का समाकलन, है ना, बंद पृष्ठ का एस जो है पृष्ठ को प्रदर्शित करता है, ये बंद को प्रदर्शित करता है, इसका समाकलन हो जाएगा आप लोगों का ये डी ए, ठीक है। तो ये क्या हो गया, इस चालक गोले के लिए छोटे से हिस्से के लिए, है ना, क्या हो जाएगा ये छोटे, मतलब ये पूरे हिस्से के लिए है, है ना, पूरे हिस्से के लिए, पूरी सतह के लिए है, ठीक है। अब यहाँ पर ये कैलकुलेशन हम लोग कैसे करेंगे कि आ, मतलब कि इसको आगे कैसे कैलकुलेट करेंगे। देखो हम लोगों को क्या है, विद्युत क्षेत्र का सूत्र पता है, क्या पता है, विद्युत क्षेत्र का सूत्र पता है, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन क्यू बटे आर का वर्ग, ठीक है, क्यू बटे आर का वर्ग। तो मान लो कि ये जो आ, गोला है इसकी त्रिज्या क्या है, आर है, क्या है इसकी त्रिज्या, आर है, ठीक है। अब इसकी त्रिज्या आर हो गई, ठीक। अब हम लोगों को क्या करना है, इस आर त्रिज्या के गोले में हम लोगों को फ्लक्स कैलकुलेट करना है। तो विद्युत क्षेत्र का मान तो हम लोगों को पता ही है। यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग जो है विद्युत क्षेत्र का मान जो है वो क्या कर सकते हैं, रख सकते हैं, ठीक है। आ, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फाई बराबर, फाई बराबर ये हो जाएगा सर्कुलर समाकलन, ठीक है, और ये हो जाएगा एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट और ये हो जाएगा क्यू बटे आर का वर्ग, ठीक। अब ये क्या है, डी ए जो है, है ना, डी ए जो है वो डी ए ही रहेगा, ठीक। अब होगा क्या, यहाँ पर देख पा रहे हो कि यहाँ पर जो आवेश है उसकी संख्या निश्चित है, इसकी त्रिज्या भी क्या है, निश्चित है, एक, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट तो अपने आप में ही नियतांक है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इस समाकलन से, इस सर्कुलर समाकलन से इन सारी नियत राशियों को बाहर निकाल सकते हैं। तो इसको बिल्कुल मैं बाहर निकाल करके क्या करती हूँ, लिख देती हूँ। ये क्या हो जाएगा, आर का वर्ग, और यहाँ पर केवल और केवल समाकलन किसका हो जाएगा, यहाँ पर समाकलन हो जाएगा केवल और केवल इस क्षेत्रफल सदिश का समाकलन हो जाएगा। किसका समाकलन हो जाएगा, क्षेत्रफल सदिश का। अब किसी भी गोले का जो एरिया होता है, क्षेत्रफल, ठीक है, गोले का क्षेत्रफल क्या होता है, गोले का क्षेत्रफल बताओ भाई, ज्यामिति पढ़े हो, गोले का क्षेत्रफल क्या होता है, क्या होता है गोले का क्षेत्रफल, जल्दी से कमेंट करके बताओ। अभिषेक, अभिषेक, सिमर, प्रिया, पावनी, बेटा जल्दी से जल्दी फटाफट से बताओ क्या होता है चार पाई आर का वर्ग। ठीक है, यहाँ पे हम लोगों ने त्रिज्या स्मॉल are ली है तो मैं स्मॉल are लिख रही हूँ, चार पाई आर का वर्ग। तो जब हम लोग क्या करेंगे, इसका समाकलन करेंगे तो इस पूरे गोले का जो सरफेस है वो क्या आ जाएगा, चार पाई आर का वर्ग आ जाएगा। ठीक है, सो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ फाई बराबर क्या हो जाएगा, क्यू बटे चार पाई आर का वर्ग एप्सिलॉन नॉट, और यहाँ पर हो जाएगा चार पाई आर का वर्ग। देख पा रहे हो आप लोग, है ना। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, सीधा सीधा ये जो राशियां हैं, ये, ये जो हिस्सा है, ये पूरा हिस्सा क्या हो रहा है, कैंसल आउट हो रहा है, और हम लोगों को यहाँ पे क्या मिल जाएगा, क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट. क्या मिल जाएगा, क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट. तो यहाँ से क्या हो जाएगा हमारा फाई बराबर क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट. क्या हो जाएगा, फाई बराबर क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट. बिल्कुल बॉक्स बना करके लिख लो, बहुत सारा स्टार मार्क लगा लो, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। इससे रिलेटेड थ्योरी क्वेश्चन, इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल, सारी चीजें आप लोगों को एग्जाम में पूछी जाती है। क्या करी जाती है, एग्जाम में पूछी जाती है। ठीक है, तो ये जल्दी से नोट डाउन कर लो। हम लोगों ने क्या देखा, ये हम लोगों ने गॉस के नियम के आधार पर, गॉस के नियम के आधार पर किसी बंद पृष्ठ के लिए, यहाँ पर लिख देती हूँ मैं, किसी बंद पृष्ठ के लिए हम लोग कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं विद्युत फ्लक्स, ये इसका कैलकुलेशन हम लोगों ने देखा। ठीक है, जल्दी से नोट कर लोगे तो मुझे कमेंट्स में लिख करके बता दो, कमेंट्स में लिख करके बता दो जल्दी से फटाफट। यहाँ पर हम लोगों ने जब विद्युत क्षेत्र देखा था तो विद्युत क्षेत्र के बारे में भी हम लोगों ने देखा था कि ये जो विद्युत क्षेत्र है वो किस पर निर्भर करता है, यहाँ पर आर के वर्ग पर निर्भर करता है। ठीक है, यहाँ पर जो हम लोगों को फाई का मान मिला है, यहाँ पर क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट, तो आप लोग देख पा रहे हो कि ये जो फाई है वो आर पर डिपेंड नहीं कर रहा है। ठीक है, आर पर नॉट डिपेंडेंट. ठीक है, नॉट डिपेंडेंट का मतलब ये है कि आर पर डिपेंड नहीं कर रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर जो हम लोगों को सूत्र मिला तो ये विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र तो जरूर डिपेंड करेगा किस पर, विद्युत क्षेत्र डिपेंड करेगा ये जो है मतलब कि उस गोले की त्रिज्या पर, पर यहाँ पर ये जो फ्लक्स का मान है वो बिल्कुल भी इसकी त्रिज्या पर डिपेंड नहीं करता। मतलब यहाँ पर कंक्लूजन क्या निकलता है कि बंद पृष्ठ के लिए हम लोग क्या करते हैं, जब बंद पृष्ठ के लिए जब हम लोग फ्लक्स कैलकुलेट करते हैं तो वो आकृति पर निर्भर नहीं करता है। ये क्वेश्चन आ सकता है, ये बिल्कुल क्वेश्चन पूछा जाता है, आकृति पर निर्भर नहीं करता। ठीक है, आकृति पर निर्भर नहीं करता, नहीं करता तो किस पर निर्भर करता, आकृति पर निर्भर नहीं करता है तो किस पर निर्भर करता है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो कि एप्सिलॉन नॉट जो है वो क्या है, निर्वात की विद्युतशीलता है। क्या है, यहाँ पे लिख देती हूँ, एप्सिलॉन नॉट जो है वो निर्वात की विद्युतशीलता है। इसका मान क्या होता है, फिक्स्ड होता है, है ना, आठ दशमलव आठ पांच गुणा दस की घात माइनस बारह, ये आप सभी को पता है, इसका मान जो है फिक्स्ड होता है। तो यहाँ पर किस पर डिपेंड कर रहा है, सिर्फ इस आवेश पर डिपेंड कर रहा है कि इस गोले के अंदर इसके सतह पर कितना आवेश है। ठीक है, कितना आवेश है इस पर डिपेंड कर रहा है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि आकृति पर निर्भर नहीं है गॉस के नियम के अनुसार। तो ये किस पर निर्भर है कि किसी भी सतह के अंदर कितना आवेश जो है एनक्लोज्ड है। एनक्लोज्ड का मतलब क्या हो गया यहाँ पे, एनक्लोज्ड का मतलब मैं आप लोगों को समझा देती हूँ। मान लो कि ये सतह है, ठीक है, मान लो कि ये सतह है, अब इसके अंदर मान लो कि प्लस क्यू आवेश है, एक माइनस क्यू आवेश है, एक प्लस क्यू आवेश है, एक माइनस क्यू आवेश है, एक प्लस क्यू आवेश है। ठीक है, तो यहाँ पर जो एनक्लोज्ड होगा वो क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो क्यू एनक्लोज्ड है वो कुल आवेश है। कितना है कुल आवेश, जो आवेशों की योज्यता में आप लोगों ने पढ़ा था ना, आवेशों की योज्यता में जो आप लोगों ने पढ़ा था वो, तो यहाँ पर कुल आवेश कितना हो गया, प्लस क्यू। ठीक है, तो यहाँ पर ये किस पर डिपेंड कर रहा है, केवल इन इसके अंदर जितना भी आवेश है। मान लो कि मैं बाहर में ऐसे कुछ आवेश बना देती हूँ, ठीक है, बाहर में कुछ आवेश बना देती हूँ, तो ये बाहर के आवेश पर बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करेगा, क्योंकि हम लोग बंद पृष्ठ के लिए निकाल रहे हैं। तो पृष्ठ के अंदर कुल कितना आवेश है, सिर्फ और सिर्फ इस बात पर जो है आप लोगों की निर्भरता जो है वो रहती है। सभी को क्लियर है गाइस? सभी को एकदम clear? Very good, very good, बहुत अच्छे बच्चे हो आप लोग, बहुत अच्छे बच्चे हो। ठीक है, तो जो बच्चे पढ़ाई में ध्यान देते हैं वो बच्चे मुझे बहुत पसंद है। ठीक है, क्या है वो बच्चे मुझे बहुत ज्यादा पसंद है। ठीक, चलो अब ये तो हो गया। अब इसके अलावा जैसे कि हम लोगों ने फाई बराबर ये निकाला, ठीक, एक और फाई बराबर हम लोगों ने क्या पढ़ा था इसके पहले, फाई बराबर ई ए है ना, फाई बराबर ई ए पढ़ा था। अगर यहाँ पे कॉस थीटा है तो अगर क्या हो जाएगा, थीटा बराबर शून्य हो जाएगा। ठीक है, थीटा बराबर शून्य हो जाएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये ई ए हो जाएगा। अगर यहाँ पर थीटा बराबर क्या हो जाता, 90 डिग्री हो जाता, तो कॉस 90 का मान कितना होता है, जीरो होता है, तो यहाँ पे फाई बराबर क्या हो जाता, शून्य हो जाता। ठीक है, तो ये जो हम लोगों का ये वाला केस है, ठीक है, ये वाला जो केस है हमारा फाई बराबर ई ए, ठीक है, तो यहाँ से हम लोगों को थीटा बराबर शून्य के लिए क्या आता है, फाई बराबर ई ए आता है। और यहाँ पर भी हम लोगों ने थीटा बराबर शून्य लेके ही कैलकुलेट किया था, आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पे क्या था, थीटा बराबर शून्य था। अगर थीटा बराबर कुछ एंगल का मान रहा तो कुछ नहीं, सिंपली कॉस थीटा का मान रख देंगे और कुछ नहीं करेंगे, ठीक है। पर यहाँ पर ये जो दो चीजें हैं, ठीक है, दो चीजें आप लोगों को ध्यान देनी है, ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा। इन दोनों चीजों को अगर देखोगे तो मैं बिल्कुल यहाँ पर लिख दे रही हूँ, जैसे कि यहाँ पर क्या है, फाई बराबर क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट और यहाँ पे क्या है, फाई बराबर ई ए, ठीक है। तो यहाँ से, यहाँ से मैं मान लो कि ई ए बराबर क्या लिख सकती हूँ, क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो सकता है, अगर मैं यहाँ पर क्षेत्रफल का परिमाण को इधर नीचे पक्षांतर कर दूं, ये हो जाएगा एप्सिलॉन नॉट ए, ठीक है, एप्सिलॉन नॉट ए। तो इसका मतलब हम लोगों को क्या निष्कर्ष निकलता है कि जो हम लोग गॉस के नियम पढ़ रहे हैं, जो गॉस का नियम जो पढ़ रहे हैं, ठीक है, अभी तक जो भी हम लोगों ने गॉस का नियम पढ़ा, तो यहाँ से हम लोगों का कॉन्सेप्ट शुरू हुआ था कि कितनी बल रेखाएं जो है किसी सतह से पास हो रही है। अब हम लोगों को बंद सतह के लिए देखना था, जैसे कि यहाँ पर ये जो घन है, ये घन भी क्या है, एक तरह से बंद सतह है, ठीक है, क्या है, एक तरह से एक तरह से बंद सतह ही है, ठीक है। तो बंद सतह के लिए जब हम लोगों को विद्युत फ्लक्स का कैलकुलेशन करना हुआ था, तब हम लोगों ने गॉस के नियम का इस्तेमाल किया था, विद्युत फ्लक्स और सतत आवेश वितरण वाले कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल किया था। और यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, फ्लक्स का कैलकुलेशन करने के लिए हम लोगों को इसके अंदर कितना आवेश का जो वितरण है, जो हम लोगों ने आवेश का वितरण पढ़ा था, उसकी आवश्यकता हम लोगों को पड़ेगी। और हम लोग इससे क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग तीन चीज तीन चीज कैलकुलेट कर रहे हैं। एक तो हम लोग क्यू एनक्लोज्ड कैलकुलेट कर रहे हैं, ठीक है, क्यू एनक्लोज्ड कैलकुलेट कर रहे हैं। तो हम लोगों ने जो है रेखीय आवेश वितरण, पृष्ठीय आवेश वितरण और हम लोगों ने आयतनिक आवेश वितरण, तीन आवेश वितरण देखे थे। तो तीनों प्रकार की अलग-अलग अलग-अलग सतहों के लिए वहां पर जो है आवेश का वितरण जो है कैलकुलेट किया जा सकता है। उसकी सहायता से हम लोग यहाँ पर विद्युत फ्लक्स का कैलकुलेशन कर पाएंगे। और साथ ही साथ गॉस के नियम का जो उपयोग है, अनुप्रयोग, वहां पर हम लोग क्या कर सकते हैं, विद्युत क्षेत्र भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो तीन चीजों की कैलकुलेशन हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं, ठीक है। तो जो हम लोगों ने अभी अभी सीखा उसके अकॉर्डिंग ये हमारे जो है कार्ल फ्रेडरिच गॉस जी हैं, ठीक है, साइंटिस्ट हैं हमारे, जिन्होंने हमें इस गॉस का नियम देखा दिया। और जो गॉस का नियम अभी अभी हम लोगों ने सिद्ध किया उसकी परिभाषा देख सकते हो। गॉस के परिभाषा के अनुसार मैं एक बार एक्सप्लेन कर देती हूँ आप लोगों को, ठीक है। गॉस का जो प्रमेय है, वैद्युत क्षेत्र के कारण किसी बंद पृष्ठ कैसे निर्गत विद्युत फ्लक्स तथा उस पृष्ठ के परिबद्ध कुल विद्युत आवेश के बीच संबंध है, ठीक है। किसके किसके बीच संबंध है, विद्युत फ्लक्स, कितना विद्युत फ्लक्स जो है जा रहा है, कितना विद्युत फ्लक्स है वो बल रेखाओं की संख्या के ऊपर निर्भर कर रहा था। और किसका रिलेशन है ये, विद्युत आवेश कितना है उस सतह पर, क्यू एनक्लोज्ड कितना है, क्या है, क्यू एनक्लोज्ड कितना है, इस पर जो है वो क्या कर रहा है, निर्भर कर रहा है। तो इस इस नियम के अनुसार, इस नियम के अनुसार क्या हो रहा है यहाँ पर, किसी विद्युत क्षेत्र में स्थित, जैसे कि कोई भी विद्युत क्षेत्र है तो किसी भी विद्युत क्षेत्र में स्थित बंद पृष्ठ से, ठीक है, किसी विद्युत क्षेत्र में स्थित, ये क्या हो गया, ये बंद पृष्ठ, ठीक है, तो बंद पृष्ठ से संपूर्ण विद्युत फ्लक्स का मान, मतलब कि फाई का मान, उस पृष्ठ द्वारा, उस पृष्ठ द्वारा कुल आवेश, कुल आवेश, क्यू एनक्लोज्ड मतलब कि कुल आवेश, उस पृष्ठ द्वारा परिबद्ध कुल आवेश का एक बटे एप्सिलॉन नॉट गुना होता है। मतलब कि हम लोगों को क्या मिला, इस विद्युत क्षेत्र में अगर कोई बंद पृष्ठ रखा हुआ है तो इस पृष्ठ के अंदर कितना कुल आवेश है, कितना कुल आवेश है, इसका एक बटे एप्सिलॉन नॉट गुना क्या मिला हम लोगों को, विद्युत फ्लक्स का मान मिला। यही मिला, यही मिला। इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, फाई बराबर क्यू एनक्लोज्ड बटे एप्सिलॉन नॉट. यही क्या है आप लोगों के गॉस का नियम है। तो परिभाषा अगर आप लोगों को लिखने के लिए बोला तो इस तरीके से लिखोगे। समझ में पूरा आ गया, सभी को आ गया? जल्दी से कमेंट करके बताओ आया कि नहीं आया। भाई आना चाहिए, नहीं आया तो वीडियो को दोबारा देखना, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोगों को नेक्स्ट आगे क्या समझना है, देखो बहुत इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीजें मैं आप लोगों को बता रही हूँ। गॉस का नियम आप लोग समझ तो रहे हो, हर एंगल से समझा रही हूँ। क्यों? क्योंकि आप लोगों को कंपटीशन एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना है तो आपको जो है किसी भी कॉन्सेप्ट का हर एंगल पता होना चाहिए। जैसे कि मैंने अभी अभी आप लोगों को बताया था कि हम लोगों को क्या मिल रहा था, फाई बराबर क्या मिल रहा था, यहाँ पे लिख देती हूँ मैं, फाई बराबर क्यू एनक्लोज्ड है ना, किसी सतह के अंदर कितना कुल आवेश है और उसके एप्सिलॉन नॉट गुना, एक बटे एप्सिलॉन नॉट गुना होता है। इसका मतलब जो है ये जो है आकृति पर निर्भर नहीं कर रहा है। तो उसका एग्जाम्पल मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। जैसे यहाँ पे दो आकृतियां हैं, दो आकृतियां क्या है, ये पहला गोला है आप लोगों का, ठीक है, पहला गोला, और ये क्या है आप लोगों का दूसरा गोला है, दूसरा गोला। दोनों की त्रिज्या क्या है, अलग अलग है, एक की त्रिज्या आर वन और दूसरे की त्रिज्या are to है, ठीक है। अब इन दोनों दोनों गोले के अंदर क्या है, केवल और केवल एक आवेश है। यहाँ पर कितना आवेश है, केवल और केवल ये देखो एक आवेश है, ठीक है, एक आवेश है, ठीक। तो यहाँ पर, यहाँ पर अगर हम लोग दोनों ही सतह के लिए अगर फ्लक्स कैलकुलेट करेंगे तो दोनों ही की सतह के लिए हमारा जो फ्लक्स होगा वो क्या होगा, क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट होगा, क्योंकि ये आकृति पर निर्भर नहीं कर रहा है। इस डायग्राम से क्या हो रहा है, प्रूफ हो रहा है। अब यहाँ पर ये देखो, ये वाला जो डायग्राम है, देखो ये क्या है, आ, मतलब हम लोगों ने ये परिभाषा में पढ़ा था ना कि आ, जो विद्युत क्षेत्र के कारण यहाँ पर क्या हो रहा था, विद्युत क्षेत्र में स्थित बंद पृष्ठ, ठीक है, विद्युत क्षेत्र में स्थित बंद पृष्ठ पर निर्गत विद्युत फ्लक्स का मान उस पर द्वारा परिबद्ध कुल आवेश का एक बटे एप्सिलॉन नॉट गुना होता है। तो देखो यहाँ पर क्या है, ये बंद पृष्ठ है, है, है कि नहीं, जल्दी से बताओ, कमेंट करो, बंद पृष्ठ है, यस या नो, बंद पृष्ठ है, यस या नो? यस, बंद पृष्ठ है, ठीक है। इससे क्या हो रही है, बल रेखाएं गुजर रही है, बल रेखाएं गुजर रही है, यस या नो? यस, यस, ठीक है। तो क्या जो इस बंद पृष्ठ पर है, जो बल रेखाएं जितनी गुजर रही है, तो इस पर फ्लक्स का मान क्या होगा? फ्लक्स होगा या नहीं होगा? यस या नो? जल्दी से बोलो, फ्लक्स होगा या नहीं होगा? जल्दी से। नो, नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पर जो आवेश है वो क्या है, इस बंद पृष्ठ से बाहर है। अगर इस बंद पृष्ठ के अंदर आवेश होता, ठीक है, तब यहाँ पर क्या होता, विद्युत फ्लक्स का मान होता। पर यहाँ पर बंद पृष्ठ के अंदर कोई आवेश नहीं है, बंद पृष्ठ के अंदर कोई आवेश नहीं है। बल रेखाएं गुजर जरूर रही है, पर हम लोगों ने परिभाषा में क्या पढ़ा था कि बल रेखाएं गुजरती तो जरूर है बंद पृष्ठ से, पर उस पर परिबद्ध कुल आवेश का, ठीक है, उस पर परिबद्ध कुल आवेश का, तो इस बंद पृष्ठ के अंदर कोई आवेश है ही नहीं, तो वहां पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो विद्युत फ्लक्स का मान है वो क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, क्योंकि कोई आवेश जो है इस पृष्ठ के अंदर नहीं है। ठीक, अब जैसे कि ये वाला डायग्राम देखो, बी डायग्राम आप लोग देखो, यहाँ पर ये क्या है, ये भी जो है ये एक बंद पृष्ठ है, क्या है, एक बंद पृष्ठ है। अब बताओ मुझे यहाँ पर, यहाँ पर फ्लक्स का मान क्या होगा, जल्दी से कमेंट करके बताओ। देखो यही छोटी-छोटी चीजें आप लोगों को एग्जाम में मार्क्स दिलाएगी। जल्दी से बताओ, इस बंद पृष्ठ के अंदर फ्लक्स होगा कि नहीं, यस या नो, यस या नो, जल्दी कमेंट्स। नो, इस बंद पृष्ठ के भी अंदर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि देखो यहाँ पर दो आवेश है, एक धनात्मक आवेश है और एक क्या है, ऋणात्मक आवेश है। तो यहाँ पर इस ध-, एक धनात्मक आवेश और एक ऋणात्मक आवेश, तो यहाँ पर जो कुल आवेश है, ठीक है, कुल आवेश, कुल आवेश क्या हो जाएगा यहाँ पर, एक धन आवेश और एक ऋण आवेश, तो कुल आवेश क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। और कुल आवेश शून्य हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर, यहाँ पर जो फ्लक्स का मान है, यहाँ पर भी फ्लक्स का मान क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, क्योंकि हम लोगों ने परिभाषा में क्या पढ़ा है, पृष्ठ द्वारा परिबद्ध कुल आवेश। क्या पढ़ा बेटा, पृष्ठ द्वारा परिबद्ध कुल आवेश। तो कुल आवेश तो है ही नहीं भैया, कुल आवेश तो जीरो हो गया, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फ्लक्स का मान भी शून्य हो जाएगा। अब जल्दी से तीसरा वाला बताओ। देखो तीसरा वाले में दो सतह है, देखो इसी तरीके से तीसरे वाले में भी क्या है, दो सतह है, एक गोलीय सतह है और एक जो है वो गोलीय सतह नहीं है। अब यहां पर बताओ फ्लक्स का मान होगा कि नहीं, क्विकली, दो पृष्ठ है वहां पर, एस वन और एस टू, जल्दी से कमेंट्स, जल्दी क्विकली। तो भाई यहाँ पर फ्लक्स का मान होगा, फ्लक्स का मान क्या होगा, क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट होगा, क्योंकि अंदर में क्या है, एक धनावेश है, ठीक है। तो आकृति पर निर्भर नहीं करता, गोल हो चौकोन हो कुछ भी हो, निर्भर किस पर करता है कि उस सतह के अंदर, उस बंद पृष्ठ के अंदर कितना कुल आवेश परिबद्ध है, इस पर निर्भर करता है।
और आई होप कि आप लोगों को एकदम क्लियर हो गया होगा, ठीक है। हम लोगों ने जैसे कि यहाँ पर गोलीय सतह ली थी अभी, तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, इस गोले के लिए हम लोगों ने फ्लक्स कैलकुलेट करके देखा था, ठीक है। तो फाई बराबर हम लोगों को क्या मिला था, फाई बराबर क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। पर यहाँ पर हम लोगों ने गोलीय सतह लेकर के समझा जरूर, पर इसकी आकृति जो है वो कुछ भी हो सकती है। बस कंडीशन क्या है, कंडीशन ये है कि पृष्ठ जो है वो बंद पृष्ठ होना चाहिए, ठीक है, बंद पृष्ठ होना चाहिए। जैसे कि घन, घन की आकृति क्या होती है, बंद होती है, आ, मतलब पूरा चारों तरफ से पैक होता है, है कि नहीं। अब जैसे कि बॉल है ना, बॉल, फुटबॉल, ये सारी चीजें क्या होती है, एकदम पैक होती है, ठीक। तो मतलब कि इस तरीके से बंद पृष्ठ होना चाहिए। यहाँ पर जल्दी से मेरे को बताओ कि यहाँ पर क्यू एनक्लोज्ड कितना होगा, Q enclosed inside, Q inside भी लिखते हैं कभी कभी आप लोगों को पुस्तक में दिखेगा, इसका मतलब होता है इनसाइड, मतलब कि अंदर में कुल आवेश कितना है, या तो फिर क्यू एनक्लोज्ड। एनक्लोज्ड का मतलब यह है कि इसके परिबद्ध में अंदर में कितना ये एनक्लोज, मतलब कि अंदर में कितना क्लोज कर रहा है वो आवेश। तो यहाँ पर देखो Q one, Q two, Q three, Q four, Q five, सारी इतनी सारे आवेश है, पर बंद पृष्ठ के अंदर अंदर केवल तीन ही आवेश है, क्यू वन, क्यू टू और क्यू फाइव। तो यहाँ पर आप लोगों का जो क्यू एनक्लोज्ड है वो क्या हो जाएगा, क्यू एनक्लोज्ड हो जाएगा Q1 plus Q2 plus Q5। जब हम लोग जोड़ेंगे तो क्या कर, कर सकते हैं हम लोग, चिन्ह सहित जोड़ेंगे, चिन्ह सहित जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा हम लोगों का, एक प्लस क्यू हो जाएगा, यहाँ पर ही लिख देती हूँ, एक प्लस क्यू हो जाएगा, एक माइनस क्यू, दो माइनस क्यू, मतलब कि यहाँ पे माइनस क्यू, कुल आवेश क्या आएगा यहाँ पे माइनस क्यू। तो यहाँ पे फ्लक्स भी क्या हो जाएगा हमारा, माइनस क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, क्योंकि कुल आवेश हमारा माइनस क्यू आर है। अब ये जो बाहर है इसका कोई रोल नहीं है, इनका कोई रोल नहीं है, क्योंकि हम लोगों को बंद पृष्ठ के अंदर के आवेश से मतलब है, बाहर वाले आवेश से कोई मतलब नहीं है, ठीक है, कोई मतलब नहीं है। अब एक इंपॉर्टेंट बात आप लोगों को बताना चाहूंगी कि ये जो आप लोगों ने गॉस का नियम पढ़ा, ठीक है, ये जो आप लोगों ने गॉस का नियम पढ़ा, इससे पहले आप लोगों ने सतत आवेश वितरण भी पढ़ा है, जिसमें आप लोगों ने देखा है कि जो सारे आवेश हैं वो क्या हो जाते हैं, यहाँ पर सतह में एक समान रूप से वितरित हो जाते हैं, सतह में समान रूप से वितरित हो जाते हैं। अब सतह में अगर समान रूप से वितरित हो रहे हैं, इसका मतलब क्या हो रहा है, इसका मतलब क्या हो रहा है कि यहाँ पर जो केंद्र है, ठीक है, केंद्र है, इस केंद्र पर, अब जैसे कि ये जो क्यू आवेश है ना, ये भी केंद्र पर नहीं है, सतह पर है। कहाँ पर है, मतलब कि अब जैसे कि गोला है, फुटबॉल है, तो क्या होगा, उसका पूरा सतह होगा, ठीक है, तो ये भी क्या है, यहाँ पर सतह पर ही है, सतह पर ही है, ठीक है। पर अगर हम लोग केंद्र की बात करें, जैसे कि गोला, मान लो कि गोला कोई हो, अ, अभी फिलहाल मेरे को तो यहाँ पे आसपास कोई गोला नहीं दिख रहा है, बट थोड़ा सा इमेजिन आपको करना है कि अगर कोई गोला है, जैसे कि पृथ्वी है, पृथ्वी का केंद्र है, तो सतह पर ही होंगी सारी चीजें, क्या होंगी, सतह पर ही होगी। केंद्र पर यहाँ पर जो विद्युत क्षेत्र का मान है वो क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। केंद्र पर विद्युत क्षेत्र का मान शून्य क्यों हो जाता है, केंद्र पर विद्युत क्षेत्र का मान शून्य इसलिए हो जाता है क्योंकि जो विद्युत क्षेत्र हम लोगों ने पढ़ा है, ठीक है, उसका हम लोगों ने रिलेशन देखा है कि ये जो आर है वो क्या है, आवेश की दूरी है। तो आवेश की दूरी जितनी ज्यादा बढ़ेगी उतनी ज्यादा क्या हो जाएगा, विद्युत क्षेत्र का मान जो है वो शून्य हो जाएगा। और पहला ये मतलब कि ये एक पढ़ा हम लोगों ने, और दूसरा हम लोगों ने क्या पढ़ा कि जब हम लोगों ने बल रेखाएं देखी तो इस तरीके से जो बल रेखाएं होती है वो क्या होती है, इस आवेश से, धन आवेश से पूरा बाहर की तरफ निकलती है। क्या होती है, बाहर की तरफ निकलती है। अगर मान लो कि ऋण आवेश रहा, अगर मान लो कि ऋण आवेश रहा तो क्या होगा, यहां पर आकर के जो बल रेखाएं हैं वो इसके सतह के अभिलंबवत आकर के यहां पर खत्म हो जाएगी। अगर ऋण आवेश हुआ तो, अगर ऋण आवेश हुआ तो सतह पर ही आकर के खत्म हो जाएगी। अगर धन आवेश हुआ तो यहाँ पर सतह से ही लंबवत बाहर की ओर निकलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर जो अंदर का हिस्सा होता है यहाँ पर कोई भी विद्युत क्षेत्र नहीं होता, क्योंकि यहाँ पर बल रेखाएं मौजूद ही नहीं होती, बल रेखाएं मौजूद ही नहीं होती। धन आवेश सतह पर है तो सतह से ही अगर धन आवेश है तो बाहर निकल जाएंगी बल रेखाएं, अगर ऋण आवेश सतह पर है तो यहाँ पर इस सतह पर आकर के क्या हो जाएंगी, खत्म हो जाएगी, ठीक है, खत्म हो जाएगी। तो इसके अनुप्रयोग हम लोग देखेंगे तो वहां पर इस चीज को और अच्छे से हम लोग समझेंगे। और जैसे जैसे यहाँ पर बल रेखाओं की दूरी बढ़ते जाएगी, ठीक है, वैसे वैसे यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये जैसे आर वन दूरी हो गई, या are to दूरी हो गई, ये क्या हो गई, are to, are three दूरी हो गई। तो यहाँ पर जैसे जैसे दूरी बढ़ते जाएगी वैसे वैसे विद्युत क्षेत्र का मान भी जो है वो क्या होते जाएगा, कम होते जाएगा। तो ये हम लोगों ने गॉस का नियम पूरा पढ़ लिया, ठीक है, गॉस का नियम पूरा पढ़ लिया। क्या क्या देखा हम लोगों ने गॉस के नियम में? गॉस के नियम में हम लोगों ने देखा कि जो हमारा कुल फ्लक्स है बंद पृष्ठ के लिए वो क्या होता है, क्यू बटे एप्सिलॉन not होता है। और यहाँ पर जो आवेश है इसके इनसाइड में, अंदर में कितना आवेश है, कुल आवेश, ठीक है, आवेश सतह पर ही होगा पर कुल कितना आवेश है उस पर जो है निर्भर कर रहा है। इसके अलावा हम लोग यहाँ से विद्युत क्षेत्र भी कैलकुलेट कर सकते हैं इस तरीके से, क्योंकि हम लोगों ने सबसे पहले क्या कैलकुलेट किया था, फाई बराबर ई ए कैलकुलेट किया था जब थीटा बराबर कितना हो, शून्य हो, ठीक है, थीटा बराबर शून्य हो। तो इस केस में हम लोग यहाँ पर विद्युत क्षेत्र अगर कैलकुलेट करेंगे तो ये हो जाएगा क्यू बटे एप्सिलॉन not a, ठीक है। अब क्यू का मान अलग अलग होता है, जैसे कि हम लोगों ने रेखीय आवेश वितरण के लिए देखा था तो वहां पे क्या होता है, लैम्डा एल। पृष्ठीय आवेश वितरण के लिए जब हम लोगों ने देखा था तो वहां पे क्या हो रहा था, वहां पे लैम्डा बराबर क्यू बाई एल था, ठीक है, और यहाँ पर क्या था, ये ये आप लोगों का सिग्मा, ठीक है, सिग्मा ए था, नहीं यहाँ पे क्या था आप लोगों का सिग्मा बराबर क्यू बाई ए, इसका मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पर क्यू बराबर सिग्मा ए, हाँ ठीक ठीक है, ठीक है। अब नेक्स्ट जो हम लोगों ने देखा था किसके लिए, आयतनिक के लिए देखा था, तो वहां पे रो था, रो बराबर क्या था, क्यू बाई वी, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, क्यू बराबर रो वी, ठीक है। तो ये हम लोगों के लिए किसके था, रेखीय के लिए था, ये पृष्ठीय के लिए था, और ये क्या था, आयतनिक के लिए था। ये आवेश का वितरण हम लोगों ने देखा था। अब इन आवेशों का जो मान है, ठीक है, इन आवेश का मान है, जो जो हमारे पास पृष्ठ होंगे, जो भी पृष्ठ हमारे पास होंगे, उन पृष्ठ के अनुसार हम लोग इस क्यू की जगह में रख सकते हैं, ठीक है, क्यू की जगह में रख सकते हैं, वहां से भी हम लोगों को विद्युत क्षेत्र का मान जो है वो प्राप्त होगा, ठीक है। तो चलो फाइनली हम स्टार्ट करते हैं गॉस के नियम के अनुप्रयोग। क्या स्टार्ट करते हैं, गॉस के नियम के अनुप्रयोग। तो गाइस अभी तक हम लोगों ने विद्युत फ्लक्स, सतत आवेश वितरण और गॉस का नियम हम लोगों ने देखा। सतत आवेश वितरण, विद्युत फ्लक्स से हम लोगों को गॉस का नियम मिला था। अब हमको उसका क्या करना है, इस्तेमाल करना है। गॉस के नियम में हम लोगों को क्या मिला था, फाई बराबर क्यू एनक्लोज्ड बटे एप्सिलॉन नॉट, जहां पे हम लोगों ने देखा था कि ये आकृति पर निर्भर नहीं करती है, आकृति पर निर्भर नहीं करती है। और जब हम लोगों ने सतत आवेश वितरण देखा था तो वहां पर भी हम लोगों ने देखा था, क्या देखा था, एक लाइन के लिए देखा था रेखीय आवेश वितरण, एक सतह के लिए देखा था पृष्ठीय आवेश वितरण, और एक क्या देखा था हम लोगों ने, एक हम लोगों ने देखा था बंद पृष्ठ के लिए, ठीक है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, आयतनिक आवेश वितरण बोलते हैं। बंद पृष्ठ घन की आकृति भी हो सकती है या तो फिर कोई गोला भी हो सकता है, फुटबॉल की तरह का कोई गोला, ठीक है। तो ये हम लोगों ने सतत आवेश वितरण में देखा था। यही हमारे यहाँ पर, यही हम लोग क्या करेंगे, इन्हीं तीन आकृतियों पर हम लोग गॉस के नियम का जो है एप्लीकेशन देखेंगे, अनुप्रयोग देखेंगे। जैसे कि पहला अनुप्रयोग यहाँ पर क्या बोल रहा है, अनंत लंबाई के एक समान आवेशित सीधे तार के कारण, ठीक है। तो जो रेखीय आवेश वितरण हम लोगों ने पढ़ा था, ये रेखीय आवेश वितरण में क्या था, हम लोगों ने एक छोटा सा, मतलब एक हिस्सा लिया था, किसी तार का एक हिस्सा लिया था। अब हम लोग अनंत लंबाई तार पर देखेंगे, क्या करेंगे, अनंत लंबाई तार पर बिल्कुल रेखीय आवेश वितरण जो हमने पढ़ा है उसी कॉन्सेप्ट को कंटिन्यू करते हुए यहाँ पर हम लोग विद्युत फ्लक्स और विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करेंगे एक सरल रेखा के लिए या फिर एक लंबी तार के लिए, एक अनंत लंबाई की लंबी तार के लिए, ठीक। उसके बाद जो सेकंड हम लोगों ने सतत आवेश वितरण पृष्ठ के लिए देखा था, तो सेकंड अनुप्रयोग में एक समान आवेशित अनंत समतल चादर, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर क्या था, हमारा समतल पृष्ठ था, धन आवेश या ऋण आवेश दोनों ही हो सकता है। देखो कई बच्चे पूछते हैं कि मैम आप धन आवेश का वितरण वहां पर बता रहे हो, अगर वहां पर ऋण आवेश का वितरण हुआ तो, तो भाई ऋण आवेश का भी वितरण होगा। एक मैंने आप लोगों को जो बताया ना, घन के छह फलक में दो फलकों में एक में धन आवेश है एक सतह में, एक में ऋण आवेश है, तो उसी तरीके से धन और ऋण दोनों होंगे, ठीक है। तो फ्लक्स भले ही शून्य हो रहा था वहां पर, पर विद्युत क्षेत्र तो शून्य होगा नहीं। देख लो ये वाला डायग्राम जो देखे थे आज की क्लास में ही हम लोगों ने देखा, ये वाला डायग्राम जो देखा, तो यहाँ पर फ्लक्स भले शून्य हो रहा था पर यहाँ पर विद्युत क्षेत्र तो होगा ना, विद्युत क्षेत्र तो होगा, ठीक है। तो विद्युत क्षेत्र क्या होगा इसका कैलकुलेशन हम लोग पढ़ेंगे आने वाले टॉपिक्स में। I think जो आप लोगों का नेक्स्ट चैप्टर है वहां पर हम लोगों को इसको बहुत डिटेल में पढ़ना है। संधारित्र का जो टॉपिक है हमारा, वहां पर बिल्कुल एक सतह धन आवेशित और दूसरी सतह ऋण आवेशित होती ही है, ठीक है। तो बिल्कुल ये कॉन्सेप्ट वहां पर आप लोगों का इस्तेमाल होगा। कई बच्चे पूछते हैं इसलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ, ठीक है। और बहुत सारी चीजें हम लोगों ने कवर करी है। एक बार बिल्कुल मैं सारे स्लाइड्स दोबारा से प्ले कर दे रही हूँ, आप लोगों को बिल्कुल रिवाइज हो जा रहा होगा क्योंकि हम लोगों ने बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पढ़े हैं। अब अनुप्रयोग जो हम लोगों को पढ़ना है, इन अनुप्रयोग का हम लोग क्या करेंगे, बहुत क्विकली सॉल्यूशन देखेंगे, ठीक है। क्योंकि इसमें से आप लोगों का जो है ncert की बुक के अकॉर्डिंग ये दो जो है ये कंसिडर करता है, ये वाला हिस्सा जो है हो सकता है कि आप लोगों के कॉम्पिटिशन एग्जाम में पूछ दे, ठीक है।
बट अपने नए सिलेबस के अनुसार ये I think जो है हट चुका है सिलेबस से शायद, ठीक है। बट ये आप लोग फिर भी पढ़ लो, क्योंकि हो सकता है कि कंपटीशन एग्जाम में आ जाए, तो रिलेटेड ही है, छोटा सा है, पाँच दस मिनट में खत्म कर दूंगी, तो पढ़ने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, एकदम हम क्विकली पढ़ लेंगे, ठीक है, क्विकली एकदम पढ़ लेंगे, ठीक। तो ये हम लोगों का तीन है, जिसमें से सबसे पहला जो हम लोग लेंगे अनंत लंबाई की एक समान आवेशित सीधे तार, ठीक है। तो यहाँ पर जो डायग्राम आप लोग देख रहे हो इसको हम लोग समझेंगे। पहले मैं आप लोगों को बना के बता देती हूँ, क्योंकि आ, मतलब मैंने जो अभी तक एक्सपीरियंस किया, मैंने देखा है बच्चे बोलते जरूर है कि मैम लिख करके लाइए ताकि हम लोग नोट्स बना सके, या फिर डायग्राम मतलब बना हुआ लाइए। तो होता क्या है कि समझ में नहीं आता, जब one by one step by step आप कोई टीचर बना के बताता है ना चीजें, तभी समझ में आती है। एक बार मैं चीजें बना के बता दूंगी, फिर आप देखोगे तो वो चीज आप लोगों को समझ में आ जाएगी, इसलिए पहले यहाँ पर मैं बना के दिखा रही हूँ, ठीक है। तो अनंत लंबाई की एक तार ली, मान लो कि इसकी लंबाई अनंत है, ठीक है, इस तरीके से, पर पूरा अनंत तो बना नहीं सकती, बोर्ड भी हमारा लिमिटेड एरिया का है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आवेशित ये तार क्या है, आवेशित है, तो मैंने यहाँ पर क्या किया है, धन आवेशित तार लिया है। क्या लिया है, धन आवेशित तार लिया है, ठीक है। अब इस धन आवेशित तार पर मुझे क्या करना है, इस पर विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करना है, क्योंकि गॉस का नियम एक्चुअल में हम लोग विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करने के लिए ही इस्तेमाल करते हैं, पर पहले हम लोग यहाँ से क्या कैलकुलेट करते हैं, फ्लक्स कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। यहाँ से हम लोग क्या करते हैं, ये ई ए, यहाँ पर से हम लोग ई बराबर क्या कर सकते हैं, ई बराबर क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट ए, इसका ही इस्तेमाल करेंगे हम लोग तीनों अनुप्रयोग में, ठीक है, इसका ही इस्तेमाल करेंगे। बस हमारा क्यू हर बार चेंज हो जाएगा, यहाँ पर अनंत लंबाई की तार के लिए लैम्डा एल हो जाएगा, पृष्ठ के लिए हमारा सिग्मा ए हो जाएगा, और हम लोगों का जो आयतनिक पृष्ठ है उसके लिए हमारा क्या हो जाएगा, रो वी हो जाएगा, ठीक है। तो इन सब ये बेसिक कॉन्सेप्ट है जो आप लोगों के इन टॉपिक्स में इस्तेमाल होने वाले हैं। साइड में मैंने लिख दिया है, चलो वन बाय वन हम लोग समझते जाते हैं। यहाँ पर जैसे कि इसके लिए अगर हम लोगों को विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करना है तो सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पर जो है आवेश का वितरण पता होना चाहिए। क्या पता होना चाहिए, आवेश का वितरण। तो सतत आवेश वितरण हम लोगों ने पढ़ा, इतना इंपॉर्टेंट क्यों है समझ में आया? आवेश का वितरण ही नहीं पता होगा तो कैसे बात बनेगी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आवेश का वितरण हमको पता करना है, ठीक है, तो हम लोगों ने देखा था कि हम लोगों ने क्या किया था, इस तरीके से छोटा सा एरिया लेकर के आवेश का वितरण इस तार के लिए कैलकुलेट किया था। परंतु विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करने के लिए हम लोगों को क्या चाहिए, एक गॉसियन सतह चाहिए, ठीक है। क्या चाहिए हम लोगों को, एक गॉसियन सतह चाहिए। कैसे गॉसियन सतह चाहिए, तो सबसे पहले तो ये डायग्राम को मैं वापस से दोबारा बना देती हूँ, ठीक है। ये लंबी तार है, इसके लिए जैसे कि हम लोगों को विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करना है गॉस के नियम के अनु गॉस के नियम से, ठीक है, गॉस के नियम से कैलकुलेट करना है। तो हम लोगों को एक ऐसा सतह चाहिए। गॉस के नियम में हम लोगों ने क्या पढ़ा कि बंद पृष्ठ के लिए, ठीक है, बंद पृष्ठ के लिए फाई बराबर क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट होता है बंद पृष्ठ के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर इस लाइन में, इस लंबाई, अनंत लंबाई की तार में कोई मतलब कि ऐसी सतह हम लोगों को चाहिए जो इसके छोटे से एरिया, जो हम लोगों ने लिया था ना सतत आवेश वितरण में, ऐसे करके छोटा सा एरिया लिया था, ठीक है, इस छोटा सा एरिया को क्या करे, इस छोटे से एरिया को चारों तरफ से बंद कर सके, ऐसा पृष्ठ हम लोगों को यहाँ पर काल्पनिक पृष्ठ अज्यूम करना है। ठीक है, क्योंकि जैसे कि विद्युत बल रेखाएं भी काल्पनिक है आप लोगों की, यहाँ पर उसी तरीके से हम लोगों को एक गॉसियन सतह चाहिए, क्योंकि बिना सतह के हम लोग यहाँ पर कोई विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट नहीं कर सकते, कोई गॉस के नियम का फ्लक्स कैलकुलेट नहीं कर सकते। ठीक है, तो क्या करेंगे हम लोग, अब जैसे कि इमेजिन करो, जैसे कि ये मैं पेन रखी हूँ, ये पेन जो रखी हूँ आप लोगों का, मान लो कि ये तार है, अब इसको जो चारों तरफ से घेरेगा, चारों तरफ से क्या घेर सकता है इसको, चारों तरफ से इस तरीके से, अगर मान लो कि कोई सिलिंड्रिकल शेप हो, ठीक है, अगर कोई सिलिंड्रिकल शेप हो, ये ये क्या कर सकता है, इस तरीके से इसको चारों तरफ से बराबर घेर सकता है। तो ये वाला जो छोटा सा हिस्सा है इसको मैंने जूम कर दिया है, बड़ा कर दिया है। ठीक है, क्या कर दिया है, जूम कर दिया है, बड़ा कर दिया है। ठीक है, बताने के लिए, समझाने के लिए बता रही हूँ, बड़ा कर दिया है। यहाँ तक तो हम लोगों ने पढ़ लिया था, यहाँ से हम लोगों ने क्या किया था, पी बिंदु पर जो कि आर दूरी पर रखा हुआ था, ठीक है, ये यहाँ पे क्या हो गया, डी क्यू हो गया, लंबाई क्या हो गई, डी एल हो गई थी। तो यहाँ से हम लोगों ने डी क्यू बराबर, डी क्यू बराबर क्या करा था, लैम्डा डी एल, और मान लो कि पूरे लाइन के लिए था तो क्यू बराबर लैम्डा एल। ठीक है, ये हम लोगों ने सतत आवेश वितरण में कैलकुलेट किया था, इसका इस्तेमाल हम लोग यहाँ पर करेंगे। पर यहाँ पे हम लोगों को फ्लक्स निकालना है, फ्लक्स निकालना है तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो यहाँ पर हम लोगों को सतह में हम लोगों को तीन सरफेस दिख रहे हैं। कौन कौन से सरफेस दिख रहे हैं, तीन सरफेस। अब ये कैसे मैम, ये कैसे मैम, तो चलो मैं थोड़ा सा आप लोगों को डायग्राम को अच्छे से क्लियर बना के बता देती हूँ। एक सतह ये हो गई, ठीक है, एक सतह क्या हो गई, ये हो गई। ये मान लो कि ए वन सतह है, ये क्या है, ए टू सतह है। ठीक है, अब आप लोग ये देख पाओगे कि दोनों सतह का जो क्षेत्रफल है वो तो क्या होगा, बराबर ही होगा, दोनों सतह का क्षेत्रफल। अब तीसरी सतह कौन सी है, ये वाली सतह, ठीक है, ये वाली जो सतह है, ये वाली जो सतह है, ये आप लोगों की तीसरी सतह है, ये पूरा गोला होगा। ठीक है, जैसे कि मैं एक पेपर ले लेती हूँ और यहाँ पे मैं आप लोगों को पेपर से बना करके बता देती हूँ। देखो ये इस तरीके से मान लो कि कोई पेपर है, ठीक है, तो इसको मान लो कि क्या करते हैं इस तरीके से, ये दिख रहा है आप लोगों को, ये अंदर खोखला है, ये देखो खोखला, और इस तरीके से मान लो कि ये जो है ये ब्लैक कलर, आप लोगों को ब्लैक स्लाइड में ब्लैक पता नहीं दिख रहा होगा कि नहीं, अब दिख रहा है, हाँ अब बिल्कुल दिख रहा है इस तरीके से। ठीक है, तो इसके अंदर मैंने अनंत लंबाई की ता, तार डाल दी है और यहाँ पे ये सतह है, तो यहाँ पर ये जो दो गोला है ये भी सतह होगी जो उसको पूरा ढकेगा, क्योंकि हम लोगों को बंद पृष्ठ चाहिए, है कि नहीं, बंद पृष्ठ चाहिए। अरे ये क्या हो गया, आप लोगों को दिखाते दिखाते सारी चीजें ही मिट गई यहाँ तो। कोई बात नहीं, वापस ले आते हैं, आ जाओ भाई वापस आ जाओ, आ गया आ गया। ठीक है, तो तीसरी सतह कहाँ पे होगी, तीसरी सतह यहाँ पर होगी।
मतलब कि ये वाला जो हिस्सा जो पिंक कलर से, तो मैं इसको मान लो कि क्या मान लेती हूँ, ए थ्री, ए थ्री, ठीक है, एस थ्री या ए थ्री जो भी लिखना चाहो, ठीक है, A one A two A three जैसे लिखा है हम लोगों ने, वैसे ही आप लोग क्या कर सकते हो, S one S two S three भी लिख सकते हो। अलग अलग पुस्तकों में अलग अलग दिया होगा। सेल्फ स्टडी करने की आदत आप लोगों को डालनी है, क्लास अटेंड करने के बाद आप लोगों को पुस्तकें भी पढ़नी है। अब हम लोगों को क्या करना है कि इन तीन सतहों के लिए मान लो कि हम लोगों को कुल फ्लक्स चाहिए, तो सबसे पहले बात तो ये क्या हो जाएगा, phi one plus phi two plus phi three, ठीक है, तीन मतलब कि तीन सतह के लिए हम लोग फ्लक्स यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। डी फाइव भी लिख सकते हो क्योंकि हम लोग छोटा छोटा हिस्सा लेंगे यहाँ पर, छोटा छोटा हिस्सा, और उसके लिए हम लोग कैलकुलेट करेंगे। तो जैसे कि इन दो सतहों पे अगर हम छोटा छोटा हिस्सा लिए, ठीक है, तो इन दो छठों सतहों पे अगर हम छोटा छोटा हिस्सा लिए तो सबसे पहली बात कि यहाँ पर धन आवेश है इस तरीके से, तो धन आवेश के लिए यहाँ पर विद्युत बल रेखाओं की दिशा क्या हो जाएगी, ये जो है वो विद्युत बल रेखाओं की दिशा हो जाएगी। इन सतह पर मैं बना लेती हूँ, ये क्या हो जाएगा, विद्युत क्षेत्र की दिशा, ये क्या हो गई, विद्युत क्षेत्र की दिशा। इस सतह पर मान लो कि मैं ये वाला हिस्सा लेती हूँ, ठीक है, तो इस पर क्या हो जाएगी, विद्युत क्षेत्र की दिशा इस तरीके से हो जाएगी। ये येलो कलर से मैंने बना दिया विद्युत क्षेत्र की दिशा। अब हम लोगों को क्या चाहिए फ्लक्स के लिए, विद्युत फ्लक्स का जो बेसिक कॉन्सेप्ट याद करो, विद्युत फ्लक्स के बेसिक कॉन्सेप्ट से हम लोगों को यहाँ पर चाहिए होगा क्षेत्रफल सदिश। अब क्षेत्रफल सदिश हम लोग, मैंने आप लोगों को बताया था क्या होता है क्षेत्रफल सदिश जो होता है वो इस तरीके से सतह के अभिलंबवत होता है, ठीक है, इस तरीके से सतह के अभिलंबवत, यहाँ पर सतह के अभिलंबवत बाहर की ओर इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर सतह के अभिलंबवत क्या होगा, विद्युत क्षेत्र की दिशा में ही हो जाएगा। ये क्या हो गया आप लोगों का, ये क्षेत्रफल सदिश तीसरे सतह के लिए, यहाँ पे क्षेत्रफल सदिश क्या हो गया पहले सतह के लिए, और यहाँ पे ये क्या हो गया क्षेत्रफल सदिश जो है दूसरे सतह के लिए हो गया। तो जैसे कि यहाँ पर आप लोगों को क्या मिलेगा, यहाँ पर आप लोगों को फाइव वन मिलेगा, यहाँ पे फाइव टू मिलेगा, और यहाँ पे क्या मिलेगा, इधर लिख देती हूँ बाबा, फाइव थ्री मिलेगा, ठीक है। तो अब सबसे पहली बात, ठीक है, सबसे पहली बात जो बेसिक्स मैंने आप लोगों को पढ़ाया है, यहाँ पर आप लोगों को बताया था मैंने, कहाँ पे बताया था भाई, ये देखो, ये देखो, जहां पर थीटा बराबर शून्य है तो वहां पर ई ए मिलेगा, जहां पर थीटा बराबर 90 डिग्री है वहां पे हम लोगों को क्या मिलेगा, फ्लक्स जो है वो शून्य मिलेगा। अब जो ये हम लोग देख रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि तीन सतहों में से यहाँ पर का जो कोण है, यहाँ पर का जो कोण है वो 90 डिग्री है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, थीटा, यहाँ पे थीटा बराबर 90 डिग्री, थीटा बराबर क्या है 90 डिग्री, इसका मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये वाला जो फ्लक्स है फाइव टू दूसरी सतह के लिए वो शून्य हो जाएगा। ठीक इसी तरह से यहाँ पर भी क्या है, थीटा बराबर, थीटा बराबर 90 डिग्री है, ठीक है, तो यहाँ पे जो फाइव वन है वो क्या हो जाएगा, ये भी क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। और ये जो तीसरी सतह है यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर क्या है, थीटा बराबर शून्य डिग्री, थीटा बराबर शून्य डिग्री है, मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा आप लोगों का जो फाइव थ्री है यहाँ पर ई ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा, फाइव थ्री जो है, फाइव थ्री जो है ई ए हो जाएगा। तो तीन सतहों के लिए हम लोगों को यहाँ पे फ्लक्स चाहिए थे, क्या चाहिए थे, तीन सतहों के लिए फाइव बराबर phi one plus phi two plus phi three. तो हम लोगों को केवल और केवल तीसरी सतह के लिए मिला, इन दोनों सतहों के लिए हम लोगों को शून्य मिला और इसके लिए हम लोगों को क्या मिला, ई ए मिला, फ्लक्स ये, ठीक है। तो ये तो विद्युत फ्लक्स का कॉन्सेप्ट हम लोगों ने इस्तेमाल किया, ठीक है, विद्युत फ्लक्स का, परंतु बंद पृष्ठ के लिए कर रहे हैं भाई, क्योंकि गॉस के नियम के लिए हम लोगों को विद्युत फ्लक्स का कॉन्सेप्ट इस्तेमाल करना है। अब हम लोगों को गॉस के नियम से फाई बराबर क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट भी पता है, हम लोगों को क्या पता है, क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट पता है। तो यहाँ पर ये ई ए बराबर, ये आपका समीकरण एक हो गया, ये क्या हो गया आप लोगों का समीकरण दो हो गया, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, ये समीकरण एक और दो को, एक और दो को इक्वेट कर देंगे, ठीक है, इक्वेट कर देंगे, समीकरण को बराबर कर देंगे। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, इक्वेट करने से ई ए बराबर हो जाएगा क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट. क्या हो जाएगा, ई ए बराबर क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ से अगर आगे देखोगे, हम लोग किसके लिए देख रहे हैं, अनंत अनंत लंबाई की समान आवेशित सीधे तार के लिए देख रहे हैं। किसके लिए देख रहे हैं, सीधे तार के लिए देख रहे हैं। तो यहाँ से हम लोगों का वो इक्वेशन यहाँ पे लिख रही हूँ, ई बराबर क्या हो जाएगा, क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट ए, ठीक है, क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट ए। तो देखो ए क्या है, यहाँ पर क्षेत्रफल है, तो ये जो क्षेत्रफल है वो किसका क्षेत्रफल है, इस तरीके से सिलिंड्रिकल सरफेस का क्षेत्रफल है। क्या है ये, सिलिंड्रिकल सरफेस का क्षेत्रफल है। तो सबसे पहले मेरे को बताओ कि यहाँ पर जो सिलिंड्रिकल सरफेस के लिए जो क्षेत्रफल है इसका मान क्या होगा, ठीक है। ये जैसे कि लंबाई मान लो कि ये लंबाई L है, ठीक है, ये लंबाई क्या है, L है, और ये सिलिंड्रिकल सरफेस है, ठीक है। तो यहाँ पर ये वाला जो है मान लो कि स्मॉल r है, तो यहाँ पर इसका क्षेत्रफल क्या होगा, सिर्फ इस सतह के लिए क्या होगा, जो मैंने आप लोगों को ये देखो पेपर से बना के दिखाया था, ये पेपर से बना के दिखाया था, ये सिलिंड्रिकल सतह, इसका क्षेत्रफल जल्दी से क्विकली बताओ, ये ये वाला सतह दिख रहा है, हाँ, ये इसका क्या होता है क्षेत्रफल, इसका जो क्षेत्रफल होता है यहाँ पर A बराबर टू पाई आर एल, ठीक है, किसके लिए होता है, सिलिंड्रिकल पृष्ठ के लिए, ठीक है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर मान रख सकते हैं, और हम लोगों को जो है सीधे तार के लिए या फिर रेखीय आवेश वितरण क्या पता है, लैम्डा एल, ठीक है। तो इन दोनों का मान हम लोग जो है इस समीकरण, मान लो कि ये आप लोगों का समीकरण तीन है, ये क्या हो गया समीकरण चार और समीकरण पांच। तो हमको क्या करना है, समीकरण चार व पांच का मान समीकरण तीन में रखने पर, चलो भाई रखो जल्दी से क्विकली, बहुत इंपॉर्टेंट चीज पढ़ रहे हैं हम लोग। एक समझ में आ गया तो बाकी भी जल्दी जल्दी समझ में आ जाएंगे। विद्युत क्षेत्र बराबर क्या हो जाएगा, ई बराबर लैम्डा एल बटे क्या हो जाएगा, यहाँ पे एप्सिलॉन नॉट पहले से था टू पाई आर एल, ठीक है। तो होगा क्या, यहाँ पे एल और एल कैंसिल हो जाएगा, एल और एल कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर आप लोगों को क्या मिल जाएगा, ई बराबर लैम्डा बटे two pi epsilon naught R, ठीक है। ये आप लोगों को क्या मिल गया, अनंत लंबाई की, अनंत लंबाई की सीधे तार के लिए विद्युत क्षेत्र का मान मिल गया। क्या मिल गया, अनंत लंबाई की सीधे तार के लिए विद्युत क्षेत्र का मान मिल गया, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, ये सूत्र आप लोगों का इंपॉर्टेंट है, ये डायरेक्ट सूत्र आप लोगों का जो है न्यूमेरिकल में इस्तेमाल होगा, तो प्लीज इस सूत्र को जो है आप लोग बिल्कुल नोट डाउन कर सकते हो। क्या मिला हम लोगों को यहाँ पर, ये देख लो, यहाँ पे हम लोगों को विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करना था, लैम्डा बराबर, सॉरी ई विद्युत क्षेत्र बराबर लैम्डा बटे two pi R epsilon naught, ये हम लोगों को मिल गया सूत्र, सीधे तार के लिए मिल गया, ठीक है। ये डायग्राम आप लोग देखो, ये डायग्राम ही हम लोगों ने क्या किया, एक लंबाई सीधा तार लिया, यहाँ पे हम लोगों ने सीधा तार, ठीक है, ये तार लिया, इसके चारों ओर सतह ली। अब ये डायग्राम आप लोगों के लिए क्यों लेकर के आई हूँ, ताकि आप लोगों को जो है पिक्चराइज हो सके, इमेजिन हो सके, ठीक है। जो मैंने बना के आप लोगों को दिखाया है उसको आप लोग इमेजिन कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हो कि ये तार को जो ढकने वाला सतह हो सकता है गॉसियन पृष्ठ, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, गॉसियन पृष्ठ, ठीक है। आप लोगों को जब भी गॉस का नियम लगाना है तो वहां पे गॉसियन पृष्ठ आप लोगों को काल्पनिक सतह जो है अज्यूम करनी है, तो इस तरीके से हो सकता है ये, ठीक है। अगर मोटी तार रही तो वहां पर इस तरीके से होगा, क्योंकि आप लोग देखे हो कि रियल का जो केबल होता है उसमें ब्लैक कलर के बाहर में होता है और अनंत में एक एल्यूमिनियम की तार होती है। तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर इसके सतह पर लेते हैं, ये एक सतह पर लेते हैं, इस सतह पर तीन सतह पर हम लोगों ने कैलकुलेट किया, ठीक है। और अगर मान लो कि ये जो है आयतनिक हो तो ये वाला केस, इसको आप लोग जो है आ, मतलब आ, ये आप लोगों को हो सकता है कि इस तरीके से इमेजिन कर करके अगर आप लोगों को जब आयतनिक सतह दे, ठीक है, क्योंकि ये तो नॉर्मली सीधी तार थी तो उसके लिए था, जब आयतनिक सतह दे आप लोगों को तो ये इमेजिनेशन आप लोगों को करना है। हो सकता है कि आप लोगों को क्वेश्चन में इस तरीके के चीजें जो है वो फेस करने के लिए मिले, ठीक है। चलो तो हम लोगों का लाइन सरफेस सॉरी उसके लिए, किसके लिए, सीधे तार के लिए, सीधे तार के लिए हम लोगों ने विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट कर लिया, तो पहला अनुप्रयोग हमारा खत्म हो गया। दूसरे अनुप्रयोग में आ जाते हैं गाइस, दूसरे अनुप्रयोग में आ जाते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल आ, आज की क्लास थोड़ी सी लंबी होगी तो बिल्कुल आप लोगों को बने रहना है क्लास में। क्लास अभी मैं खत्म नहीं करूंगी क्योंकि चैप्टर आज कवर हो जाएगा। छोट दस मिनट का टॉपिक है, दस मिनट के लिए एक और लेक्चर हम लेना सही नहीं होगा, ठीक है। और आप लोगों को मतलब सिलेबस इतना सारा है, सारी चीज़ें आप लोगों को पढ़नी है, तो बिल्कुल थोड़ा सा टाइम आप लोगों को और यहाँ पर देना है। बने रहो क्लास में। दस मिनट में क्विकली हमारे जो है दस से पंद्रह मिनट में हमारा सारा कवर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो हम लोग दूसरा अनुप्रयोग समतल चादर के लिए देखेंगे। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, विद्युत क्षेत्र की गणना करेंगे। अब जाहिर सी बात है कि हम लोगों ने पृष्ठ के लिए आवेश वितरण देखा था। क्या देखा था? पृष्ठ के लिए आवेश वितरण लिख देती हूँ यहाँ पर। पृष्ठ के लिए आवेश वितरण क्यू बराबर सिग्मा ए हम लोगों ने देखा था, तो इसका हम लोग यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। इसका हम लोग यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं। तो ये आप लोग देख पा रहे हो कि ये जो है एक पृष्ठ बना हुआ है, बिल्कुल एक पृष्ठ बना हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो विद्युत क्षेत्र है ये आप लोगों को ये दिखाना चाह रहा है कि हम लोगों ने मतलब इस तरीके से दो आवेशों के कारण मतलब हम लोगों ने कैलकुलेट कराया था। याद करो, आवेशों के निकाय के कारण विद्युत क्षेत्र जो हम लोगों ने निकाला था, जहाँ पे हम लोगों ने सदिश योग किया था। तो इस तरीके से हम ऑलरेडी एक बार पढ़ चुके हैं, ठीक है। ऑलरेडी क्या कर चुके हैं, एक बार पढ़ चुके हैं। आ, तो अब यहाँ पर अगर हम लोगों को गॉस के नियम के अनुसार किसी बंद पृष्ठ के लिए निकालना है, क्योंकि ये तो एक सिंपल सतह थी, क्या थी, एक जो है सतह थी, और यहाँ पर जो है ये घन जो हम लोग लिए हैं ये जो है बंद सतह है। ये घन क्या है, घन बंद पृष्ठ है, ठीक है, बंद पृष्ठ। तो ये खुला हुआ पृष्ठ है तो वो अलग हो गया आप लोगों का। सतत आवेश वितरण से वहां से आप क्यू कैलकुलेट कर सकते हो। अगर विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करना है तो वहां पर उस तरीके से आप लोगों को खुले सतह के लिए क्या करना पड़ेगा, आवेशों के निकाय के कारण जो विद्युत क्षेत्र आप लोगों ने कैलकुलेट किया था उस उस मेथड से आप लोगों को वहां पे क्या करना पड़ेगा, कैलकुलेट करना पड़ेगा। पर बंद पृष्ठ अगर आप लोगों का होगा, यहाँ पर यहाँ पर बंद पृष्ठ के लिए विद्युत क्षेत्र हम लोग कैलकुलेट कैसे करेंगे, जैसे कि यहाँ पर दो सतहें दी हुई हैं, ठीक है। बंद पृष्ठ के लिए यहाँ पर मतलब टोटल छह फलक है, छह फलक है टोटल, है ना। अब यहाँ पर छह फलक है। अब हम लोग केवल और केवल यहाँ पर ऊपर वाला सतह ले रहे हैं, जो आप लोगों को यहाँ पर ये वाला सतह दिखाई दे रहा है, ठीक है, ऊपर वाला सतह ले रहे हैं। इस सतह से अगर हम लोगों को किसी पी बिंदु पर हम लोगों को क्या करना है, इस सतह से अगर हम लोगों को किसी पी बिंदु पर, जैसे कि यहाँ पे कैलकुलेट किए थे ना, वैसे ही यहाँ पर किसी पी बिंदु पर अगर हम लोगों को क्या करना है, विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करना है, विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करना है गॉस के नियम से, तो कैसे करेंगे, गॉस के नियम से कैसे करेंगे, देखो ध्यान से, यहाँ पर भी मैं आप लोगों को बिल्कुल डायग्राम बना के सिखा देती हूँ। जो उस घन का एक सतह था, देखो हम लोगों का जो पृष्ठ होता है वो बंद पृष्ठ ही होता है, उस पृष्ठ में से मैं एक हिस्सा जो है एक सतह को यहाँ पर लेकर के बना रही हूँ, ठीक है, सतह को लेकर के मैं बना रही हूँ। मान लो कि ये जो सतह है वो क्या है, धन आवेशित सतह है। क्या है ये, धन आवेशित सतह।
अब हम लोगों को क्या करना है, इस सतह पर अगर हम लोगों को गॉस के नियम से विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करना है तो हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, एक गॉसियन पृष्ठ अज्यूम करना पड़ेगा हम लोगों को, एक गॉसियन पृष्ठ, ठीक है। गॉसियन पृष्ठ अज्यूम करके हम लोग फ्लक्स तो कैलकुलेट करेंगे, पर उसके लिए सबसे पहले क्या चाहिए, एक छोटा सा हिस्सा चाहिए। मान लो कि यहाँ पर मैं ये वाला छोटा सा हिस्सा ले रही हूँ, ठीक है, ये वाला छोटा सा सरफेस ले रही हूँ, ठीक है। अब इस सरफेस को अगर मेरे को कवर करना है तो यहाँ पर भी मुझे जो है एक सिलिंड्रिकल सरफेस ही है जो मेरे को मिल सकता है। इस तरीके से कैलकुलेट करूंगी मैं ये, ठीक है। मान लो कि इसका जो छोटा सा पृष्ठ है उसको कवर करने के लिए भी मेरे को क्या करना पड़ेगा, इसको कवर करने के लिए भी मेरे को एक सिलेंड्रिकल पृष्ठ ही जो है लेना पड़ेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर भी क्या होगा, अब यहाँ पर ये जो पृष्ठ है, यहाँ पर ये हमारा गॉसियन पृष्ठ हम लोगों ने लिया है, इसको हम लोग बोलते हैं गॉसियन पृष्ठ, जो कि कैसा है, सिलिंड्रिकल आकार का ही है। किस आकार का ही है, सिलिंड्रिकल आकार का ही है। तो बिल्कुल हम लोगों ने पहले जैसे कि सीधे तार में जैसे किया था, किसमें किया था, सीधे तार में, तो वहां पर भी हम लोगों को क्या मिल रहा था, तीन सतहें मिल रही थी। ये आप लोगों का मान लो कि ए वन सतह है, यहाँ पे क्या है, ये ए टू सतह है, ठीक है, और यहाँ पर ये वाला सतह हम लोग ले लेते हैं क्या, ए थ्री सतह, ठीक है, ए थ्री सतह ले लेते हैं, बिल्कुल। तो मेन अगर गॉसियन पृष्ठ अगर आप लोगों को पता चल गया, ठीक है, तो गॉसियन पृष्ठ जनरली जो है आप लोगों का सिलिंड्रिकल शेप में होता है, ठीक है, सिलिंड्रिकल शेप में होता है या तो इस तरीके से गोल शेप में होता है, ठीक है। तो आप लोग जैसे जैसे न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करोगे तो वहां पर आप लोगों को अलग अलग तरह की चीजें देखने के लिए मिलेगी। तो जो मैं इतने सारे इमेजेस आप लोगों के लिए लेकर के आती हूँ तो जस्ट इसीलिए लेकर के आती हूँ ताकि अगर आप लोग वो थ्री डी इमेज अगर देखे रहोगे ना तो इमेजिनेशन आप लोगों के माइंड में बन बैठ जाएगा, जिसकी सहायता से आप लोग न्यूमेरिकल क्वेश्चंस कर पाओगे। तो जैसे कि यहाँ पर हम लोग समतल चादर के लिए जब पढ़ रहे हैं तो इन सतहों के लिए भी हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, फ्लक्स कैलकुलेट करना पड़ेगा। सेम वैसे ही जैसे हम लोगों ने पहले किया था, phi one plus phi two plus phi three, ठीक है। तो देख लेते हैं, ये आप लोगों का यहाँ पर फाइव वन और यहाँ पे क्या हो जाएगा फाइव टू और यहाँ पे क्या होगा फाइव थ्री, क्या आएगा। तो इसके लिए हम लोगों को विद्युत क्षेत्र की दिशा पता होनी चाहिए। तो विद्युत क्षेत्र की दिशा कैसे पता चलेगी हम लोगों को, विद्युत क्षेत्र की दिशा कैसे पता चलेगी यहाँ पर, तो देखो यहाँ पर धन आवेशित प्लेट है, जाहिर सी बात है, तो इधर से मान लो कि क्या हो रही है, बाहर की तरफ निकल रही है, तो ये आप लोगों का क्या हो गया, विद्युत क्षेत्र की दिशा हो गई। अब मतलब कि मैं जैसे कि प्लेट है, ये ये प्लेट है, ठीक है, ये प्लेट है, अगर मैं मान लो क्या कर रही हूँ, इस तरफ से देख रही हूँ, ठीक है, इस तरफ से देख रही हूँ, तो क्या होगा, इस तरफ से जो है मुझे बाहर की ओर निकलते हुए दिखाई देगी, है ना, क्योंकि धन आवेशित प्लेट है। तो अगर मैं मान लो कि क्या कर रही हूँ, इस तरफ से देख रही हूँ, इस तरफ से, ये देखो, ये इस तरफ से देख रही हूँ, तो यहाँ से भी मेरे लिए प्लेट क्या है, इस तरीके से धन आवेशित प्लेट है, तो यहाँ से भी क्या होंगी, बाहर की तरफ निकलती हुई दिखाई देगी। इसका मतलब क्या होगा कि इस पृष्ठ के लिए भी यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की दिशा जो है इस तरीके इस तरफ हो जाएगी लेफ्ट साइड में, और इस तरफ क्या हो जाएगी, राइट साइड में हो जाएगी। किधर हो जाएगी, राइट साइड में हो जाएगी। तो हम लोगों को दोनों ही सतह के लिए विद्युत क्षेत्र की दिशा मिल गई। अब अगर इस सतह के लिए मैं देखूं, इस सतह के लिए अगर देखूं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर भी आप लोगों का जो विद्युत क्षेत्र का दिशा है वो इस तरफ हो जाएगा, ठीक है, इस तरफ हो जाएगा।
अब अब हम लोगों को क्या देखना है, क्षेत्रफल सदिश। क्षेत्रफल सदिश क्या होता है, क्षेत्रफल सदिश जो है वो सतह के अभिलंबवत होता है। तो यहाँ पर सतह के अभिलंबवत क्या हो जाएगा, इधर हो जाएगा आप लोगों का क्या, क्षेत्रफल सदिश। अगर यहाँ पर इस छोटा सा हिस्सा हम लोग लिए, ठीक है, अब यहाँ पर भी अगर छोटा सा हिस्सा हम लोग लिए तो इसका जो क्षेत्रफल सदिश है इस तरीके से सतह के अभिलंबवत ये क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल सदिश हो जाएगा। और यहाँ पर सतह के अभिलंबवत क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आप लोगों का डी ए वन क्षेत्रफल, सॉरी डी ए थ्री है, क्या है, डी ए थ्री है, ठीक है। क्लियर आप लोगों को दिख रहा है कि नहीं? यहाँ पे मैं बड़ा सा लिख देती हूँ, ये क्या है, डी ए थ्री है, ये क्षेत्रफल सदिश, ठीक है। अब होगा क्या, आप लोगों को समझना क्या है, यहाँ पे ये समझना है कि यहाँ पर इन दोनों के बीच का जो थीटा है वो शून्य है, ठीक है। यहाँ पर इन दोनों के बीच का जो थीटा है वो क्या है, शून्य है। और यहाँ पर इन दोनों के बीच का जो थीटा है वो क्या है, थीटा बराबर नब्बे डिग्री। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर, यहाँ पर हम लोगों को ये जो फाई थ्री है, ठीक है, व्हाइट कलर से लिख देती हूँ ताकि आप लोगों को इमेजिन हो पाए। ये जो फाई थ्री है, ये फाई थ्री यहाँ पे नब्बे कोण होने के कारण इन दोनों के बीच किसके किसके, विद्युत क्षेत्र और क्षेत्रफल सदिश के बीच का कोण नब्बे डिग्री होने के कारण ये सतह के लिए आप लोगों को फाई शून्य मिल जाएगा। और यहाँ पर ये फाई वन जो है आप लोगों को क्या मिल जाएगा, ये फाई वन आप लोगों को मिल जाएगा ई ए। क्या मिल जाएगा, ई ए, क्योंकि क्षेत्रफल सदिश और जो विद्युत क्षेत्र है दोनों एक ही दिशा में है, थीटा बराबर शून्य है। और यहाँ पर भी आप लोगों को क्या मिल जाएगा, यहाँ पर आप लोगों को फाई टू बराबर यहाँ पर भी क्या मिल जाएगा, ई ए, ठीक है। तो यहाँ पर कुल फ्लक्स हम लोगों को, कुल फ्लक्स कितना मिलेगा, कुल फ्लक्स मिल जाएगा यहाँ पर फाई वन बराबर ई ए, ठीक है, प्लस फाई टू बराबर E A plus phi three बराबर क्या हो गया, शून्य, मतलब कि टू ई ए। क्या मिल गया, टू ई ए। हम लोग किसके लिए देख रहे हैं, अनंत समतल चादर के लिए देख रहे हैं, ठीक है। अब इसके बाद, अब इसके बाद क्या है, ये यहाँ पे लिख देती हूँ, फाई बराबर क्यू एप्सिलॉन नॉट और क्या है हमारे पास, फाई बराबर टू ई ए। दो चीजें हैं, इन दोनों को क्या करेंगे हम लोग, इन दोनों को इक्वेट कर देंगे, कर सकते हैं इक्वेट, क्या हो जाएगा, टू ई ए बराबर क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट, ठीक। अब हम लोगों को इसके लिए, इस सतह के लिए पृष्ठीय आवेश वितरण क्या मिला था, पृष्ठीय आवेश वितरण कितना मिला था, सिग्मा बराबर क्यू बटे ए। यहां से अगर हम लोग, आ, ये तो पृष्ठीय आवेश घनत्व था, यहां से हम लोगों को क्यू बराबर क्या हो जाएगा, सिग्मा ए, क्यू बराबर क्या हो जाएगा, सिग्मा ए, ठीक है। अब, अब क्या होगा, ये तो हो गया पृष्ठीय आवेश वितरण, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग मान रख सकते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे देखो, टू ई ए बराबर सिग्मा ए बटे एप्सिलॉन नॉट. क्या हो रहा है, ए और ए कैंसिल हो रहा है, ये ए और ए कैंसिल हो रहा है, ये क्या हो जाएगा, ई बराबर सिग्मा बटे टू एप्सिलॉन नॉट. ये किसके लिए आ गया आप लोगों का, अनंत समतल चादर के लिए आ गया। ये आप लोगों को याद रखना है, संधारित्र वाला आगे का टॉपिक पढ़ोगे है ना, नेक्स्ट चैप्टर में जब वहां पे आप लोगों को ये बहुत ज्यादा काम आने वाला है, ठीक है, तो इसको बिल्कुल याद रखना है। न्यूमेरिकल करोगे तो वहां पर भी आएगा। और जैसे मैंने आप लोगों को एक धनात्मक सतह और एक ऋणात्मक सतह के लिए आप लोगों को विद्युत फ्लक्स का मान शून्य बताया था, पर उनके बीच में विद्युत क्षेत्र का मान क्या होगा, ऐसे क्वेश्चंस भी होते हैं, तो वहां पर जब क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो वहां पर भी काम आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पर हम लोगों ने विद्युत क्षेत्र का मान जो है वो कैलकुलेट कर लिया, सिग्मा बटे टू एप्सिलॉन नॉट, सिग्मा बटे टू एप्सिलॉन नॉट, पृष्ठीय आवेश घनत्व है सिग्मा, है ना। चलो नेक्स्ट, लास्ट लास्ट कौन सा बचा, ये लास्ट क्या है, एक समान आवेशित चालक के खोखले या ठोस गोले के कारण, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो गोला यहाँ पर है, ये एक क्या है, गोला है। ये गोला क्या हो सकता है, ठोस भी हो सकता है और खोखला भी हो सकता है, ठीक है। क्या हो सकता है, ठोस भी हो सकता है और खोखला भी हो सकता है, पर फिलहाल हम लोग जो है ठोस चालक गोला लेंगे। क्या लेंगे, ठोस चालक गोला लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग देख सकते हो कि अगर एक कोई सिंगल ठोस चालक गोला है तो उसके लिए अगर आप लोग जो है आयतन आवेश घनत्व देखोगे तो वो क्या होगा, रो होगा। अगर हम लोग इस ठोस चालक गोले का अगर आधा आधा हिस्सा करें तो उसके लिए दोनों के लिए रो वन और रो टू अलग अलग होगा, ठीक है। और अगर मान लो कि बहुत सारे लेयर्स का देखें तो इनके लिए सबके लिए आवेश घनत्व अलग होगा, बट इस तरीके के न्यूमेरिकल्स में आप लोगों को काम आ सकते हैं। इस तरीके से आप लोग जो है जो ये स्फेयर का मतलब गोला हो जा रहा है तो स्फेयर को आप लोग जो है यहाँ पर हाफ डिवाइड कर दोगे, जैसे कि मान लो कि एक बॉल को मैं बीच से काट दी, ठीक है, तो वो जो है सिमेट्रिकल नहीं रह पाएगा। सिमेट्रिकल का मतलब ये होता है कि उस चारों तरफ से उस सतह जो है बराबर नहीं रहेगा, सिमेट्री में नहीं रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके से गोले होते हैं, अज्यूम करना है। सिंपली हम लोगों को इसमें केवल और केवल ये वाला गोला लेना है। अभी हम लोग जो तीसरा अनुप्रयोग पढ़ेंगे तो यहाँ से जो है ये हमारा शुरू होता है, क्या, ये हमारा शुरू होता है तीसरा तीसरा अनुप्रयोग। तीसरे अनुप्रयोग में तीन भाग हैं, ठीक है, तीसरे अनुप्रयोग में तीन भाग है, ठीक है। तो तीन भाग में से पहला भाग क्या है आप लोगों का, पहला भाग जो है ये एक जो ठोस गोला लिए हम लोग, क्या लिए यहाँ पर, जो ठोस गोला लिए, तो इस ठोस गोले के अंदर, ठीक है, ठोस गोले के अंदर इनसाइड, ठीक है, अंदर, और एक जो है आप लोगों का क्या है, इस ठोस गोले के बाहर क्या, विद्युत क्षेत्र, अंदर विद्युत क्षेत्र और बाहर विद्युत क्षेत्र, और यहाँ पर जो तीसरा होगा वो क्या होगा, तीसरा होगा सतह पर, ठीक है। तो ये अंदर हो गया, ये क्या हो गया, बाहर हो गया। यहाँ पर जो है तीसरा वाला हम लोग देखेंगे कहां पर, सतह पर, सतह पर देखेंगे तो ये तीन प्रकार देखेंगे हम लोग। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर मैंने जब सबसे पहले आप लोगों को दिखाया था ये, ठीक है, गोले के बाहर, गोले के पृष्ठ पर और गोले के अंदर, ठीक है। यहाँ पर मैं आप लोगों को डायग्राम बना के पहले बता देती हूँ। ये हमारा गोला हो गया, ठीक है, तो एक होगा कहाँ, गोले के बाहर, ये हो गया, और एक होगा कहाँ, गोले के अंदर, ठीक है, और एक क्या होगा, सतह पर। तो हम लोगों को यहाँ पर तीन, किसके किसके बाहर, ये हो गया मान लो कि बाहर वाला इनसाइड, सॉरी आउटसाइड, आउटसाइड, बाहर को आउटसाइड लिखेंगे, ठीक है, सिंपली आउट लिख दूंगी, और ये जो है ई एस मतलब सरफेस लिख दूंगी, ठीक है, ये इनसाइड, ई ई इन सरफेस, ठीक है। तो इस तरीके से मैं short use, shortcut term use करूंगी, तो आप लोगों को समझते जाना है, वन बाय वन क्विकली देखते जाते हैं हम लोग। ठीक, तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि गोले के बाहर, ठीक है, गोले के बाहर क्या होता है विद्युत क्षेत्र। तो गोले के बाहर देखने के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हम लोगों को गॉसियन सरफेस जो है गोले के बाहर इस तरीके से अज्यूम करना पड़ेगा। यहाँ पर जो डार्क वाला हिस्सा दिख रहा है, ये डार्क वाला हिस्सा आप लोगों का ठोस गोला है, ठीक है। इस ठोस गोले की जो त्रिज्या है वो क्या है, कैपिटल आर है, और जो गॉसियन सरफेस हम लोग काल्पनिक पृष्ठ जो अज्यूम कर रहे हैं, जहां पर यहाँ पर इस पृष्ठ पर हम लोगों को क्या करना है, विद्युत क्षेत्र की गणना करनी है, जिसको हम लोग ई आउट बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं, ई आउट मतलब आउटसाइड, बाहर में, गोले के बाहर। तो यहाँ पर हम लोगों ने गॉसियन पृष्ठ अज्यूम किया। अब हम लोग इस्तेमाल करेंगे, यहाँ पर हम लोग क्या क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर हम लोगों को निकालना है, तो कैसे करेंगे, चलो दो तो दो मैंने आप लोगों को बताया। यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं हम लोग, जल्दी से थोड़ा सोचो। दो मैंने आप लोगों को बताया है, तीसरे वाले में क्या कर सकते हैं, कुछ दिमाग लगाओ। देखो हमारे पास क्या क्या होता है, हमारे पास एक होता है फाई बराबर क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट होता है, है ना, फाई बराबर क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट, और एक हमारे पास फाई बराबर क्या होता है, ई ए, है कि नहीं। ये दो सूत्र होता है, एक हम लोगों को विद्युत फ्लक्स और एक हम लोगों को गॉस के नियम से प्राप्त हुआ था। इन्हीं दो चीजों का हम लोग क्या कर रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। अब हम लोगों को क्या चाहिए होता है, हम लोगों ने जब सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस, इसके पहले हम लोगों ने क्या देखा था, जो गॉसियन सरफेस लिया था वो किस प्रकार का था, सिलेंड्रिकल था शेप में, क्या था, सिलेंड्रिकल था। यहाँ पर क्या है, स्फेयर है, स्फेयर मतलब कि एक पूरा गोला फुटबॉल की तरह, ठीक है, फुटबॉल के शेप का है। तो यहाँ पर हम लोगों को क्या पता होना चाहिए, यहाँ पर हम लोगों को इस गोले का क्षेत्रफल पता होना चाहिए। क्या पता होना चाहिए, गोले का क्षेत्रफल होता है चार पाई आर का वर्ग, ठीक है। आर जो है त्रिज्या है, अगर स्मॉल are होगा तो क्या होगा, चार पाई आर का वर्ग। तो ये क्षेत्रफल हम लोगों को पता होना चाहिए और ये दो फॉर्मूला पता होना चाहिए, इनका हम लोग इस्तेमाल करेंगे। इनके इस्तेमाल से हम लोग क्या करेंगे, हाँ इन्हीं के इस्तेमाल से हम लोग क्या करेंगे, इसके अंदर बाहर और सतह पर तीनों जगह में हम लोग विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करेंगे। यहाँ पर अगर हम लोगों को बाहर कैलकुलेट करना है, बाहर कैलकुलेट करने के लिए क्या करेंगे, सिंपली यहाँ पर जो है ये, तो इसमें जो विद्युत क्षेत्र है वो तो कॉमन निकल जाएगा और यहाँ पर जो समाकलन हो जाएगा, क्षेत्रफल का समाकलन हो जाएगा, इसको डी, अ, मतलब कि डी ए लिख लेती हूँ, तभी तो क्या होगा, पूरे पृष्ठ के लिए समाकलन हो जाएगा।
ठीक है, तो यहाँ पर आउटसाइड सरफेस पर जो फ्लक्स है वो कितना निकलेगा ये चाहिए, तो इसके लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, इस गोले का क्षेत्रफल पता होना चाहिए। और यहाँ पे त्रिज्या क्या है, त्रिज्या जो गॉसियन सरफेस है उसके लिए हम लोग क्या लिए हैं, यहाँ पर स्मॉल are त्रिज्या लिए हैं। क्या लिए हैं, स्मॉल are त्रिज्या लिए हैं। तो मतलब हम लोग ये वाले क्षेत्रफल का इस्तेमाल करेंगे, ये वाले क्षेत्रफल का इस्तेमाल करेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, फ्लक्स बराबर चार पाई आर का वर्ग, ठीक है, और ये हो गया फाई। अब हम लोगों को यहाँ पर विद्युत क्षेत्र का सूत्र पता है, क्या होता है विद्युत क्षेत्र का सूत्र, ई बराबर एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू बटे आर का वर्ग। यही होता है विद्युत क्षेत्र जो नॉर्मली हम लोगों ने देखा था एक बिंदु आवेश के लिए, एक बिंदु आवेश के लिए हम लोगों ने देखा था। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, मान लो कि बिंदु आवेश के लिए हम लोग इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, और बिंदु आवेश के लिए अब जाहिर सी बात है कि हम लोगों को इस सतह पर निकालना है, ठीक है, इस सतह पर निकालना है तो आवेश भी कहाँ पर होंगे, आवेश, आवेश की जो दूरी होगी वो यहाँ से आर दूरी पर होगी, ये देखो आर दूरी पर होगी, ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग दूरी क्या लेंगे, आर ही लेंगे, ठीक है। तो ये वाला मान अगर मैं यहाँ पर रखती हूँ तो क्या हो जाएगा, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट आर का वर्ग, एक बटे नहीं क्यू बटे कर लेती हूँ, और यहाँ पे हो जाएगा चार पाई आर का वर्ग। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर सीधे सीधे आप लोगों का ये वाला जो हिस्सा है चार पाई आर का वर्ग, ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा, ये क्या हो जा रहा है, कैंसल हो जा रहा है, ठीक है। तो फाई का मान यहाँ पे क्या हो गया, क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट, क्या हो गया, क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। तो ये तो हम लोगों ने पहले ही जब गॉस का नियम पढ़ा था तो वहां पर भी हम लोगों ने गोला ही लिया था उदाहरण में, इसको मैं मिटा रही हूँ, गोला ही लिया था, वहां पर ही देख लिया था, ठीक है। पर हम लोगों को यहाँ पर इस चीज को क्या करना है, यहाँ पर इस चीज को रिलेट करना है, किससे रिलेट करना है यहाँ पर हम लोगों को, ये, ये वाला जो हिस्सा है ना, ये वाला, ये समीकरण एक और ये समीकरण दो, एक और दो समीकरण हमको क्या करेंगे, यहाँ पर दोनों फ्लक्स को हम लोग क्या करेंगे, रिलेट कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर कर दे रही हूँ ई चार पाई आर का वर्ग, और यहाँ पे क्यों क्या हो गया, क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट हो गया, क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट, ठीक। तो यहाँ पे क्या हो गया आप लोगों का, यहाँ पे आप लोगों का इस पृष्ठ के लिए ई बराबर क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट आर का वर्ग, मतलब कि यहाँ पर जब आप लोगों को इस गोलीय सतह के बाहर अगर आप लोगों को विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करना है तो यहाँ पर जो हम लोगों को पहले वाला जो सूत्र पता था ना, यही वाला सूत्र हमारा यहाँ पर आएगा, ठीक है। बस यहाँ पर डिस्टेंस मैटर करता है कि त्रिज्या कितनी है। यहाँ पर अगर आर दूरी है तो आर दूरी के लिए लेंगे, ठीक है। अगर एक्स दिया हो तो एक्स के लिए लेंगे, जो भी आप लोग ले सकते हो। मतलब कि ये हमारा जो है पहला अनुप्रयोग, मतलब कि तीसरे का पहला, ठीक है, तीसरे का पहला मैं लिख देती हूँ, थर्ड का फर्स्ट, इसके लिए हम लोगों का सूत्र आ गया, ठीक है। अभी तक हम लोगों ने क्या क्या देखा था, पहला वाला जो सीधे तार के लिए देखा था तो लैम्डा बटे टू पाई आर एल देखा था, ठीक है, सीधे तार के लिए। और दूसरा वाला हम लोगों ने क्या देखा था, सिग्मा बटे टू एप्सिलॉन नॉट. अब तीसरा अनुप्रयोग का पहला सूत्र देखा हम लोगों ने, ये आएगा कब, आउटसाइड में। तो आउटसाइड तो यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं क्या, ई आउट, ठीक है, ई आउट। तो ई आउट आप लोगों को ये मिल गया, ठीक। अगर अब हम लोगों को क्या करना है, अब हम लोगों को ये खोखले गोले के बाहर का तो हम लोगों ने देख लिया, ये वही है। अब अगर हम लोगों को पृष्ठ पर है, कहाँ पर है, पृष्ठ पर है, तो पृष्ठ पर हमारी त्रिज्या कितनी थी, आर थी, ठीक है। तो जैसे कि हम लोगों ने बाहर निकाला तो वहां पे हम लोगों को क्या मिला था, क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट आर का वर्ग। ये कहाँ पर था, गोले के बाहर, ठीक है, गोले के बाहर, क्योंकि वहां पर गोले के बाहर जो त्रिज्या थी, ठीक है, गोले के बाहर गॉसियन पृष्ठ की जो त्रिज्या थी वो क्या थी, स्मॉल are थी। अब जब हम लोगों को गोले के सतह पर निकालना है तो गोले के सतह पर हमारी त्रिज्या क्या है, त्रिज्या जो है कैपिटल आर का वर्ग है, ठीक है। तो ये वाला जो सूत्र है, ये वाला सूत्र आप लोगों का क्या आ जाएगा, गोले के सतह पर आ जाएगा। तो ये तो बहुत ईजी है, एकदम इजी है गोले के सतह पर। पर आप लोगों को यहाँ पे ध्यान क्या क्या चीजें देनी है, यहाँ पे आप लोगों को ध्यान ये देना है कि जब हम लोगों ने गोले के बाहर देखा था, यहाँ पर मैं बता देती हूँ आप लोगों को, जब हम लोगों ने क्या देखा था, गोले के बाहर देखा था, तो ये वाली जो त्रिज्या थी वो बड़ी थी किससे, ये आ, मतलब कि सतह की त्रिज्या से। ये क्या है, सतह की त्रिज्या है ना, और ये क्या है, गोले के बाहर, गोले के बाहर गॉसियन पृष्ठ की त्रिज्या, गॉसियन पृष्ठ की त्रिज्या, ठीक है, गोले के बाहर गॉसियन पृष्ठ की त्रिज्या। गाइस सब लोग ध्यान से देखते रहो, है कि नहीं, कहीं नहीं जाएगा कोई भी, एकदम लास्ट का टॉपिक है, बिल्कुल आप लोगों का चैप्टर एंड हो रहा है। न्यूमेरिकल्स भी लेकर के आई हूं मैं, न्यूमेरिकल्स अगर पॉसिबल होगा तो हम करेंगे, नहीं तो मैं आप लोगों को होमवर्क में दूंगी, आप लोगों को ट्राई करना है, ठीक है। सो यहाँ पर आप लोगों को, आप लोगों ने देखा था कि जो विद्युत क्षेत्र का रिलेशन है वो क्या है, आप लोगों का इस तरीके से दिया है, त्रिज्या के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती दिया हुआ है। इसका मतलब क्या है, जैसे जैसे त्रिज्या बढ़ेगी वैसे वैसे विद्युत क्षेत्र का मान जो है आप लोगों का कम होता जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है बाहर वाले पृष्ठ के लिए आप लोगों का क्या है, बाहर वाले पृष्ठ के लिए यहाँ पर त्रिज्या बड़ी है किससे, सतह की पृष्ठ से, सतह की पृष्ठ से। तो जो दो सूत्र हम लोगों ने निकाला है यहाँ पे गोले के बाहर, एक मान, एक निकाला है हम लोगों ने गोले के बाहर और एक हम लोगों ने निकाला गोले के सतह पर। तो क्योंकि यहाँ पर ये वाली त्रिज्या का मान क्या है, बड़ा है, इसलिए विद्युत क्षेत्र का मान जो है गोले के बाहर मतलब कि आउटसाइड में क्या होगा, कम, कम हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर त्रिज्या बड़ा है। और यहाँ पर इसके कंपेयर में, किसके कंपेयर में, इस आर त्रिज्या के कंपेयर में ये जो कैपिटल आर है वो क्या है, छोटा है, ठीक है। छोटा है मतलब कि यहाँ पर सतह पर यहाँ पर विद्युत क्षेत्र का मान जो है वो क्या होगा, बड़ा होगा बाहर के मान से, बाहर के विद्युत क्षेत्र के मान से। तो ये कंक्लूजन आप लोग लिख लो, ठीक है। ये कंक्लूजन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आप लोगों को पूछा जाता है कि गोले के बाहर जो गॉसियन सतह हम लोगों ने लिया था आउटसाइड में, ये वाला विद्युत क्षेत्र का मान जो है वो इस सतह के विद्युत क्षेत्र के मान, ये सतह पर है, सतह के विद्युत क्षेत्र के मान से क्या होगा, छोटा होगा, मतलब सतह का मान जो है वो क्या होगा, सतह का विद्युत क्षेत्र का मान यहाँ पे बड़ा होगा, ठीक। अब हम लोगों को एक ही चीज देख, देखना है, कहाँ पर देखना है अब हम लोगों को, गोले के अंदर, ठीक है। कहाँ पर देखना है, गोले के अंदर। ये हमारा क्या है, यहाँ पर गोले के अंदर गॉसियन पृष्ठ है। यहाँ पर अगर विद्युत क्षेत्र हम लोगों को निकालना है तो उसको हम लोग क्या लिखेंगे, इनसाइड लिखेंगे, ठीक है, इनसाइड लिखेंगे। अब यहाँ पर जब हम लोगों को अंदर निकालना है, ठीक है, तो अंदर निकालने के लिए वही फाई बराबर जो आप लोगों का हम लोगों ने समाकलन किया था ई डी ए, है ना, ई डी ए, और क्या है फाई बराबर हमारे पास क्या है, क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट है। और यहाँ से हम लोगों को क्या मिल जाएगा, यहाँ से हम लोगों को ई, और यहाँ पर जब हम लोग क्या करेंगे इसका जो है, इसका जब हम लोग क्या करेंगे क्षेत्रफल निकालेंगे, किसका, ये वाले गॉसियन पृष्ठ के सतह का, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका क्षेत्रफल जो है टू फोर पाई आर का वर्ग, ठीक है, क्या हो जाएगा फोर पाई आर का वर्ग, ये तो हम लोगों ने पहले भी निकाल चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये ई बराबर फोर पाई आर का वर्ग, ठीक है। पर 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 यहाँ पर हम लोगों को ये देखना है कि जो हमारा आवेश का जो वितरण होता है किसी भी ठोस गोले में, ठोस गोले में आवेश का जो वितरण होता है वो हमारा कहाँ पर होता है, सतह पर होता है। इसका मतलब ये होता है कि जो विद्युत बल रेखाएं हैं इस सतह से ही निकलती है। अगर मान लो कि ऋण आवेश होगा तो सतह पर आकर के खत्म हो जाएगी। इसका मतलब क्या हो गया कि अंदर में हमारा विद्युत क्षेत्र का मान क्या होता है, शून्य होता है, और अंदर में विद्युत क्षेत्र का मान होता है और आवेश भी नहीं होता। क्यों क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पर आवेश ही नहीं होते। क्यों क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पर आवेश नहीं होते। यहाँ पर क्या आ जाएगा, जो क्यू इनक्लोज्ड है आपका, क्यू इनक्लोज सारे के सारे सतह पर है, अंदर में तो आवेश है ही नहीं, तो अंदर पर जो है आवेश का मान शून्य हो जाएगा। इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, फाई बराबर आप लोगों का शून्य हो जाएगा। और ये आप लोगों का समीकरण एक और ये समीकरण दो, इनको अगर आप लोग क्या करोगे, समीकरण एक बराबर अगर समीकरण दो आप लोग इक्वेट करोगे तो ये क्या हो जाएगा, ई चार पाई आर का वर्ग यहाँ पे शून्य बटे एप्सिलॉन नॉट. इसका मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पे विद्युत क्षेत्र बराबर आपका क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ठीक है। इजी है, बहुत इजी है, एकदम इजी है, ठीक है। रिलेट कर लो, बिल्कुल देख लो हम लोगों ने जो जो यहाँ पर अनुप्रयोग देखे। एक बार मैं क्विकली आप लोगों को सारे सूत्र जो है वो समराइज कर देती हूँ।
सारे सूत्र मैं समराइज कर देती हूँ। हम लोगों ने सबसे पहले क्या देखा, तार के लिए देखा, ठीक है, फिर किसके लिए देखा, चादर के लिए देखा, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने किसके लिए देखा, ठोस गोले के लिए हम लोगों ने तीन कंडीशंस देखे। तीनों के लिए हम इनको, इन सारे के लिए हम लोगों को विद्युत क्षेत्र का यहाँ पर सूत्र लिख देती हूँ। ई बराबर लैम्डा बटे टू पाई आर एल मिला, है ना। यहाँ पे समतल चादर के लिए हम लोगों को सिग्मा बटे टू एप्सिलॉन नॉट मिला, ठीक है। अब गोले के लिए पहला केस जो आउटसाइड हम लोगों ने देखा, तो आउटसाइड में हम लोगों को क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट आर का वर्ग मिला। इनसाइड हम लोगों को क्या मिला, सॉरी सतह पर हम लोगों को क्या मिला, सतह पर हम लोगों को मिला क्यू बटे चार pi epsilon naught capital R का वर्ग, मतलब त्रिज्या थी कैपिटल आर गोले, ठोस गोले की। और आउ और क्या इन साइड में हम लोगों को क्या मिला, इन साइड में हम लोगों को जो है विद्युत क्षेत्र का मान जीरो मिला, क्योंकि अंदर में कोई आवेश का वितरण नहीं होता, सारे आवेश सतह पर होते हैं, इसलिए हम लोगों को क्या मिला, जीरो मिला। जल्दी से क्विकली नोट कर लो, पूरा समराइज कर दिया है आप लोगों को मैंने एप्लीकेशन। और इसके अलावा गॉस लॉ जो हम लोगों ने पढ़ा था वहां पर क्या था, फाई बराबर क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट था, और क्या था हमारे पास, फ्लक्स बराबर हम लोग क्या कर रहे थे यहाँ पर, बंद पृष्ठ के लिए समाकलन कर रहे थे ई और डी ए का। इन्हीं दोनों का इस्तेमाल करके हम लोगों ने सारे सूत्र जो है निकाले हैं। और किनका किनका इस्तेमाल किया है, जो भी हम लोगों ने आवेश का वितरण पढ़ा था उन सारी चीजों का हम लोगों ने इस्तेमाल किया था, ठीक है। तो यहाँ पर ये आप लोगों का पूरा फिनिश होता है, कंप्लीट होता है गॉस का नियम, ये चैप्टर पूरा फिनिश होता है। अब इसके न्यूमेरिकल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये मैं आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट, इसको भी देख लो। यहाँ पर हम लोगों ने एक ठोस गोला देखा, क्या देखा हम लोगों ने यहाँ पर, एक ठोस गोला देखा, ठीक है। ठोस गोले के अंदर हम लोगों ने एक गॉसियन पृष्ठ लिया, ये पिंक कलर से जो मैंने आप लोगों का बनाया। एक हम लोगों ने क्या लिया, ठोस गोले के बाहर लिया, तो आप लोगों ने देखा कि इन साइड में क्या है आप लोगों का, जीरो है, सतह पर जो है मैक्सिमम है, और यहाँ पर क्या है, आ, सतह से कम है, ठीक है, सतह से कम है बाहर में, ठीक है। अब मान लो कि अगर हम लोगों को क्या करना पड़ा, अगर हम लोगों को इसका ग्राफ बनाना पड़ा विद्युत क्षेत्र के लिए और त्रिज्या के सापेक्ष, तो आप लोगों ने यहाँ पर देखा था कि यहाँ पर जो बाहर वाली त्रिज्या थी वो आर ली थी हम लोगों ने, सतह की त्रिज्या कैपिटल आर ली थी, और यहाँ पर भी आर लिया था, पर इसका मतलब नहीं है क्योंकि हम लोगों को इनसाइड के लिए तो मिला ही नहीं, ठीक है। तो हम लोग इन दो के लिए बस देखेंगे, किसके लिए देखेंगे, इन दो के लिए बस देखेंगे, बाहर वाली सतह गॉसियन पृष्ठ के लिए और सतह पर। तो जब हम लोगों ने फॉर्मूला निकाला तो हम लोगों को बाहर वाले के लिए क्या मिला, क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट आर का वर्ग, और सतह के लिए क्या मिला, ये सतह है और ये आउटसाइड है, है ना, क्यू बटे चार pi epsilon naught capital R का वर्ग, ये मिला हम लोगों को, ठीक है। तो दोनों में ही हम लोग ये देख पा रहे हैं कि जो विद्युत क्षेत्र है वो क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है यहाँ पर त्रिज्या के, ठीक है, वर्ग के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है त्रिज्या के, ठीक है। पर यहाँ पर जब अंदर में थी, ठीक है, अंदर में थी तो ये जो है जैसे जैसे सतह के पास आते जा रही है, ये आप लोगों का जैसे जैसे ये सतह के पास जाते जा रही है इसकी दूरी, ठीक है, ये दूरी जैसे जैसे सतह के पास जाते जा रही है, ये आप लोगों की क्या है, सतह है। तो यहाँ पर क्या है, आवेशों का वितरण। तो जैसे जैसे सतह के पास जाएगी तो केंद्र पर क्या होगी, ये जो ये केंद्र बिंदु है, ठीक है, तो केंद्र पर एकदम से जीरो होगी। केंद्र पर क्या होगी, एकदम से विद्युत क्षेत्र का मान क्या होगा, जीरो होगा। जैसे जैसे सतह के पास जाते जाएगा तो इन साइड जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, ये वाला पॉइंट क्या है, सतह पर है। ये वाला पॉइंट क्या है, सतह पर। ये जो लाइन है वो क्या है, सतह पर। ये देखो ई आर, जब त्रिज्या बराबर क्या है, त्रिज्या जो है आप लोगों के ठोस गोले की त्रिज्या के बराबर है। जब ठोस गोले की त्रिज्या के बराबर है तो जैसे जैसे आप लोगों के सतह के पास जाते जाएगी, ठीक है, तो केंद्र पर क्या रहेगा, एकदम से जीरो रहेगा। और केंद्र, ये केंद्र वाला हिस्सा हो गया, ये क्या हो गया, केंद्र पर। तो केंद्र पर यहाँ पर क्या है, विद्युत क्षेत्र का मान एकदम से शून्य है। धीरे धीरे जैसे सतह के पास जाएगा तो सतह के पास ये क्या हो जाएगा, विद्युत क्षेत्र का मान अधिकतम हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद फिर सतह से दूर जाते जाएगी तो जो फॉर्मूला हम लोगों ने देखा तो वहां पर हम लोगों का विद्युत क्षेत्र का रिलेशन त्रिज्या से क्या है, एक बटे आर स्क्वायर के समानुपाती। तो ये धीरे धीरे इस तरीके से इस ग्राफ के साथ कम होता जाएगा। किस ग्राफ के साथ, इस ग्राफ के साथ कम होता जाएगा, ठीक है। तो ये ग्राफ आप लोगों को आता है बनाने के लिए। नॉर्मली जो हम लोगों ने इसके पहले विद्युत क्षेत्र वाला टॉपिक पढ़ा था, वहां पर अगर आप लोगों को ग्राफ बनाना हुआ तो सिंपली आप लोग क्या करोगे, ये ई और ये आर, ठीक है, ये ग्राफ बनेगा, ठीक है, क्योंकि एक बटे आर स्क्वायर के समानुपाती होता है इसलिए ये ग्राफ बनेगा, ठीक है, सिर्फ ये ग्राफ। पर हम लोग यहाँ पर किसके लिए देख रहे हैं, एक ठोस गोले के लिए देख रहे हैं, ठीक है, तो ठोस गोले के लिए इस तरीके से बनेगा। तो दोनों अलग अलग केस है, आप लोगों को इस तरीके से क्वेश्चंस मिलेंगे तो वहां पे ध्यान देना है आप लोगों को। अब ये क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग है आप लोगों का, समतल चादर से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है, समतल चादर से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्या पूछ रहा है यहाँ पे, क्वेश्चन को मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ आप लोगों को, बिल्कुल जो है यहाँ पर ट्राई करना है क्वेश्चन को। विद्युत फ्लक्स का परिमाण पूछ रहा है आप लोगों को, इस इस पृष्ठ से गुजरने वाले विद्युत फ्लक्स का परिमाण, ठीक है। अब ये इस पृष्ठ से गुजरने वाले, इस पृष्ठ से गुजरने वाले विद्युत फ्लक्स का परिमाण पूछ रहा है इस पी बिंदु पर, ठीक है, कहां पर पूछ रहा है, इस पी बिंदु पर पूछ रहा है। तो भाई ये मैंने आप लोगों को कई बार सॉल्व करवा के दिखाया है, ठीक है, मतलब कई बार आप लोगों को डेरिवेशन में मैंने ये चीज बताई है, ठीक है, तो काफी इजी है, बिल्कुल आप लोगों को थोड़ा सा ट्राई करना है, ठीक है, थोड़ा सा और बने रहो क्लास में, बिल्कुल आज ये चैप्टर खत्म ही कर देंगे, पूरा फिनिश कर देंगे। जल्दी से गाइस क्विकली ट्राई करो, दो तीन क्वेश्चंस है कर ही लेते हैं, लेजी नहीं करना है, आलस्य नहीं करना है, है ना। स्टूडेंट्स हो आप लोग, बच्चे हो, बिल्कुल आलस्य का आप लोगों को क्या करना है, आलस्य का बिल्कुल त्याग करना है आप लोगों को।
तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे ध्यान क्या देना है कि कभी भी हम लोगों को मान लो कि अगर विद्युत फ्लक्स कैलकुलेट करना है, इस तरीके से कोई समतल दिया हुआ है, तो हम लोगों को सबसे पहले बंद पृष्ठ चाहिए, मतलब गॉसियन सतह हम लोगों को अज्यूम करना होगा। तो यहाँ पर ये एक वर्ग दिया हुआ है, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर ये यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, एक घन बना सकते हैं, घन बना सकते हैं जिससे ये वाला बिंदु क्या हो, दब जाए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं साइड में आप लोगों के लिए बना देती हूँ, ये ये मान लो कि आप लोगों का क्या हो गया, ये एक मैंने क्या कर दिया, घन बना दिया आप लोगों के लिए। और हम लोगों को प्रश्न में जो सतह दी हुई है वो ये वाली सतह दी हुई है। कौन सी वाली सतह दी हुई है, ये नीचे वाली सतह दी हुई है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों को चीजें अज्यूम करनी है, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोगों को क्या करना है, ये P बिंदु जो दिया हुआ है, ये R दूरी जो दी है, R बराबर छह सेंटीमीटर हम लोगों को दिया हुआ है, P बिंदु पर हम लोगों को निकालना है। ये हम लोगों को अगर ये जो दिया हुआ है एरिया निकालने के लिए हो सकता है कि ये हमको काम आए, ठीक है। तो ये बारह गुणा बारह दिया हुआ है, ठीक। अब हम लोगों को करना क्या है इसके लिए, अब सिंपली हम लोगों को फाई बराबर क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, फाई बराबर क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट किसके लिए पता है, बंद पृष्ठ के लिए, ठीक है। तो अगर ये पूरा बंद पृष्ठ मतलब इसके टोटल छह फलक हैं, तो इस पूरे बंद पृष्ठ के कारण इस P बिंदु पर अगर हम लोगों को फ्लक्स निकालना हुआ तो हम लोग Q बटे एप्सिलॉन नॉट का इस्तेमाल करेंगे। परंतु हम लोगों को यहाँ पर क्या करना है, हम लोगों को यहाँ पर केवल और केवल ये वाली सतह के कारण निकालना है। किस सतह के कारण, ये वाली सतह के कारण। पर बंद पृष्ठ हम लोगों ने गॉसियन पृष्ठ इसलिए अज्यूम किया है तब ताकि हम कैलकुलेशन कर सके। तो इसके टोटल छह फलक होते हैं, एक दो तीन चार और ये पांच और ये पीछे वाला छह, ठीक है। तो टोटल छह फलक होते हैं, पर हम लोगों को किसी एक फलक के कारण चाहिए, तो किसी एक फलक के कारण चाहिए तो क्या हो जाएगा, एक बटे छह हो जाएगा। मतलब कि यहाँ पर फाइव बराबर आपका क्या हो जाएगा, एक बटे छह क्यू एप्सिलॉन नॉट, क्या हो जाएगा, एक बटे छह क्यू एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। अब क्यू एप्सिलॉन नॉट, अब आप लोगों को क्या दिया हुआ है प्रश्न में, एक बिंदु आवेश दिया हुआ है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर Q के जगह आप लोगों को क्या करना है, Q के जगह इस बिंदु आवेश का जो है वो मान रख देना है, प्लस बीस माइक्रोकुलाम मतलब दस की घात माइनस छः, और एप्सिलॉन नॉट का मान तो आठ दशमलव आठ पाँच गुणा क्या होता है, दस की घात माइनस बारह होता है, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा, एक बटे छः, मतलब यहाँ पे छः गुणा कर देती हूँ। ये अगर कैलकुलेट कर दोगे तो फ्लक्स का मान आ जाएगा। और फ्लक्स फ्लक्स का हम लोगों ने आ, मात्रक देखा था क्या, न्यूटन पर कूलाम मीटर स्क्वायर हम लोगों ने देखा था। यहाँ पर न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलाम लिख दिया, एक ही मतलब है दोनों का, ठीक है। जस्ट कैलकुलेशन करना है, आंसर आ जाएगा। मैं आप लोगों को आंसर बता देती हूँ, आंसर बी आएगा, कैलकुलेट आप लोग कर लेना। कॉन्सेप्ट बता दिया मैंने, अप्रोच बता दिया, कैलकुलेशन आप लोगों को करना है, ठीक है। और इसके बाद का न्यूमेरिकल हम लोगों को क्या दिया हुआ है, यहाँ पर 2.4 लंबाई एवं 4.6 त्रिज्या वाली छड़ के पृष्ठ पर, ठीक है, मतलब यहाँ पर हम लोगों को एक छड़ दी हुई है, मतलब सीधे तार के लिए, सीधे तार के लिए हम लोगों को यहाँ पर क्या निकालना है, विद्युत क्षेत्र निकालना है। मतलब सूत्र क्या पता था, लैम्डा बटे टू पाई आर एल, ठीक है। लंबाई हम लोगों को दी हुई है, मतलब कि एल का मान हम लोगों को दिया हुआ है 2.4 मीटर, और क्या दी हुई है, त्रिज्या हम लोगों को आर बराबर दी हुई है 4.6 एम एम, ठीक है। तो इसको मीटर में कन्वर्ट करोगे तो 4.6 गुणा दस की घात माइनस तीन, और ये तो मीटर में ही दिया हुआ है, ये क्या हो जाएगा, मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। और क्या कर, और क्या दिया हुआ है यहाँ पर हम लोगों को, ऋणात्मक आवेश, ठीक है, ऋणात्मक आवेश एक समान रूप से वितरित है, कितने कुलाम का, चार दशमलव, तो यहाँ पे आवेश लिख लेते हैं हम लोग, Q बराबर माइनस चार दशमलव दो गुणा दस की घात माइनस सात कुलाम का आवेश जो है वितरित है। अब हम लोगों को करना क्या है, यहाँ पर विद्युत क्षेत्र कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो आप लोग क्या कर सकते हो, Q बराबर हमारे पास क्या था, लैम्डा बराबर Q बाई एल, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, Q बराबर लैम्डा L, तो यहाँ पे आप लोग लैम्डा बराबर Q बाई एल रख सकते हो, लैम्डा बराबर क्या रख सकते हो, Q बाई एल का मान रख सकते हो, ठीक है। और क्या कर सकते हो, कैलकुलेट कर सकते हो, बिल्कुल हाँ, लैम्डा बराबर Q बाई एल का मान रखना है, कैलकुलेट करना है। कैलकुलेशन आप लोगों को खुद ही करना है, मैं आंसर बता देती हूँ, ऑप्शन थ्री करेक्ट होगा, ठीक है। क्या होगा, ऑप्शन थ्री करेक्ट होगा। बिल्कुल आप लोगों को करना क्या है, यहाँ पर लैम्डा बराबर Q बाई एल रखना है, Q का मान रखना है, L का मान क्या हो जाएगा, L का वर्ग हो जाएगा, इस टू पॉइंट फोर का वर्ग कर देना, सिंपल है, कैलकुलेशन आपको खुद से करना है। अब यहाँ पर क्या बोल रहा है कि बिंदु आवेश चार माइक्रो कुलाम कोर से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर घनीय गॉसियन पृष्ठ के केंद्र पर पृष्ठ में गुजरने वाला कुल विद्युत फ्लक्स क्या होगा, ठीक है। अब आप लोगों को प्रश्न को यहाँ से ध्यान से पढ़ना है। प्रश्न में क्या बोल रहे हैं आप लोगों को, घनीय पृष्ठ दिया हुआ है। सबसे पहले तो फ्लक्स जो है बंद पृष्ठ के लिए क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट होता है। अब हम लोगों को यहाँ पे क्या दिया हुआ है, घन दिया हुआ है, तो जल्दी से घन बना लेते हैं, ठीक है। ये घन दिया हुआ है, बिंदु आवेश दिया हुआ है कहां पर, कोर से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर। तो यहां पर ये मान लो कि ये कोर है, इससे 10 सेंटीमीटर की दूरी पर यहां पर आप लोगों को क्या दिया हुआ है, बिंदु आवेश क्यू दिया हुआ है। पृष्ठ के केंद्र पर पृष्ठ में गुजरने वाला विद्युत फ्लक्स क्या होगा, विद्युत फ्लक्स क्या होगा, फ्लक्स आवेश का मान दिया है Q बराबर चार माइक्रोकुलाम, ठीक है। और क्या दी हुई है, 10 सेंटीमीटर की दूरी, मतलब कि R बराबर आपको 10 सेंटीमीटर दिया हुआ है।
तो देखो सीधी सीधी बात है कि यहाँ पर ये आर जो है वो आपके किसी काम का नहीं है, ठीक है, आर जो है वो किसी काम का नहीं है। यहाँ पर सिंपली आपको क्या करना है, फाइव बराबर क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट में आप लोगों को क्यू का मान रखना है चार गुणा दस की घात माइनस छः और एप्सिलॉन नॉट का मान रखना है आठ दशमलव आठ पाँच गुणा दस की घात माइनस बारह, ठीक है। अब इसको आप लोग अगर सॉल्व करोगे तो आप लोगों का आंसर आ जाएगा। आंसर क्या आएगा आप लोगों का, option B is the correct answer, ठीक है। तो कैलकुलेशन आप लोगों को कर लेना, मैंने आप लोगों को अप्रोच बता दिया है। इसी तरीके से आप लोगों को बहुत सारे न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करने हैं। ncert फिंगर टिप, ncert के न्यूमेरिकल्स आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए अगर आप लोग नीट की तैयारी कर रहे हो तो। गाइस चलो फाइनली आप लोगों का पूरा कंप्लीट हो गया यहाँ पर। अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग जो है चैप्टर टू स्थिर विद्युत विभव तथा धारिता शुरू करेंगे। कोई भी डाउट, कोई भी दिक्कत तो कमेंट्स के माध्यम से पूछ सकते हो। सारे बच्चों के नाम और कमेंट्स मैं देखती रहती हूँ और मुझे याद हो गए हैं सबके नाम और कौन कौन कैसी कैसी हरकतें करता है ये भी मैं समझ गई हूँ। तो प्लीज फोकस्ड होके क्लास देखो, जो बच्चे फोकस्ड होके क्लास देखेंगे वही मेरे फेवरेट होंगे। तो अगर आप मेरे फेवरेट स्टूडेंट बनना चाहते हो तो प्लीज आप लोग क्लास को बहुत ध्यान से सुनो। डाउट हो तो कमेंट्स में पूछो। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए आप लोग जो है मुझे इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, या मेल आईडी पे आप मैसेज करके मुझसे टेलीग्राम चैनल की लिंक ले सकते हो। वहां पर मैं आप लोगों को क्लास की पीडीएफ और हैंड रिटन शॉर्ट नोट्स जो है वो शेयर करती रहूंगी। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बच्चों।